Hello everyone, I am Priyanka Gaur. Welcome back to my channel Learning With Pace. हम लोग class 9th के Civics का फर्स्ट चैप्टर कर रहे हैं। The chapter name is what is democracy and why democracy. हम यहाँ पर जानेंगे कि democracy क्या है और democracy है तो क्यों है। ठीक है, ये दोनों ही चीज़ों को हम यहाँ पर समझेंगे। हालांकि यहाँ पर एक Overview भी दिया हुआ है। इस Overview के थ्रू हमें ये पता चलता है कि हम इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। देखो, हम इस चैप्टर में क्या-क्या जानेंगे। Democracy क्या है, इसके फीचर्स क्या हैं, democracy की definition क्या है, इसकी definition को हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। इसके अलावा democracy की definition में बहुत सारी ऐसी टर्म्स हैं जो आपको पढ़नी बहुत ज़रूरी हैं। सो उन टर्म्स का हम मीनिंग समझेंगे। एंड फिर हम डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का एम देखेंगे, इसके जो फीचर्स हैं वो पढ़ेंगे। फिर हम एक डिस्टिंग्विश करेंगे या ये कह लो कि हम एक डिफरेंस देखेंगे democratic form of government and non democratic form of government में। फिर हम इसमें यहाँ पर ये भी जानेंगे कि democracy जो है, ये जो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, आजकल मोस्टली देशों में ये एक्सपेंड हो रही है, इसका रीज़न क्या है। और दूसरा जो बड़ा क्वेश्चन है वो ये है, what makes it better than other forms of government, कि democratic form of government other form of government से क्यों बेहतर है, ये चीज़ भी हम यहाँ पर पढ़ेंगे। अब आगे हमारा चैप्टर शुरू हो जाता है। अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे what is democracy, democracy क्या है। You have already read about different forms of government. देखो, आपने डिफरेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पढ़ ली हैं, आपने सिक्स्थ, सेवेंथ, एट्थ इन तीनों ही क्लासेस में अलग-अलग तरीके की गवर्नमेंट के बारे में पढ़ा हुआ है, जैसे कि democracy, autocracy, absolute monarchy, constitutional monarchy, dictatorship, इन सब चीज़ों के बारे में आपने पढ़ा हुआ है। So on the basis of your understanding of democracy so far, mention a few example, write down some common features of democratic government and non democratic government. तो जितना भी आपने अभी तक पढ़ा है, तो आपकी जितनी भी अभी तक अंडरस्टैंडिंग बनी है democracy की, उसके रिगार्डिंग आपको यहाँ पर कुछ कॉमन फीचर्स लिखने हैं डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के एंड नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स के। अब नेक्स्ट पॉइंट है why define democracy, कि democracy को डिफाइन करने की ज़रूरत क्यों है। बिफोर वी प्रोसीड फर्दर, आगे पढ़ने से पहले let us first take note of an objection by Mary. देखो, मैरी को ना कुछ ऑब्जेक्शंस हैं, कुछ इसके डाउट हैं, तो पहले हम इस ऑब्जेक्शन को देखेंगे कि मैरी को किस किस तरीके के डाउट्स हैं रिगार्डिंग democracy.
She doesn't like this way of defining democracy and wants to ask some basic questions. तो जिस तरीके से democracy को डिफाइन किया जाता है वो तरीका मैरी को बिल्कुल पसंद नहीं है, तो इसीलिए ये कुछ बेसिक क्वेश्चंस जानना चाहती है। तो अब जो इसकी टीचर है मटिल्डा लिंगडो, ये इसके क्वेश्चंस का रिस्पॉन्ड करती है। तो जो इसकी टीचर है मटिल्डा लिंगडो, वो मैरी के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करती है, उसके हर एक क्वेश्चन को रिस्पॉन्ड करती है। As other classmates join the discussion, अब इन दोनों के बीच में जो ये डिस्कशन हो रही थी इसमें अदर क्लासमेट्स भी ज्वाइन हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये जो ऑब्जेक्शन है मैरी के वो दिखाए गए हैं और फिर लिंगडो मैडम जो है वो इसके हर एक क्वेश्चन को रिस्पॉन्ड करती हैं। ये सारी की सारी यहाँ पर कॉन्वर्जेशन दिखाई गई है। मैरी कहती है, ma'am I don't like this idea. First we spend time discussing democracy and then we want to find out the meaning of democracy. तो मैरी कहती है कि मुझे democracy का ये तरीका पसंद नहीं है कि पहले तो democracy को डिस्कस किया जाता है फिर बाद में इसका मीनिंग निकाला जाता है। I mean logically shouldn't we have to approach it other way round. तो यहाँ पर मैरी कहना चाहती हैं कि पहले हमें democracy का मीनिंग समझना चाहिए और फिर बाद में उसके मीनिंग को डिस्कस करना चाहिए। लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग पहले तो democracy को डिस्कस कर रहे हैं और बाद में उसका मीनिंग देख रहे हैं। तो मुझे ये आइडिया बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। Shouldn't the meaning have come first, कि पहले तो मीनिंग करना चाहिए और बाद में उस मीनिंग को डिस्कस करके उसके एग्जाम्पल्स लेने चाहिए। ठीक है, अब लिंगडो मैडम कहती हैं I can see your point, कि मैं तुम्हारा पॉइंट समझ सकती हूँ, बट हम डेली की ज़िंदगी में, एवरीडे लाइफ में हम यही तो करते हैं। जैसे कि हम लोग बहुत सारे ऐसे वर्ड्स यूज़ करते हैं, पेन, रेन, लव, ठीक है ना। हम लोग ये डेली की लाइफ में ये वर्ड्स यूज़ करते हैं, पेन, रेन, लव, एंड इसके अलावा बहुत सारे वर्ड्स हैं जो हम डेली की लाइफ में यूज़ करते हैं। So do we wait to have a definition of these words before we use them? तो यहाँ पर टीचर कहती हैं कि क्या हम पेन, रेन एंड लव इन वर्ड्स को यूज़ करने से पहले इनका definition देखते हैं? तो अब आप खुद बताओ बच्चों कि क्या हम रियली में पेन, रेन, लव इनकी definition पहले करते हैं या फिर हम इनको यूज़ करते हैं पहले? हम यूज़ करते हैं ना इनको पहले, राइट? सो इसी तरीके से हम democracy को डिस्कस करते हैं पहले, फिर बाद में उसकी definition देखते हैं।
Come to think of it, do we have clear definition of these word? और एक चीज़ सोचो, क्या पेन, रेन, लव, इनकी कोई क्लियर definition है इन वर्ड्स की? नहीं है ना। So it is only by using a word that we understand its meaning. तो हम लोग जब ये वर्ड्स यूज़ करते हैं तो हम इसका मीनिंग समझते हैं कि पेन क्या है, लिखने के काम आता है, रेन मतलब बारिश होती है, लव दैट मीन्स एक प्यार, एक, अ, बच्चों का अपने, अ, माता-पिता के प्रति एंड माता-पिता का अपने बच्चों के प्रति, राइट। सो एंड प्यार की भी definition तरह-तरह की है, राइट, इसमें भी वैरायटी है। अब मैरी कहती है but then why do we need definitions at all. अब मैरी यहाँ कहती है कि चलो ठीक है मैम, आपकी बात भी बिल्कुल सही है कि हम पहले चलो, अ, डेली की लाइफ में हम वर्ड्स को यूज़ करते हैं, ना कि पहले definition देखते हैं। लेकिन जब हम वर्ड्स को और उनके मीनिंग को समझ जाते हैं तो हमें definition की ज़रूरत ही क्यों है, definition हमें चाहिए ही क्यों? तो यहाँ पर लिंगडो मैडम इस बात का रिस्पॉन्ड करती हैं। लिंगडो मैडम कहती हैं we need a definition only when we come across a difficulty in the use of a word. कि हमें definition की ज़रूरत तब पड़ती है जब हम किसी वर्ड को यूज़ करने में थोड़ी सी डिफ़िकल्टी महसूस कर रहे हों, ठीक है। जब हम किसी वर्ड को यूज़ करने में अगर डिफ़िकल्टी महसूस करते हैं तो हमें इसको डिफाइन करने के लिए, वर्ड को डिफाइन करने के लिए definition की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, यूजुअली तो हमें रेन की definition की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब हमें रेन का एक डिस्टिंग्विश दिखाना हो ड्रिजल के साथ, मतलब अगर हमें रेन एंड ड्रिजल दोनों के बीच में अंतर बताना हो, तब हमें रेन की definition की ज़रूरत पड़ेगी। या फिर अगर हमें रेन का और क्लाउड बर्स्ट का, क्लाउड बर्स्ट का मतलब होता है बादल फटना, तो अगर हमें बारिश और बादल फटना इन दोनों का डिफरेंस दिखाना हो तब भी हमें रेन के definition की ज़रूरत पड़ेगी, राइट। तो जब भी हमें इस तरीके की डिफ़िकल्टी महसूस होती है ना, तब हम definition का यूज़ करते हैं। और यही सेम चीज़ democracy के केस में है। We need a clear definition only when people use it for different purposes. तो हमें democracy की definition इसलिए ज़रूरत होती है क्योंकि बहुत सारे लोग democracy को अलग-अलग पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि बहुत सारी ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जो अपने आप को democracy कहती है, ठीक है। तो इसीलिए हमें democracy की definition चाहिए। अब यहाँ पर रिबियांग कहता है, जो मैरी का क्लासमेट था, वो कहता है why do we need to work on a definition, मतलब हमें definition चाहिए ही क्यों है, क्योंकि आपने हमें ऑलरेडी एक definition बता रखी है जो अब्राहम लिंकन ने दी थी। तो यहाँ पर वो definition देखो बच्चों, democracy is government of the people, by the people and for the people. And I am sure अभी तक आप लोग भी यही पढ़ते आ रहे हो, ठीक है।
तो यहाँ पर रिबियांग कहता है कि आपने जब ये ऑलरेडी हमें definition बता दी है और ये कहा है कि ये definition अब्राहम लिंकन ने दी है, तो अब हमें definition की ज़रूरत क्यों है? We in Meghalaya always ruled ourselves. हम मेघालय में इसी तरीके से खुद रूल करते आए हैं, that is accepted by everyone, और ये सबने एक्सेप्ट भी कर लिया है। Why do we need to change that? अब हमें इसको चेंज करने की ज़रूरत क्यों है, हमें दूसरी definition क्यों चाहिए? तो अब लिंगडो मैडम कहती हैं, I am not saying we need to change it. मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हमें ये जो definition है जो अब्राहम ने दी है वो हमें चेंज करनी चाहिए। I too find this definition very beautiful, बल्कि मुझे ये definition बहुत सुंदर भी लगती है। अब आगे देखते हैं कि मैडम लिंगडो ने क्या कहा। But we do not know if this is the best way of defining unless we think about it ourselves. तो यहाँ पर मैडम लिंगडो कहती हैं कि हमें ये नहीं पता ना कि ये definition सबसे बेस्ट है, जब तक हम इस definition को अच्छे से डिस्कस नहीं कर लेंगे खुद ब खुद, तब तक हम कैसे कह सकते हैं कि ये definition अच्छी है। We must not accept something just because it is famous and just because everyone accepts that. तो यहाँ पर मैडम लिंगडो बहुत अच्छी बात ये कहती हैं कि हमें किसी भी चीज़ को यूँ ही एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए बिना सोचे समझे। जस्ट because वो चीज़ फेमस है या वो किसी फेमस पर्सनालिटी ने वो बात कही है और सब उसको मानते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम भी उस चीज़ को मानें। हम उस चीज़ के बारे में डिस्कस कर सकते हैं और हम कंक्लूजन पर आ सकते हैं कि क्या वो चीज़ सही है या नहीं है। सो, इसी तरीके से अगर अब्राहम लिंकन ने एक definition दी है democracy की, तो हमें इस पर विचार विमर्श करना या डिस्कस करना ज़रूरी है, क्योंकि हमें भी तो पता लगना चाहिए कि ये definition अच्छी भी है या नहीं है, ये फिट भी हो रही है या नहीं हो रही है। जस्ट because ये किसी फेमस पर्सनैलिटी ने definition दिया, that doesn't mean कि हम इसे एक्सेप्ट कर लें, हमें डिस्कस करना ज़रूरी है। अब यहाँ पर योलांडा कहता है, ma'am can I suggest something, कि मैम क्या मैं कुछ सजेस्ट कर सकता हूँ। We do not need to look for any definition of democracy. हमें democracy की definition की तो ज़रूरत ही नहीं है, because I read somewhere that the word democracy comes from a Greek word demokratia, and in Greek demos means people and kratia means rules. देखो यहाँ पर योलांडा क्या कहना चाह रहा है। योलांडा कहता है कि एक ग्रीक वर्ड है, कौन सा? डेमोक्रेटिया, डेमोक्रेटिया, और इसी ग्रीक वर्ड से क्या बना है, क्या डिराइव हुआ है? Democracy.
तो जो ये डेमो वर्ड है, ठीक है, ये डेमोक्रेटिया का जो ये डेमो वर्ड है, डेमो, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है पीपल। एंड जो ये क्रेटिया है, क्रेटिया, इसका मतलब क्या है? रूल। ठीक है, तो यहाँ पर ये कह रहा है कि डेमोक्रेटिया का मतलब है कि रूल बाय पीपल। तो दैट मीन्स democracy का भी यही मतलब है, क्योंकि democracy इसी ग्रीक वर्ड से निकला है। ठीक है, तो योलांडा यहाँ पर कहता है कि democracy का मीनिंग है rule by people. So this is the correct meaning, और यही करेक्ट मीनिंग है। तो अब हमें डिबेट करने की ज़रूरत क्या है जब ऑलरेडी हमें पता है इसका मीनिंग क्या है। इसका मीनिंग है रूल बाय द पीपल। ठीक है, अब इस बात पर लिंगडो मैडम कहती हैं ये अच्छा तरीका है बट ये हर टाइम वर्क नहीं करता, क्योंकि एक जो वर्ड है वो हमेशा अपने ओरिजिन से टाइड नहीं रहता। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर हम कंप्यूटर का एग्जाम्पल लें, originally they were used for computing and that is say calculating very difficult mathematical sums. जो ये कंप्यूटर्स हैं ओरिजिनली ये किसके लिए यूज़ किए जाते थे? पहले कंप्यूटिंग के लिए यूज़ किए जाते थे, इससे कैलकुलेशन की जाती थी एंड बहुत डिफिकल्ट जो मैथमेटिकल सम्स हैं उन्हें सॉल्व किया जाता था, राइट। और ये पहले के टाइम पर एक तरीके से एक पावरफुल कैलकुलेटर की तरह यूज़ होते थे। बट नाउ डेज सभी लोग कंप्यूटर को अब अलग-अलग तरीकों से यूज़ करते हैं, जैसे कि राइटिंग के लिए, डिज़ाइनिंग के लिए, म्यूज़िक सुनने के लिए, मूवीज़ वगैरह देखने के लिए। सो, इसीलिए वर्ड्स जो हैं वो अपने ओरिजिन से हमेशा टाइड नहीं रहते, बल्कि टाइम टू टाइम उनके मीनिंग बदलते रहते हैं। जैसे कि कंप्यूटर पहले कंप्यूटिंग कैलकुलेट कैलकुलेशंस के लिए यूज़ होता था, अब देखो कितनी सारी चीज़ों के लिए इसको यूज़ किया जाता है, right. So time to time जैसे जैसे इवोल्यूशन होता है वैसे वैसे definition एंड वर्ड के मीनिंग बदलते रहते हैं। सो इन दैट केस हम अगर हर एक वर्ड का ओरिजिन से अगर मतलब निकाले तो ऐसे वर्क नहीं चलेगा। तो हमें इसीलिए definition की ज़रूरत होती है, क्योंकि टाइम टू टाइम चीज़ें बदलती रहती हैं। अब इतने में मैरी कहती है, सो बेसिकली आप ये कहना चाहते हो मैम कि किसी भी तरीके का कोई शॉर्टकट नहीं है, तो हमें democracy की मीनिंग और इसकी definition तो देखनी ही पड़ेगी। सो लिंगडो मैम कहती हैं बिल्कुल सही, you got me right and let us get on with it now. अब हम इसके बारे में, democracy के बारे में पढ़ेंगे। अब आगे देखते हैं, यहाँ पर देखो सिंपल definition दी गई है। Now let us get back to our discussion on similarities and differences among governments that are called democracies. देखो अभी हमने क्या पढ़ा था कि बहुत सारी ऐसी गवर्नमेंट है जो अपने आप को डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बताती हैं।
तो वो जो सरकारें अपने आप को डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बताती हैं, उनमें हम सिमिलैरिटीज़ भी देखेंगे, हम उनमें डिफरेंसेस भी देखेंगे। ठीक है, तो ये कह सकते हो आप कि जो डेमोक्रेसीज हैं हम उसमें डिफरेंसेस देखेंगे। डेमोक्रेसीज वर्ड क्यों यूज़ किया गया है? क्योंकि बहुत सारी गवर्नमेंट अपने आप को डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बताती है, तो उन सभी डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में हमें अब सिमिलैरिटी एंड डिसिमिलैरिटी देखनी है। वैसे तो सभी डेमोक्रेसीज के लिए एक जो कॉमन फैक्टर या एक जो सिंपल definition जो आपको देखने को मिलेगी वो ये है, government is chosen by people. मतलब democracy में एक जो मेन फीचर है दैट इज कि यहाँ पर जो गवर्नमेंट चूज होती है, जो गवर्नमेंट में रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो चूज किए जाते हैं लोगों के द्वारा। We could thus start with a simple definition. अब यहाँ पर हम एक सिंपल definition देखते हैं। Democracy is a form of government in which the rulers are elected by the people. कि democracy एक इस तरीके की सरकार है, इस तरीके की गवर्नमेंट है जिसमें जो गवर्नमेंट के रूलर्स होते हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, वो किसके द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं? लोगों के द्वारा। ठीक है, लोग ही क्या करते हैं, गवर्नमेंट में जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं उनको नियुक्त करते हैं वोट देकर। This is a useful starting point. मतलब अब हम इस सिंपल सी definition को आगे डिस्कस कर सकते हैं थोड़ा बहुत। This definition allows us to separate democracy from forms of government that are clearly not democratic. हमें इस छोटी सी सिंपल सी definition से एक ये तो चीज़ समझ आ जाएगी कि democratic and non democratic form of government, इनमें एक छोटा सा डिफरेंस ये है कि जो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है इसमें गवर्नमेंट के जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं वो लोगों के द्वारा चुने जाते हैं। सो, कहीं ना कहीं हम इस सिंपल definition से एक डिस्टिंग्विश तो कर सकते हैं या एक डिफरेंस तो बता सकते हैं democratic and non democratic form of government में। इसके बाद यहाँ पर म्यांमार का एक एग्जाम्पल दिया गया है। The army rulers of Myanmar were not elected by people and those who happened to be in control of the army became the rulers of the country. That means कि जो म्यांमार में आर्मी रूलर्स है ना, वो लोगों ने नहीं इलेक्ट किए, वो लोगों ने नहीं चुने। एंड जिन लोगों का म्यांमार की आर्मी पर, मतलब यहाँ के सैनिकों पर जिसका कंट्रोल है ना, वही इस कंट्री के रूलर हैं। And people had no say in this decision, और लोगों का इसमें किसी भी तरीके का कोई इंटरफेरेंस नहीं है। तो अब आप बच्चों खुद बताओ कि जो ये म्यांमार का हम एग्जाम्पल पढ़ रहे हैं, क्या ये example democratic form of government का है? क्या यहाँ पर जो कंट्री पर रूल कर रहे हैं, क्या इन रूलर्स को, अ, लोगों ने चुना है, पीपल ने चुना है? नहीं है ना। तो ये एक डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का एग्जाम्पल नहीं है।
अब इसके अलावा अगर हम चिले कंट्री की बात करें तो चिले कंट्री में जो डिक्टेटर है जैसे कि पिनोशे, तो पिनोशे जो है इसको लोगों ने नहीं चूज किया था, तो ये भी एक तरीके से डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का एग्जाम्पल नहीं है। And this also applies to monarchies, और मोनार्कीज में भी ऐसा ही होता है, जो राजा है वो लोगों के द्वारा थोड़ी ना चुना जाता है। जैसे कि for example the kings of Saudi Arabia rule not because the people they have chosen them to do so. मतलब जो सऊदी अरेबिया के किंग हैं वो लोगों ने थोड़ी ना चुने हैं, वो किंग या रूलर क्यों बने हैं वहाँ के? क्योंकि उन्होंने रॉयल फैमिली में जन्म लिया है, इसीलिए वो किंग हैं, इसीलिए वो रूल कर रहे हैं। अब एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखना कि रॉयल फैमिलीज में क्या होता है ना, यहाँ पर हायरार्किकल तरीके से रूलिंग पीरियड चलता है, ठीक है। तो जो फैमिली लेगेसी होती है ना, तो वो लेगेसी जो है वो आगे बढ़ती रहती है और उसी तरीके से जो क्राउन है वो भी आगे चलता रहता है। लेकिन जो अभी हमने ये सिंपल सी definition की, ये सिंपल सी definition जो है ये तो एक स्टार्टिंग पॉइंट है। इस definition तो से तो हमें ये पता चलता है, ये जो सिंपल definition है ये एक स्टार्टिंग पॉइंट है, ये एकदम से करेक्ट definition नहीं है, क्योंकि इस definition से तो हमें ये पता चलता है कि democracy is people's rule, कि democracy का मतलब है लोगों का रूल। तो यहाँ पर भी तो हम लोगों का रूल देख रहे हैं, जैसे कि सऊदी अरेबिया में, इनफैक्ट चिले कंट्री में एंड म्यांमार में, सब जगह हम लोग तो लोगों का रूल देख रहे हैं। तो क्या ये democracy है? हालांकि हमें पता है कि ये democracy नहीं है, बट एनसीईआरटी में जिस तरीके से बताया हुआ है हम उसी तरीके से पढ़ते हुए चलेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर इस लाइन का मतलब ये है कि ये जो definition हमने अभी की ये सिंपल definition है और ये एक स्टार्टिंग पॉइंट है democracy की definition का। अब देखो एक बार इस ना इस definition को दोबारा से तोड़ो, आपको अभी यहाँ पर एक चीज़ समझ में आएगी। देखो ये जो definition है इससे हमें ये पता चलता है कि लोगों का रूल democracy है। तो यहाँ पर हम यही पढ़ते आ रहे हैं कि यहाँ पर जो लोग हैं वही रूल कर रहे हैं। सो that means कि हमें अभी तक तो यही समझ में आया है कि लोगों का रूल ही क्या है, democracy है। पर अभी हमें इसके अलावा ये नहीं पता कि किस तरीके की गवर्नमेंट होनी चाहिए और ये जो रूलर्स हैं ये कौन होंगे और इनको इलेक्ट किनके द्वारा किया जाएगा और इलेक्शन कैसे होंगे, इन सभी टर्म्स को हम पढ़ेंगे। देखो overview को याद करो, हमने overview में क्या किया था कि democracy के definition में ऐसे बहुत टर्म आएंगे और उन टर्म्स को हम पढ़ते हुए चलेंगे। तो इस definition में देखो कितने सारे क्वेश्चन बन के सामने आते हैं कि कौन सी गवर्नमेंट होनी चाहिए, कौन रूलर्स होने चाहिए और इलेक्ट जो है वो इलेक्शन किस तरीके से होगा, इलेक्ट कौन करेंगे, ठीक है।
तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर पढ़ेंगे। तो इसीलिए अभी तक ये जो definition है ये अभी तक उतनी एडिक्वेट नहीं है, क्योंकि इससे तो सिर्फ हमें ये पता चलता है that democracy is people's rule, मतलब लोगों का राज ही क्या है, democracy है। और अगर हम बिना सोचे समझे, बिना इस definition पर डिस्कस किए, अगर इस definition को ही सही मान के चलें तो हम उन सभी गवर्नमेंट को डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहेंगे जहां पर इलेक्शन होता है। लेकिन बच्चों याद रखना, इलेक्शन भी अलग-अलग तरीके से होता है, ठीक है। तो democracy में जो इलेक्शन है वो अलग तरीके से होता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि जहां पर जिन जिन देशों में इलेक्शन होता है वहां पर democracy होगी, क्योंकि बहुत बार इलेक्शन मिसलीडिंग होते हैं। हालांकि इसके बारे में हम चैप्टर 3 में अच्छे से डिटेल में जानेंगे। एंड इस कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में सभी प्रकार की जो सरकारें हैं, जो सभी गवर्नमेंट है, वो चाहती है कि उन्हें democracy बोला जाए, उनको डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहा जाए। बट हमें बहुत ध्यान से ये डिस्टिंग्विश करना है कि कौन सी गवर्नमेंट democracy है और कौन सी गवर्नमेंट अपने आप को, अ, जो है प्रिटेंड कर रही है डेमोक्रेटिक होने का, मतलब कौन सी गवर्नमेंट democracy है एंड कौन सी सूडो democracy है, फॉल्स democracy कौन सी अपना रही है, ठीक है। We can do so by understanding each word in this definition carefully. तो हमें इस definition के हर एक वर्ड को केयरफुली तरीके से पढ़ना होगा, समझना होगा एंड डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के फीचर्स देखने होंगे, तभी हम जाकर अच्छे से डेमोक्रेटी का, सॉरी, democracy का मीनिंग समझ सकते हैं। अब आगे वाला जो पार्ट है वो हम Next video में करेंगे। आई थिंक फीचर्स हैं इसके आगे, हाँ, features of democracy बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हम Next video में करेंगे। टिल देन आपको जितना मैंने पढ़ाया है उसको अच्छे से करना है, फिर इसके बाद हम इस चैप्टर को और डिटेल से पढ़ते जाएंगे और फिर बाद में जब ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा मैं इसको कंपाइल करके एक वीडियो में डाल दूंगी। अभी हम इसको पार्ट्स में पढ़ेंगे। चलिए मिलते हैं अब हम Next video में। This side Priyanka Gaur, I wish you all the best, keep learning. Thank you so much for watching this video. Thank you. Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel Learning With Pace. हम लोग 9th क्लास के Civics का फर्स्ट चैप्टर कर रहे हैं। The chapter name is what is democracy and why democracy. तो इस चैप्टर का ये हम सेकंड पार्ट करेंगे एंड सेकंड पार्ट में हम democracy के फीचर्स को समझेंगे, ठीक है। We have started with a simple definition that democracy is a form of government in which the rulers are elected by the people, and this raises many questions.
देखो, हम लोगों ने democracy की एक सिंपल सी definition की थी, प्रीवियस वीडियो में भी हमने इस definition को किया था। ये है वो definition कि democracy is a form of government in which the rulers are elected by the people. तो ये जो सिंपल सी definition है ना, इसमें काफ़ी सारी ऐसी टर्म्स आती हैं जिन टर्म्स को पढ़ना जरूरी है, क्योंकि इन टर्म्स को जब तक क्लियर नहीं करोगे हमारे सामने ये क्वेश्चंस रहेंगे ही रहेंगे। सो, अगर हम इन टर्म्स को अच्छे से जान लेंगे तो हमें पता चलेगा कि democracy का मतलब क्या होता है एंड हम किस गवर्नमेंट को डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कह सकते हैं, किस गवर्नमेंट को हम non democratic form of government कह सकते हैं। तो हमें डेमोक्रेटिक एंड नॉन डेमोक्रेटिक दोनों का डिफरेंस समझ में आएगा, राइट। तो ये जो सिंपल सी definition, definition है, इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस रेज होते हैं। जैसे कि देखो, पहले तो definition को समझो। Democracy is a form of government, कि democracy में उस तरीके की गवर्नमेंट होती है जहां पर जो रूलर्स होते हैं वो लोगों के द्वारा इलेक्ट होते हैं, राइट। अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन क्या क्या आता है। फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, कि गवर्नमेंट कौन सी होती है, किस प्रकार की होती है, रूलर्स कौन होते हैं, इलेक्टेड मतलब यहाँ पर इलेक्शन जो है वो कैसे किए जाते हैं, क्या कोई इलेक्शंस में किसी तरीके का रूल होता है, एंड पीपल that means कि लोग कौन होते हैं जो इन रूलर्स को चुनते हैं। तो यहाँ पर हम किन पीपल की बात कर रहे हैं। तो ये सारे जो तमाम क्वेश्चंस के आंसर्स हैं वो हमें ढूंढने जरूरी हैं। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है, who are the rulers in this definition. यहाँ पर जो ये रूलर्स हैं वो कौन हैं। Which officials must be elected for any government to be called a democracy, कि डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में किस प्रकार के अधिकारी, किस प्रकार के ऑफिशियल्स इलेक्ट होने चाहिए। ऑफिशियल्स का मतलब होता है जो अधिकारी होते हैं। Which decisions may be taken by non democratic officials in democracy, क्या democracy में जो नॉन इलेक्टेड ऑफिशियल्स होते हैं क्या वो भी किसी तरीके का डिसीजन लेते हैं। नेक्स्ट है इलेक्शन के बारे में क्वेश्चन कि इलेक्शन किस प्रकार के होने चाहिए एंड डेमोक्रेटिक इलेक्शन क्या होते हैं। इलेक्शंस में क्या किसी तरीके की कंडीशन होती है जो हमें फुलफिल करनी पड़ती है। नेक्स्ट है who are the people who can elect the rulers and get elected as rulers, ये कौन लोग हैं जो इन रूलर्स को इलेक्ट करते हैं। Should this include every citizen on an equal basis, क्या इस इलेक्शन में सभी लोग इक्वली पार्टिसिपेट करते हैं या फिर इसमें किसी लोगों को अधिकार मिलता है और किन्हीं को नहीं मिलता। तो ये चीज़ें भी हमें पता करनी है जिसमें हम एज की बात करेंगे। फाइनली फिर हम पढ़ेंगे फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के बारे में।
And democratic form of government में जो ये इलेक्टेड रूलर्स होते हैं, can they do whatever they want? क्या ये कुछ भी अपनी मनमर्जी से कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का डिसीजन ले सकते हैं? और must a democratic government function with some limits, या फिर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को लिमिट्स में रहकर, दायरे में रहकर काम करना पड़ता है? Is it necessary for a democracy to respect some rights of the citizens? क्या democracy में नागरिकों के rights की, इनके हित की रक्षा की जाती है? क्या इनके rights की रिस्पेक्ट की जाती है? Let us consider each of these questions with the help of the examples. अब देखो, इतने सारे हमने क्वेश्चंस पढ़ लिए, अब इन क्वेश्चंस का आंसर हम एग्जाम्पल्स के थ्रू समझेंगे। अब आपके सामने बहुत सारे यहाँ पर एग्जाम्पल्स दिए हैं एनसीईआरटी में अलग-अलग देशों के, और आपको पता चलेगा कि democratic form of government and non democratic form of government में क्या डिफरेंस होता है। सबसे पहले एग्जाम्पल लेंगे पाकिस्तान का। General Pervez Musharraf led a military coup in October 1999। देखो, जनरल परवेज मुशर्रफ, इन्होंने ना अक्टूबर 1999 में मिलिट्री कूप किया था। मिलिट्री कूप करने का मतलब क्या है? तख्ता पलट कर देना, that means किसी चीज को ओवरथ्रो कर देना। इस चीज के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले थोड़ा सा ना हम जनरल परवेज के बारे में बात करते हैं। देखो, जनरल परवेज मुशर्रफ जो थे, ये पहले तो आर्मी में जनरल नहीं थे, बल्कि ये थे लेफ्टिनेंट। ध्यान से सुनना बच्चों, ये आर्मी में पहले क्या थे? लेफ्टिनेंट थे। लेकिन इनकी यहाँ के पीएम जो थे, पाकिस्तान के पीएम इस टाइम पर कौन थे? नवाज शरीफ। तो इनकी Nawaz Sharif and other government officials के साथ अच्छी जान पहचान थी, तो परवेज मुशर्रफ को अब लेफ्टिनेंट से बना दिया जनरल। तो बच्चों, आपको ध्यान ये रखना है कि आर्मी में जनरल जो पोजीशन होती है वो सबसे ऊंची पोजीशन होती है, सारा आर्मी का कंट्रोल जनरल के हाथ में होता है, ठीक है। तो परवेज मुशर्रफ जो कि पहले लेफ्टिनेंट थे, उनको अब बना दिया गया जनरल। तो जैसे ही इनको जनरल बनाया तो परवेज मुशर्रफ ने सबकी सुननी बंद कर दी भाई। इन्होंने तो इनफैक्ट जो पॉलिटिकल हेड थे नवाज शरीफ, जो प्राइम मिनिस्टर थे, इनकी भी सुननी बंद कर दी। तो ऐसा काफी टाइम तक चला। नवाज शरीफ ने सोचा कि क्यों ना परवेज मुशर्रफ को हटा दिया जाए, लेकिन कमाल की बात यह है कि ये इनको हटा नहीं पाए प्राइम मिनिस्टर होने के बावजूद भी। क्यों नहीं हटा पाए? क्योंकि देखो, परवेज मुशर्रफ थे आर्मी के जनरल, तो आर्मी का सपोर्ट किसके पास था? परवेज मुशर्रफ के पास था। तो अब धीरे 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 परवेज मुशर्रफ के हाथ में आई पावर, और इसके हाथ में जैसे ही पावर आई तो अक्टूबर 1999 में इसने किया मिलिट्री कूप, मतलब इसने यहाँ पर पाकिस्तान में तख्ता पलट कर दिया।
अब देखो इसने क्या किया, ही overthrew a democratically elected government and declared himself the chief executive of the country. इसने क्या किया कि इसने जो पाकिस्तान में डेमोक्रेटिकली, डेमोक्रेटिक तरीके से इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसको ओवरथ्रो कर दिया, बाहर निकाल कर फेंका और सारी की सारी पावर अपने हाथ में ले ली और अपने आप को क्या डिक्लेयर कर दिया इसने, chief executive of the country. और इसने अपने आप को कौन सी पोजीशन दे दी, प्रेसिडेंट की। तो इसने अपने आप को प्रेसिडेंट घोषित कर दिया और इसने लोगों को कहा कि मैं अब democracy लाऊंगा, क्योंकि लोग तो democracy की डिमांड कर रहे थे। इसने कहा मैं democracy लाऊंगा, लेकिन कमाल की बात है जनवे-, जनरल परवेज मुशर्रफ के टाइम पीरियड में कभी भी democracy आई ही नहीं, ये एक तरीके का डिक्टेटर था। अब थोड़ी सी बात 1999 की कर लेते हैं। देखो 1999 में कारगिल युद्ध हुआ था। वैसे तो हमारे इंडिया और पाकिस्तान के काफ़ी युद्ध हुए हैं, जिसमें हम टू मेजर युद्ध की बात करें तो दो मेजर युद्ध जो है वो 1965 एंड 1971 में हुए थे। फिर एक कारगिल वॉर भी हुआ था अभी रिसेंटली जो 1999 में हुआ और इसकी शुरुआत हुई थी मई में और ये कारगिल युद्ध खत्म हुआ था जुलाई में। तो देखो कारगिल युद्ध खत्म होने के बाद ही इसने यहाँ पर तख्ता पलट किया था अक्टूबर 1999 में। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखना बच्चों, जनरल परवेज मुशर्रफ पहले ऐसे आदमी नहीं थे जिन्होंने पाकिस्तान में मिलिट्री कूप किया था। इनसे पहले 1965 में अयूब खान, 1971 में याह्या खान, इन लोगों ने भी कॉन्स्टिट्यूशन को सस्पेंड करके अपने हाथ में इन्होंने पावर ले ली थी और ये इन्होंने डिक्टेटरशिप उस टाइम पर पाकिस्तान में चलाई थी। ठीक है, तो सारी पावर इन्होंने अपने हाथ में ले ली थी। फिर 1999 की बात करें तो फिर आते हैं जनरल परवेज मुशर्रफ, जिन्होंने मिलिट्री कूप करके सारी पावर अपने हाथ में ले ली। अब इन्होंने अपने आप को प्रेसिडेंट डिक्लेयर कर दिया और इनको अपना ड्यूरेशन जो है, टाइम पीरियड जो है प्रेसिडेंसी का, वो इनको आगे बढ़ाना था। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने 2002 में रेफरेंडम रखा, मतलब वोटिंग सिस्टम रखा जिसमें यस एंड नो ऐसे वोट होंगे। ठीक है, तो इन्होंने रेफरेंडम रखा और रेफरेंडम में ये जीत गए और 5 साल का एक्सटेंशन इन्हें मिल गया। ठीक है, तो इनका प्रेसिडेंसी काल जो था वो 5 साल और एक्सटेंड हो गया। लेकिन जो पाकिस्तानी मीडिया है एंड वो ऑर्गेनाइजेशन जो ह्यूमन rights के लिए बात करती हैं, वो एक्टिविस्ट जो democracy के लिए आवाज़ उठाते हैं, इन लोगों ने कहा कि परवेज मुशर्रफ ने जो ये रेफरेंडम कराया है या जो ये वोटिंग सिस्टम कराया है ये मेल प्रैक्टिसेस एंड फ्रॉड पर बेस्ड था। ठीक है, इन लोगों ने कहा कि ये रेफरेंडम जो है ये मेल प्रैक्टिसेस एंड फ्रॉड मतलब धोखाधड़ी पर बेस्ड था और परवेज मुशर्रफ ने इलीगल तरीके से इसमें जीत हासिल की है। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या समझे हैं, यहाँ पर हम ये समझे हैं कि परवेज मुशर्रफ जो थे वो नॉन इलेक्टेड ऑफिशियल थे गवर्नमेंट में, लेकिन जो भी परवेज मुशर्रफ के खिलाफ बोलता ये उनको या तो अरेस्ट करा देते या फिर उनको एग्जीक्यूट करा देते थे। अब देखो इन्होंने क्या करा, परवेज मुशर्रफ ने, इन्होंने पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट कर दिया। मतलब पाकिस्तान में ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन बना हुआ था, लेकिन जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें इन्होंने कर दिया अमेंडमेंट, दैट मीन्स उसमें इन्होंने बदलाव ला दिए। और इसके लिए इन्होंने क्या करा, 2002 में एक लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर पास कर दिया। अब जो ये लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर था इनमें इन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस थे उनकी पावर को रिड्यूस कर दिया, उन सभी ऑफिशियल्स की पावर को रिड्यूस कर दिया जो परवेज मुशर्रफ के लिए कहीं ना कहीं खतरा हो सकती थी। ठीक है, और सारी की सारी पावर इन्होंने एज अ प्रेसिडेंट अपने हाथ में ले ली। अब एक चीज यहाँ पर ध्यान रखना कि जो ये अमेंडमेंट हुआ था पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में under Pervez Musharraf ruling time, ये हुआ था सेवनटीन्थ अमेंडमेंट, और फिर बाद में 2010 में एटीन्थ अमेंडमेंट आया और परवेज मुशर्रफ ने जो ये फ्रेमवर्क पास किया हुआ था इसमें चेंजेस किए गए एटीन्थ अमेंडमेंट में, 2010 में आया था एटीन्थ अमेंडमेंट, ध्यान रखना ये चीज़। अब इन्होंने लीगल फ्रेमवर्क में अपने अंडर सारी पावर कर ली और इन्होंने इस ऑर्डर में कहा कि जो प्रेसिडेंट है उसके पास इतनी पावर है कि वो नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज को डिसमिस कर सकता है। अब नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज क्या होती हैं बच्चों? जैसे कि देखो हमारे यहाँ लोकसभा राज्यसभा है, वैसे ही नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज हो गई वहां पर, राइट। तो नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज में लेजिस्लेटिव बॉडीज होती हैं, जो लोगों के द्वारा चुने हुए रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं ना, वो यहाँ पर बैठते हैं नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज में। तो इनको डिसमिस करने की पावर भी अब परवेज मुशर्रफ ने किसके अंडर कर दी? खुद के अंडर। और वो खुद क्या थे? प्रेसिडेंट थे। The work of civilian cabinet is supervised by National Security Council. पहले तो ना सिविलियन कैबिनेट के बारे में समझो, फिर हम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में बात करेंगे और फिर इस लाइन को समझेंगे।
तो यहाँ पर जो ये सिविलियन कैबिनेट लिखा है, इसका मतलब क्या है? देखो, सिविलियन कैबिनेट, सिविलियन का मतलब वो हुआ कि वो लोग जो मिलिट्री का पार्ट नहीं है। तो सिविलियन कैबिनेट मतलब ऐसे मंत्री इसमें या ऐसे रिप्रेजेंटेटिव इसमें चुने जाते हैं जो आम जनता से होते हैं, ठीक है, जो मिलिट्री से नहीं बल्कि आम जनता से होते हैं। पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा पॉइंट सुनो कि सिविलियन कैबिनेट जो है, ये जो मंत्री होते हैं, इनका अलग-अलग डिपार्टमेंट होता है। जैसे कि देखो, हेल्थ के मिनिस्टर अलग होंगे, एजुकेशन डिपार्टमेंट अलग होगा तो उसका मिनिस्टर अलग होगा, डिफेंस का अलग, वाटर का अलग, लेबर का अलग, होम अफेयर्स का अलग। सो ऐसे अलग-अलग डिपार्टमेंट होते हैं। हर एक डिपार्टमेंट में एक-एक जो है मंत्री होता है, उन्हें हम क्या कहेंगे? कैबिनेट मिनिस्टर कहेंगे। ऐसा हमारे भारत में भी होता है, ठीक है। तो देखो, जो ये सिविलियन कैबिनेट है, ये जो भी काम करते हैं ना, इनके काम को सुपरवाइज किया जाता है, ठीक है। सुपरवाइज का मतलब क्या है कि इन्होंने काम ठीक से किया भी है या नहीं किया है, ये चीज़ कौन देखता है? ये चीज़ यहाँ पर देखी जाती है पाकिस्तान में नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा, ठीक है। या ये कह लो कि सिविलियन कैबिनेट के काम पर निगरानी रखी जाती है नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा। और ये नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, ये लोग जो हैं वो इसमें लाइक हाई ऑफिशियल्स के लोग आते हैं, मतलब ये उच्च अधिकारी होते हैं जो लोग फॉरेन पॉलिसीज़ के बारे में, नेशनल पॉलिसीज़ के बारे में डिस्कशन करते हैं एंड कलेक्टिवली एक डिसीजन लेते हैं, ठीक है। अब देखो कि सिविलियन कैबिनेट पर निगरानी रखने के लिए नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, लेकिन इनको डोमिनेट करने के लिए दोनों को ही, यानी दोनों को ही सुपरवाइज करने के लिए परवेज मुशर्रफ ने क्या किया कि मिलिट्री ऑफिसर्स को रख दिया। तो हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि अब जो पावर है ना वो धीरे-धीरे मिलिट्री के पास आती जा रही है, ठीक है। आफ्टर पासिंग दिस लॉ, अब ये सब लॉज वगैरह पास करने के बाद इन्होंने इलेक्शन रखा नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज के लिए। एंड इस टाइम पर क्या हुआ कि इलेक्शन हुए, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स मतलब रिप्रेजेंटेटिव्स इलेक्ट किए गए एंड उनके पास कुछ पावर थी, बट जो फाइनल पावर थी वो किसके हाथ में थी? वो फाइनल पावर थी मिलिट्री ऑफिसर्स के हाथ में एंड जनरल मुशर्रफ के हाथ में। मिलिट्री ऑफिसर्स के हाथ में क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखो मिलिट्री ऑफिसर्स इन्होंने नियुक्त कर दिए थे ताकि वो civilian cabinet and national security council पर नजर रख सके, इनको डोमिनेट कर सके। तो अब जो फाइनल पावर थी वो मिलिट्री ऑफिसर्स के हाथ में एंड जनरल जो मुशर्रफ थे, जो प्रेसिडेंट बन गए थे, इनके हाथ में। और ये जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे प्रोविंशियल एंड नेशनल असेंबलीज के, इनके इन रिप्रेजेंटेटिव्स के पास बस दिखावे के लिए एक कह सकते हो कि पावर थी।
So clearly there are many reasons why Pakistan under General Musharraf should not be called a democracy. तो हमने ऐसे बहुत सारे रीज़न अब देख लिए जिसे हम ये कह सकते हैं कि जब पाकिस्तान में जनरल मुशर्रफ का रूल था तब Democracy नहीं थी वहाँ पर। But let us focus on one of these. अब इतने सारे रीजंस में से एक रीज़न पर ही फोकस कर लेते हैं और उससे आपको समझ में आ जाएगा कि उस टाइम पर Democracy नहीं थी। तो क्वेश्चन ये है, can we say that the rulers are elected by people in Pakistan? कि पाकिस्तान में जो ये रूलर्स थे जैसे कि जनरल मुशर्रफ, मिलिट्री ऑफिसर्स, क्या ये लोगों ने इलेक्ट किए थे? नॉट क्वाइट, नहीं, लोगों ने नहीं इलेक्ट किए। People may have elected, but हाँ, लोगों ने रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट किया था। People may have elected their representatives to the national and provincial assembly. So national and provincial assemblies के रिप्रेजेंटेटिव्स किसने इलेक्ट किए थे? लोगों ने इलेक्ट किए थे। But those elected representatives were not really the rulers. पर ये जो रिप्रेजेंटेटिव्स चुने हुए थे लोगों ने, इनके पास कोई पावर ऐसी नहीं थी और ये रूलर्स नहीं थे। ठीक है, रूलर यहाँ पर कौन थे? General Musharraf and army officials. तो जो ये general Musharraf and army official हैं, इनके पास फाइनल डिसीजन लेने की पावर थी, ना कि इन रिप्रेजेंटेटिव्स के पास। ठीक है, तो जो ये रिप्रेजेंटेटिव्स थे, जो लोगों ने चुने थे, they can not take the final decision. इनके पास फाइनल डिसीजन लेने की पावर नहीं थी। Instead the power to take final decision rested with army officials and General Musharraf. मतलब जो फाइनल डिसीजन था वो army official and general Musharraf के द्वारा लिया जाता था। And none of them were elected by people. So army official and General Musharraf, जिनके पास फाइनल डिसीजन लेने का पावर था, इनमें से लोगों ने किसी को भी नहीं चुना था। ठीक है, देखो जनरल मुशर्रफ ने क्या किया था। जनरल मुशर्रफ ने जनरल बनते ही, पहले तो ये लेफ्टिनेंट था, थोड़ी सी मैं आपको स्टोरी बता रही हूँ ताकि आप रिकॉल करो। तो पहले तो ये लेफ्टिनेंट था, फिर इसको जनरल बना दिया गया। अब इसने क्या करा, अब इसने अपनी मनमानी शुरू कर दी और इसके पास था आर्मी का सपोर्ट। तो आर्मी का सपोर्ट होने की वजह से इसने क्या करा, धीरे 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 इसने अपना रूल जमाना शुरू करा, राइट। अब क्या हुआ, अब हुआ ये कि इसने अपने आप को एज अ प्रेसिडेंट घोषित कर दिया और जो डेमोक्रेटिक तरीके से ऑलरेडी इलेक्टेड गवर्नमेंट थी पाकिस्तान में, उसको ओवरथ्रो कर दिया और अपने हाथ में ले ली सारी की सारी पावर।
अब इसने फिर क्या करा, सारी की सारी अपने हाथ में पावर लेने के बाद 2002 में इसने एक रेफरेंडम कराया। अब बच्चों ये रेफरेंडम इन्होंने क्यों कराया था? ताकि इसका जो टाइम ड्यूरेशन है ना, इसका जो काल है, किसका राज करने का जो इसका काल है वो बढ़ जाए। तो अब इस रेफरेंडम में ये मेल प्रैक्टिस एंड फ्रॉड की वजह से जीत गया, ठीक है, इसने इलीगल तरीके अपनाए और ये यहाँ जीत गया। अब यहाँ पर जैसे ही ये इस रेफरेंडम में जीता तो इसको 5 साल का और एक्सटेंशन मिल गया रूल करने का, ठीक है बच्चों। अब इसने क्या करा, इसने एक गेम खेला। अब वो गेम क्या खेला इसने, इसने ना इलेक्शन कराए। अब आप कहोगे कि इसने ये गेम क्यों खेला? देखो लोग ना उस टाइम पर Democracy की डिमांड कर रहे थे, तो इसने कहा पर, अ, जनरल मुशर्रफ ने कि मैं लाऊँगा इले-, अ, Democracy, तो मैं लाऊँगा Democracy, इस वजह से इसने क्या किया, लोगों को दिखाने के लिए इलेक्शन रख दिए। अब ये इलेक्शन इसने किसके लिए रखे, नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज के लिए। अब नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज दोनों ही असेंबलीज के लिए इसने इलेक्शन रखे और लोगों ने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुना दोनों ही हाउसेज के लिए। अब यहाँ पर जो नियुक्त पीपल थे वो तो लोगों ने चुने, लेकिन इनके पास पावर नहीं थी। पावर किसके पास थी? Final power army officials and general Musharraf के पास थी, राइट। एंड जो ये कैबिनेट मिनिस्टर या फिर जो काउंसिल मिनिस्टर या ये जो असेंबलीज के, अ, रिप्रेजेंटेटिव्स होते थे, इन पर किसका कंट्रोल आ गया था? आर्मी ऑफिशियल का कंट्रोल आ गया था। सो फाइनल डिसीजन जिसके हाथ में होती है ना बच्चों, वो रूलर होते हैं। तो final decision army official and general Musharraf के पास थी, लेकिन ना तो आर्मी ऑफिशियल और ना ही जनरल मुशर्रफ को लोगों ने चुना था। सो that means यहाँ पर Democracy का जो फीचर है वो फेल हो जाता है। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पर डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं थी, ठीक है। This happens in many dictatorship and monarchies. अब जैसा हमने पाकिस्तान का ये केस पढ़ा, वैसे ही डिक्टेटरशिप एंड मोनार्कीज के रूल में भी होता है। मोनार्की मतलब राजा का जब रूल होता है। They formally have an elected parliament and government, but the real power is with those who are not elected. देखो, under dictatorship and under monarchy क्या होता है यहाँ पर कि पार्लियामेंट एंड गवर्नमेंट के जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं ना, वो लोगों द्वारा ही इलेक्ट होते हैं, बट इनके पास ना, इन रिप्रेजेंटेटिव्स के पास रियल पावर नहीं होती, बल्कि रियल पावर किसके पास होती है? जो लोगों ने इलेक्ट नहीं किए। जैसे कि डिक्टेटरशिप में एंड मोनार्की में जो रूलर होता है वो लोगों द्वारा इलेक्ट नहीं होता। सो रियल पावर इनके पास होती है, ना कि रिप्रेजेंटेटिव्स के पास। So in the same way हमने पाकिस्तान में क्या देखा कि जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे असेंबली के, उनके पास रियल पावर नहीं थी फाइनल डिसीजन लेने की, बल्कि जो रियल पावर थी वो army officials and general Musharraf के हाथ में थी।
In few countries the real power was with some external powers and not with locally elected representatives. देखो ध्यान से सुनना इसको। कुछ कंट्रीज में पहले क्या था कि जो रियल पावर थी ना वो एक्सटर्नल पावर्स के पास में थी, मतलब उन लोगों के पास में जो लोकल पीपल नहीं थे, एंड जो भी रिप्रेजेंटेटिव्स चुने जाते थे वो लोकली इलेक्टेड नहीं होते थे। देखो जैसे कि आपको अगर socialism in Europe and Russian revolution याद हो तो मैं उसी का एग्जाम्पल यहाँ पर देती हूँ बच्चों। जैसे कि देखो यूएसएसआर, ठीक है, तो क्या था, you sorry triple S लगा दिया मैंने यहाँ पर। तो यूएसएसआर जो था इसके अंडर में ना बहुत सारी स्टेट थी, ठीक है, तो बहुत सारी स्टेट थी, मतलब ये एक तरीके का ऐसा अम्ब्रेला था जिसमें बहुत सारी स्टेट आती थी। तो उन सभी स्टेट में ना जो मेन रशिया वाला पार्ट था ना उसी का ही क्या होता था, रूल होता था। तो उन स्टेट में जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते थे ना वो लोकली इलेक्टेड नहीं थे, बल्कि जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे वो कहाँ के थे, वो रशिया के थे। जैसे कि, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल पोलैंड पे, पोलैंड पे यूएसएसआर का रूल रहा, राइट। तो इसी तरीके से आप समझ के चलो कि जब लोकली इलेक्टेड ना हो लोग, बल्कि वहाँ पर रूल, रूल करने वाले कौन लोग होंगे, बाहर के लोग होंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल, चलो यहाँ का ब्रिटिश रूल ले लेते हैं, बट वो यहाँ इतना अप्लाई नहीं होगा, बट मैं फॉर एग्जांपल बता देती हूँ। जैसे कि देखो हमारे यहाँ पर ब्रिटिशर्स ने रूल किया, तो ब्रिटिशर्स का इंडिया पर रूल करना क्या हुआ, एक्सटर्नल पावर, क्योंकि वो लोग हमारे यहाँ के थोड़ी ना है, वो तो एक्सटर्नल पीपल हैं, तो उन्होंने हम पर रूल किया, that means वो एक्सटर्नल पावर थी और उन्हीं के पास रियल पावर थी फाइनल डिसीजन लेने की। एंड यहाँ पर जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे वो लोकली इलेक्टेड नहीं थे, बल्कि रिप्रेजेंटेटिव्स जो यहाँ के थे वो ब्रिटिशर्स ही थे। सो, ऐसे ही आप इस पॉइंट को समझो कि जैसे कि ये एक एरिया है, यहाँ पर जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो यहाँ के रहने वाले लोग नहीं हैं, बल्कि दूसरी कंट्री के लोग यहाँ पर अपना पावर जमा रहे हों, तो इसको कहते हैं एक्सटर्नल पावर। तो यूएसएसआर का एग्जाम्पल आप यहाँ पर फिट कर लेना। So this can not be called a people's rule, तो ये भी एक तरीके का लोगों द्वारा रूल नहीं है, राइट right? क्योंकि हमने democracy में क्या फीचर देखा था, in a democracy the final decision, the final decision making power must rest with those elected by people. तो democracy का सबसे बड़ा फीचर क्या है बच्चों, कि जो फाइनल पावर होती है या फाइनल डिसीजन मेकिंग पावर होती है वो उन लोगों के हाथ में होगी जो लोगों द्वारा चुने गए हों। और अभी तक हमने जिस जिसका पढ़ा है, चाहे जनरल मुशर्रफ की बात करो या डिक्टेटरशिप या मोनार्कीज की बात करो या एक्सटर्नल पावर की बात करो, इसमें हमने ये पढ़ा कि जो फाइनल डिसीजन है ना वो उन लोगों के पास है जो लोगों ने नहीं चुने, ठीक है, नॉन इलेक्टेड पीपल के पास। बट democracy का एक मेन फीचर ये है कि फाइनल डिसीजन उन लोगों के पास होगा जो लोगों जो लोगों ने इलेक्शन के द्वारा जिनको जिताया होगा, ठीक है। अब इस टॉपिक को हमने कैसे समअप करना है, यहाँ पर हमें एक चीज़ समझ में आई जो democracy का एक फीचर है कि जो इलेक्टेड पीपल होते हैं, जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, उनके पास फाइनल पावर होनी चाहिए। तो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो रूलर्स होंगे वो लोगों द्वारा चुने हुए होंगे और उन्हीं के पास फाइनल पावर होगी, ठीक है। तो ये हमें एक फीचर समझ में आता है। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है free and fair electoral competition, ये हम Next video में करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। जितना मैंने कराया है इसको अभी आप कंप्लीट करो और इसी के साथ साथ मेरे साथ टेलीग्राम, Instagram पर जुड़ना बिल्कुल मत भूलना। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फर्स्ट कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा एंड आप अपनी स्क्रीन पर Instagram का यूज़र नेम भी देख सकते हैं। आपके कोई भी डाउट है, जनरल क्वेश्चन है, आप मुझे वहाँ पर डीएम कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं Next video में। Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel Learning With Pace. हम लोग नाइन्थ क्लास के Civics का फर्स्ट चैप्टर कर रहे हैं। फर्स्ट चैप्टर का नाम है what is democracy and why democracy, और इस चैप्टर का ये है थर्ड पार्ट जिसमें हम free and fair electoral competition के बारे में बात करेंगे। देखो, democracy की definition के अकॉर्डिंग क्या कहा जाता है कि जो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वहाँ पर इलेक्शंस Free and fair तरीके से होने चाहिए। तो यहाँ पर हम चाइना एंड मैक्सिको का एग्जाम्पल लेंगे और ये देखेंगे कि क्या चाइना एंड मैक्सिको में Free and fair तरीके से इलेक्शंस होते हैं, ठीक है। तो ये वाला फीचर अभी हम यहाँ पर समझेंगे। तो पहले यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है चाइना का। So in China, elections are regularly held after every five years for electing the country's parliament. देखो चाइना में ना हर पाँच साल के बाद इलेक्शन होते हैं, हमारे यहाँ भी हर पाँच साल के बाद इलेक्शन होते हैं, ठीक है। एक तो ये पॉइंट कंसीडर करो। अब ये जो इलेक्शंस होते हैं ये किसके लिए होते हैं? यहाँ की पार्लियामेंट के लिए होते हैं। अब इनकी पार्लियामेंट को क्या कहा जाता है? National People's Congress, that means N P C, ठीक है, नेशनल पीपल्स कांग्रेस। और यहाँ पर ये चाइनीज में नाम दिया हुआ है, अगर आपको पढ़ना है तो ये भी पढ़ लेना, कुआंगुओ रेनिमिन दाई बियाओ दहुई, कुछ इस तरीके से ये नाम बोला जा सकता है, अदरवाइज हमें चाइनीज़ वगैरह तो आती नहीं भाई, तो देख लेना जिसको भी आती है तो एक बार इसका प्रोनाउंसिएशन देख लेना। एनीवे anyway, आपको यहाँ पर ध्यान क्या रखना है कि देखो चाइना में ना हर पाँच साल के बाद रेगुलरली इलेक्शंस होते हैं वहाँ की पार्लियामेंट के लिए, ठीक है। अब वहाँ की जो पार्लियामेंट उसे क्या कहा जाता है, नेशनल पीपल्स कांग्रेस। तो भाई देखो हमारे यहाँ भी पार्लियामेंट है, हर एक देश में पार्लियामेंट है, ठीक है। तो पार्लियामेंट में क्या क्या चीज़ें होती है, जैसे बिल वगैरह पास होते हैं, बजट वगैरह तैयार किया जाता है। तो यहाँ की जो पार्ल-, पार्लियामेंट है ना, यहाँ पर भी लॉज वगैरह फ्रेम किए जाते हैं, बजट तैयार किया जाता है एंड इसके अलावा बिल वगैरह पास किए जाते हैं, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे जो ये पार्लियामेंट है, द नेशनल पीपल्स कांग्रेस, इनके पास पावर है कि ये वहाँ की जो कंट्री है ना, ये अपनी कंट्री का प्रेसिडेंट चूज करते हैं, राइट। तो यहाँ पर ध्यान रखना कि ये जो प्रेसिडेंट है ना, ये डेमोक्रेटिक तरीके से नहीं चूज किया जाता, बल्कि ये अपॉइंट किया जाता है पार्लियामेंट के द्वारा। So it has nearly 3000 members elected from all over the China. अब देखो जो ये एनपीसी है ना, ये एनपीसी, ये जो पार्लियामेंट है, इसमें कितने मेंबर हैं? तीन हज़ार मेंबर हैं लगभग, ठीक है, ऊपर नीचे चलते रहते हैं। तो अब तीन हज़ार मेंबर हैं यहाँ पर, और ये जो तीन हज़ार मेंबर हैं लगभग, ये इलेक्ट किए जाते हैं। और ध्यान रखना कि जो चाइना की पार्लियामेंट है बच्चों, ये लार्जेस्ट पार्लियामेंट्री बॉडी है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। पूरे वर्ल्ड में लार्जेस्ट पार्लियामेंट्री बॉडी कहाँ है? चाइना में, ठीक है। तो मेंबर्स भी तो देखो इनके कितने हैं, लगभग three thousand. Some members are elected by the army. अब पार्लियामेंट में जो ये थ्री थाउजेंड मेंबर्स हैं, इनमें से कुछ मेंबर्स आर्मी के द्वारा भी चूज किए जाते हैं। Before contesting elections a candidate needs the approval of the Chinese Communist Party. देखो भाई यहाँ पर ये चीज़ और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। चाइना में ना एक यही सिंगल पार्टी है, चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी, जो मेजॉरिटी में है, मतलब इसके अलावा कोई और इसके अगेंस्ट पार्टी खड़ी नहीं होती। जैसे कि सपोज करो अपने यहाँ पर बीजेपी ही रहे बस, और बीजेपी ही बीजेपी है भाई, अगर आप चुनाव दोगे तो बीजेपी को ही दोगे ना, क्योंकि उसके अगेंस्ट तो कोई पार्टी नहीं खड़ी हुई है। सो वैसा ही यहाँ पर है, चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी, ये एक सिंगल पार्टी है, राइट। अगर किसी भी कैंडिडेट को इलेक्शन लड़ना है तो उन, उस कैंडिडेट को इस चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी का अप्रूवल लेना पड़ेगा। Only those who are members of Chinese Communist Party और eight smaller parties allied to it were allowed to contest elections held in 2002 and 2003. देखो अभी मैंने आपको क्या कहा कि जो ये चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी है ये सिंगल पार्टी है, लेकिन आपने यहाँ पर एक चीज़ और पढ़ी, एट स्मॉलर पार्टीज। तो बच्चों देखो ये एट स्मॉलर पार्टीज जितनी भी है ना, ये सारी के सारी इससे अलाइड हैं, मतलब इससे अलायंस है इनका। इनके पास, इन एट स्मॉलर पार्टीज के पास वो पावर नहीं है जो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के पास पावर है। पहली बात तो ये सुनो। और जो ये एट स्मॉलर पार्टीज है ना, इनका भी वोट किन की तरफ है? चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी की तरफ। जैसे कि अपने यहाँ देखो, अपने यहाँ एक तरफ बीजेपी, दूसरी तरफ कांग्रेस, फिर आम आदमी पार्टी है ना, फिर और भी पार्टीज हैं। तो ये सारी की सारी जो पार्टीज हैं ये एक दूसरे के अगेंस्ट खड़ी होती हैं, ठीक है, एक दूसरे के अगेंस्ट लड़ती हैं। तो ज-, अगर सपोज करो आपने और मैंने चुनाव लड़ना है, तो सपोज करो मैंने बीजेपी का जो है अप्रूवल ले लिया, मतलब मैं बीजेपी की कैंडिडेट बन गई, आप कांग्रेस के बन गए, तीसरा मेंबर यहाँ आपका बन गया। अब हमारे तीनों के बीच में क्या होगा? चुनाव लड़ा जाएगा। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर पार्टी ही एक है। पार्टी कौन सी है? चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी, ठीक है। तो इसी पार्टी के जो मेंबर है ना, या तो इन्हीं मेंबर में से या फिर जो ये एट स्मॉलर पार्टीज हैं इनमें से कैंडिडेट को चुना जाता है आगे इलेक्शन लड़ने के लिए। और जो ये एट स्मॉलर पार्टीज है ना बच्चों, ये चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के साथ अलायंस में हैं, ये अगेंस्ट नहीं है इनके खड़ी हैं, बल्कि ये अलायंस में हैं। समझे मेरी बात? Now the government is always formed by the communist party. अब जो गवर्नमेंट तैयार की जाती है वो किसके द्वारा तैयार की जाती है? कम्युनिस्ट पार्टी के द्वारा। यही जिसकी अभी हमने बात की, ये जो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी है यही गवर्नमेंट फॉर्म करती है। यहाँ पर जो ये चाइना वाला पार्ट है ना, इसको मैं दोबारा समअप कराती हूँ ताकि आपके डाउट्स ना रहें, ठीक है बच्चों। देखो यहाँ पर जो पार्लियामेंट है चाइना की, that is NPC, National People's Congress, नाम याद रखना है और एनपीसी करके भी याद रखना है, ठीक है। नेशनल पीपल्स कांग्रेस, ये क्या है बच्चों? ये है पार्लियामेंट। अब इस पार्लियामेंट के लिए क्या होते हैं? चुनाव होते हैं, इलेक्शंस होते हैं। ये इलेक्शंस कब होते हैं? हर पांच साल के बाद, ठीक है, इतना क्लियर। अब देखो जो ये इलेक्शन होते हैं ना, इनमें ना बहुत बड़ा झोल होता है, बहुत बड़ा, ठीक है, बहुत मैल प्रैक्टिस होती है। कैसे? देखो ये जो इलेक्शंस हैं, इन इलेक्शंस के लिए कौन-कौन कैंडिडेट्स चुनाव लड़ सकते हैं, यहां पर झोल होता है। तो कैंडिडेट्स को अप्रूवल किसके द्वारा दिया जाता है? देखो कैंडिडेट्स को अप्रूवल दिया जाता है, एक यहां पर पार्टी है, वो एक ही पार्टी है जो अप्रूवल देती है, ध्यान रखना, एक पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी, ठीक है।
अब हम इसे सिंगल पार्टी क्यों कहते हैं? देखो बच्चों ध्यान से सुनना, कम्युनिस्ट पार्टी के पास ही सारी पावर है, यही कैंडिडेट को अप्रूव करती है इलेक्शन लड़ने के लिए, यही गवर्नमेंट बनाती है। और फिर यहाँ पर जब इलेक्शन लड़े जाते हैं और जो कैंडिडेट चुने जाते हैं पार्लियामेंट में आते हैं, यहाँ से फिर प्रेसिडेंट जो है वो चूज किया जाता है, अपॉइंट किया जाता है एक्चुअली, ठीक है, ये जनता द्वारा नहीं चुना जाता। अब देखो ये जो कम्युनिस्ट पार्टी है ये कैंडिडेट्स को अप्रूव करती है इलेक्शंस में लड़ने के लिए, ठीक है। अब देखो कम्युनिस्ट पार्टी के अलावा यहाँ पर अदर पार्टीज भी हैं, लेकिन वो आठ जो पार्टी है ना, आठ पार्टी हैं बस, ध्यान रखना, लेकिन ये सारी की सारी आठ पार्टी स्मॉलर हैं बच्चों, ठीक है। अब ये जो स्मॉलर पार्टी है ना, इनका कम्युनिस्ट पार्टी के साथ ही अलायंस है आठों का, ठीक है। ये इस कम्युनिस्ट पार्टी के अगेंस्ट नहीं बल्कि इन्हीं के साथ हैं। सो दैट मीन्स क्या हुआ कि कम्युनिस्ट पार्टी एक सिंगल पार्टी हुई, यहाँ पर इसके अलावा कोई दूसरी पार्टी है ही नहीं। अब ध्यान से सुनो, जैसे कि हमने भारत में चुनाव लड़ने हैं, मैंने लिया बीजेपी की मेंबरशिप, आपने ली आम आदमी की पार्टी की मेंबरशिप, और तीसरे बंदे ने ली कांग्रेस की, ठीक है। अब देखो हम लोग जब चुनाव लड़ेंगे ना, तो मैं, आप और कांग्रेस, ये तीनों के तीनों जो होंगे ना, हम बीजेपी, आपसे और कांग्रेस से, ये एक दूसरे के खिलाफ लड़ेंगे। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर पार्टी एक है और ये जो आठ स्मॉलर पार्टी है ये भी इसी के साथ मिली हुई है। तो यहाँ पर जब पार्टी ही एक हुई तो दैट मीन्स सिंगल पार्टी कहलाई जाएगी ना ये यहाँ पर चाइना में। आई बात समझ में? ठीक है। अब जो भी कैंडिडेट इलेक्शंस में लड़ने के लिए खड़े होते हैं उन कैंडिडेट्स को कम्युनिस्ट पार्टी के द्वारा ही अप्रूव किया जाता है, अदरवाइज वहां पर इलेक्शंस के लिए कोई भी ऐसे वैसे खड़ा नहीं हो सकता, ठीक है। तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि वहां पर पार्टी भी एक ही है, मतलब सब कुछ यही पार्टी के द्वारा किया जाता है, यही इलेक्शंस करवाती है, यही झोल करती है सारा का सारा, एंड यही गवर्नमेंट बनाती है। तो ये कम्युनिस्ट पार्टी से होता है सब कुछ, ठीक है। आ गया इतना समझ में? तो यहाँ पर आपको क्या समझ में आया जितना अभी तक पढ़ा कि चाइना में democracy नहीं है, क्योंकि यहाँ पर पार्टी भी एक है, यही कैंडिडेट्स को अप्रूव करती है, तो जो कैंडिडेट जीतता है वो इसी पार्टी का मेंबर होता है। तो दैट मीन्स यहाँ पर लोगों के पास किसी भी तरीके की कोई चॉइस नहीं है, तो ये democracy का पार्ट नहीं हुआ है ना। तो यहाँ पर हैंस अप्रूव्ड कि ये डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं है। जैसे कि सपोज करो मैं आपको आपके दोनों हाथों में सेब रख के कहूँ कि चूज करो क्या खाना है। अब आप कहोगे मैम आपने तो दोनों हाथों में सेब रखे हैं तो सेब ही खाएंगे, तो वही बात है, दोनों हाथों में कम्युनिस्ट पार्टी है, यहाँ से चूज करो वहां से चूज करो, पार्टी एक ही है, मेंबर एक के ही हैं, चूज भी इन्हीं में से होने हैं, जीतने भी इन्हीं में से हैं, समझ गए? तो वो वाला सीन है यहाँ पर।
अब देखो मैक्सिको की बात करते हैं। मैक्सिको की इंडिपेंडेंसी के बाद इनको इंडिपेंडेंसी मिली थी 1930 में, और ये अपने प्रेसिडेंट को इलेक्ट करते हैं हर छः साल के बाद। तो यहाँ पर प्रेसिडेंट के जो इलेक्शन होते हैं वो हर छः साल के बाद होते हैं, ध्यान रखना मैक्सिको में। The country has never under a military और डिक्टेटर रूल। तो यहाँ पर ना मैक्सिको में ना तो कभी किसी मिलिट्री का रूल रहा, ना कभी डिक्टेटरशिप रही, लेकिन फिर भी यहाँ पर ना अंटिल 2000 मतलब 2000 तक every election was won by a party called PRI। देखो मैक्सिको में ना तो कभी डिक्टेटरशिप रही, ठीक है, ना कभी किसी मिलिट्री का रूल रहा, लेकिन फिर भी 2000 तक, 2000, अ, मतलब 2000 ईयर्स तक यहाँ पर जो है एक ही पार्टी जीतती आई है। वो कौन सी पार्टी है? पीआरआई, ठीक है। So PRI stands for institutional revolutionary party, institutional revolutionary party. अब देखो आपने यहाँ पर क्या चीज़ समझनी है कि 1930 में मैक्सिको को आज़ादी मिली, ठीक है। 1930 से लेकर 2000 तक जितनी बार भी इलेक्शन हुए ना, उन इलेक्शंस में सिर्फ एक ही पार्टी जीती थी और उस पार्टी का नाम है पीआरआई, इंस्टीट्यूशनल रेवोल्यूशनरी पार्टी, ठीक है। अब क्या इसके खिलाफ, पीआरआई के खिलाफ या इसके अगेंस्ट कोई और पार्टी खड़ी होती थी? जी बिल्कुल खड़ी होती थी, लेकिन हमेशा जीतती यही थी पीआरआई, ठीक है। तो ये भी बड़ा क्वेश्चन है कि पीआरआई के अगेंस्ट कोई पार्टी थी या नहीं थी, या चाइना की तरह ही था, जैसे चाइना में सिर्फ एक ही पार्टी है, एक ही पार्टी से कैंडिडेट खड़ा होगा वही जीतेगा। लेकिन यहाँ पर क्या था मैक्सिको में, मैक्सिको में ना पार्टीज बहुत होती थी लेकिन हमेशा जीतती एक ही थी, ठीक है। अब देखो जैसे कि opposition parties did contest elections, मतलब ऑपोजिशन पार्टी भी खड़ी होती थी पीआर के, पीआरआई के against, but never managed to win, but वो कभी जीत नहीं पाई, हमेशा पीआरआई पार्टी ही जीतती थी। The PRI was known to use many dirty tricks to win the election. तो जाहिर सी बात है जब एक पार्टी इतने सालों से जीतती आ रही है तो उसने कुछ ना कुछ तो फ्रॉड किया होगा। तो यहाँ पर वही बताया हुआ है कि पीआरआई पार्टी हमेशा जीतती क्यों आई थी अंटिल 2000 तक, क्योंकि इसने बहुत सारी डर्टी ट्रिक्स को अपनाया था। जैसे कि यहाँ पर उन सभी डर्टी ट्रिक्स की एक्सप्लेनेशन दी हुई है। All those who were employed in government offices had to attend its party meetings. That means कि जितने भी लोग गवर्नमेंट ऑफिसेज में एम्प्लॉयड हैं, मतलब जो सरकारी अधिकारी हैं, उनको हमेशा पीआरआई की मीटिंग्स को अटेंड करना जरूरी हो जाता था, नेसेसरी होता था।
इसके अलावा teachers of government schools used to force parents to vote for the PRI. तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हो पता है क्या, कि यहाँ पर गवर्नमेंट का सपोर्ट देखो, एक तो सारे के सारे वो अधिकारी जो, अ, गवर्नमेंट अधिकारी थे वो पीआरआई की मीटिंग्स को अटेंड करते थे। इसके अलावा जो गवर्नमेंट टीचर्स होती थी ना, वो गवर्नमेंट टीचर हर बच्चे के पेरेंट को फोर्स करती थी पीआरआई को वोट देने के लिए। हमें यहाँ पर ये तो समझ आ गया कि पीआरआई को सपोर्ट बहुत था गवर्नमेंट का, जैसे कि गवर्नमेंट टीचर्स का, गवर्नमेंट ऑफिसर्स का, एंड टीचर्स के थ्रू तो पेरेंट्स के माइंड को इन्फ्लुएंस या, अ, यू नो डाइवर्ट करवाया जाता था कि अगर वोट देना है तो पीआरआई को वोट दो, क्योंकि जो अपोजिशन पार्टी है वो आप लोगों की भलाई के लिए काम नहीं करेगी, इसीलिए पीआरआई को वोट दो। तो पीआरआई की इमेज अच्छी दिखाई जाती थी। अब इसके अलावा जो मीडिया होती थी वो भी पीआरआई का सपोर्ट करती थी। So media largely ignored the activities of opposition political parties except to criticise them. तो मीडिया क्या करती थी, पॉलिटिकल पार्टीज को हमेशा क्रिटिसाइज करती रहती थी, ताकि जो आम जनता है उनके माइंड में एक ये इमेज आ जाए कि पीआरआई एक ऐसी पार्टी है जो लोगों की भलाई के लिए काम करेगी, ना कि अपोजिशन पार्टी जो इसके अगेंस्ट खड़ी है। Sometimes the polling booths were shifted from one place to another in the last minute, which made it difficult for the people to cast their votes. देखो यहाँ पर भी कितना बड़ा मैल प्रैक्टिस या फ्रॉड होता था। क्या होता था ना कि हर एक एरिया में ना पोलिंग बूथ होता है, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर हम चार एरिया लगा के चलते हैं, चारों एरिया में पोलिंग बूथ है। पोलिंग बूथ क्या होता है बच्चों कि ये एरिया वाले लोग जो हैं वो यहाँ पोलिंग बूथ में वोट डालने आएँगे, इस एरिया वाले यहाँ आएँगे, इस एरिया वाले यहाँ आएँगे, तो सब एक एरिया में क्या होता है, पोलिंग बूथ होता है, ठीक है। तो अगर सपोज करो कि ये जो, ये वाला जो एरिया है ये पीआरआई को वोट नहीं देना चाहता, बल्कि पीआरआई के अगेंस्ट जो पार्टी खड़ी है ये उनको वोट देना चाहते हैं। तो अब लास्ट मोमेंट पर क्या होता था कि जैसे ही ये बात पीआरआई के लोगों को पता चलती थी तो यहाँ पर मैल प्रैक्टिस किया जाता था, जो यहाँ का पोलिंग बूथ था ना वो यहाँ से हटाकर दूसरी जगह लगा दिया जाता था। तो जब यहाँ से पोलिंग बूथ हटाकर दूसरी द-, जगह लगा दिया जाएगा तो यहाँ के लोगों को वोट डालने में दिक्कत होगी ना। वही बात यहाँ पर की गई है कि लास्ट मिनट पे पोलिंग बूथ को शिफ्ट कर दिया जाता था। अगर वहाँ एरिया के लोग किसी दूसरी पार्टी को वोट देने वाले होते थे तो पीआरआई क्या करती थी, यहाँ के पोलिंग बूथ को शिफ्ट करके दूसरी जगह रख देती थी ताकि अपोजिशन पार्टी को वोट ही ना मिले। तो इसीलिए लोगों को वोट देने में दिक्कत होती थी। And PRI spent a large sum of money in the campaign for its candidates. अब पीआरआई बहुत पैसा खर्च करती थी ताकि इसके जो कैंडिडेट्स हैं, अलग-अलग एरिया में जो खड़े हुए कैंडिडेट्स हैं उनको जिताया जा सके, इसके लिए पीआरआई काफ़ी पैसा खर्च करती थी, ठीक है। अब एक बार दोबारा से मैक्सिको का भी समअप कर लेते हैं, जैसे हमने चाइना का समअप किया था कि चाइना में क्या कुछ किस तरीके से इलेक्शन होते थे। तो मैक्सिको में क्या होता था, कि मैक्सिको को 1930 में मिली आज़ादी, फिर 2000 तक यहाँ पर जब भी वोट्स हुए, इन वोट्स में हमेशा एक पार्टी जीती, वो पार्टी थी पीआरआई। यहाँ पर मैक्सिको में इलेक्शन होते हैं हर छः साल के बाद, इनका प्रेसिडेंट जो है वो चुना जाता है। ये जो पीआरआई पार्टी है ये इसीलिए हर बार जीतती आई थी क्योंकि इसने बहुत सारे फ्रॉड किए थे, बहुत सारी डर्टी टेक्निक को अपनाया था, जिसमें से एक ये था कि जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते थे वो इनकी पार्टी को अटेंड करते थे, इनकी मीटिंग को अटेंड करते थे। इसके अलावा जो गवर्नमेंट टीचर्स थे वो हर एक बच्चे के पेरेंट के माइंड को इन्फ्लुएंस करते थे और उन्हें ये दिखाते थे कि पीआरआई पार्टी को ही वोट करो। इसके अलावा मीडिया के थ्रू भी जो आम जनता है उनके माइंड को इन्फ्लुएंस किया जाता था। फिर इसके अलावा क्या होता था कि अगर कहीं पर ये आशंका होती थी कि लोग पीआरआई को वोट नहीं देंगे बल्कि दूसरी पार्टी को वोट देंगे, तो वहां पर लास्ट मिनट पे पोलिंग बूथ जो है उसको शिफ्ट करा दिया जाता था। पोलिंग बूथ का मतलब है जहां पर लोग वोट देने आते हैं। तो जब पोलिंग बूथ ही शिफ्ट करा दिया गया तो अब लोग कहाँ तो वोट देंगे, तो लोगों के लिए वोट डालने में डिफिकल्टी होती थी। सो ये डर्टी ट्रिक्स अपनाई जाती थी और पीआरआई जीतने के लिए बहुत सारा पैसा भी खर्च करता था। ठीक है, देखो जब मैं वीडियो को एडिट कर रही थी तो एडिट करते वक्त ये वाला जो पार्ट है ये पैराग्राफ कट गया है, तो उसके लिए I am so sorry, इसीलिए मैं दोबारा से रिकॉर्ड करके आप लोगों के लिए ये डाल रही हूँ। ठीक है, Should we consider the elections described above as example of people electing their rulers? अब जैसे हमने चाइना एंड मैक्सिको इन दोनों ही देशों का एग्जाम्पल देखा, तो अब आप बताओ बच्चों, क्या इन दोनों ही देशों में यहाँ के कॉमन पीपल अपने रूलर्स को इलेक्ट कर रहे हैं? देखो इलेक्शन तो हो रहे हैं चाइना में भी मैक्सिको में भी, पर लोगों के पास चॉइस नहीं है। ठीक है, so reading these examples we get a sense that we can not, there are many problems here. मतलब चाइना और मैक्सिको में जो इलेक्शंस होते हैं इनमें हमने एक प्रॉब्लम देखी, जैसे कि यहाँ पर लोगों के पास चॉइस नहीं है, तो यहाँ पर लोग अपने रूलर्स को इलेक्ट नहीं करते। जैसे कि यहाँ पहले चाइना का एग्जाम्पल बताया है, the elections do not offer the people any serious choice. अब चाइना में जो इलेक्शंस होते हैं ना, तो यहाँ पर इन इलेक्शंस में कॉमन पीपल के पास कोई सीरियस चॉइस ही नहीं होती, क्योंकि पार्टी ही एक है। कौन सी पार्टी है बताओ बच्चों? कम्युनिस्ट पार्टी। ठीक है, अब देखो इस कम्युनिस्ट पार्टी से ही कैंडिडेट अप्रूवल लेते हैं इलेक्शन का, तो इसी कम, ये जो कम्युनिस्ट पार्टी है इसी से ही कैंडिडेट खड़े होते हैं इलेक्शन के लिए, तो जीतेगी भी तो यही पार्टी, क्योंकि इसके अगेंस्ट कोई पार्टी ही नहीं है, पार्टी ही एक है और इसी पार्टी के पास सारी पावर है, यही कैंडिडेट्स को अप्रूवल देती है, यही इलेक्शन कराती है, यही गवर्नमेंट बनाती है। तो लोगों के पास एक बात बताओ, कोई चॉइस है? नहीं है ना। तो यहाँ पर कम्युनिस्ट पार्टी का ही क्या है, राज है। ठीक है, तो लोगों के पास यहाँ पर चॉइस ही नहीं है।
So people have to choose the ruling party, ये मतलब इसी रूलिंग पार्टी से चूज करना पड़ता है क्योंकि यही रूलिंग पार्टी कैंडिडेट्स को अप्रूव करती है इलेक्शन के लिए। Can we call this a choice? क्या आप अब इसे चॉइस बोल सकते हो लोगों के लिए? नहीं, क्योंकि लोगों के पास तो चॉइस है ही नहीं, यही पार्टी है, इसी में से चूज करना है, तो एट लास्ट अल्टीमेट तो यही पार्टी जीती ना। अब देखो, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आप लोगों के दोनों हाथों में लेफ्ट एंड राइट में, अ, सेब रख दूं और मैं यूं कहूं चलो बच्चों सेब खाओ, अब बताओ लेफ्ट खाओगे कि राइट खाओगे? आप कहोगे मैम आपने तो सेब ही दिया है ना दोनों हाथों में, तो लेफ्ट वाला खाएं या राइट वाला खाएं, क्या फ़र्क पड़ता है? समझे? वही बात हो गई कि आपको अल्टीमेट खाना तो सेब ही है ना। तो यहाँ पर लोगों के पास चॉइस ही नहीं है। जैसे मैंने आपको फ्रूट खाने में चॉइस नहीं दी, सिर्फ सेब पकड़ा दी और कहा कि सेब खाओ, तो आपके पास चॉइस नहीं है, आपको खाना पड़ेगा। तो वही बात यहाँ पर है, लोगों के पास चॉइस नहीं है तो इन्हीं को ही तो इलेक्शन देंगे वो, राइट। तो ये जो है ये democracy में फेल होती है चाइना। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट एग्जाम्पल है Mexican example. People seem to have really a choice but in practice they have no choice. देखो मैक्सिकन मतलब मैक्सिको में क्या है कि यहाँ पर लोगों के पास चॉइस है। लोगों के पास चॉइस क्यों है? क्योंकि यहाँ पर दो या दो से ज़्यादा पार्टीज यहाँ पर इलेक्शन में पार्टिसिपेट करती हैं, ठीक है। तो जैसे कि हमने ये देखा कि पीआरआई के अगेंस्ट बहुत सारी और पार्टी भी हैं जो इलेक्शंस में इसके अगेंस्ट लड़ती हैं, राइट। तो यहाँ पर लोगों के पास देखो चॉइस है। There was no way the ruling period could be defeated, but लोगों के पास चॉइस होने के बाद भी लोग कुछ नहीं कर सकते क्योंकि हर बार पीआरआई यही पार्टी जीतती आई है अंटिल 2000 तक। If, even if people were against it, these are not fair elections. अब देखो, भले ही लोग पीआरआई के अगेंस्ट थे, ठीक है, लेकिन बार-बार पीआरआई जीतती थी। तो यहाँ पर बार-बार पीआरआई जीती है, क्यों? क्योंकि पीआरआई ने डर्टी पॉलिटिक्स खेली है, डर्टी टैक्टिक्स का यूज किया, राइट। एंड अपोजिशन पार्टी जो है वो चाहते हुए भी नहीं जीत पाई। क्यों नहीं जीत पाई? क्योंकि पीआर, पीआरआई ने गेम ही ऐसे खेल दिए, जैसे कि ये क्या करते थे, गवर्नमेंट ऑफिसर्स का सहाय, अ, की सहायता लेते थे। इसी के साथ साथ जो गवर्नमेंट टीचर्स होते थे वो पेरेंट्स को इन्फ्लुएंस करते थे कि वो पीआरआई पार्टी को वोट दें। इसके अलावा मीडिया भी क्या करती थी, मीडिया इन अपोजिशन पार्टी को तो क्रिटिसाइज करती थी और पीआरआई की इमेज अच्छी दिखाती थी। एंड जब लगा लो एकदम ऐसा टाइम आया कि जहाँ पर पोलिंग बूथ में लोग अब पीआरआई के अगेंस्ट वोट डालने जा रहे हों कहीं किसी एरिया में, तो पीआरआई क्या करती थी, एंड मोमेंट पे, लास्ट मोमेंट पे पोलिंग बूथ को शिफ्ट करा देती थी, राइट। तो यहाँ पर भी क्या है, यहाँ पर भी ये देखा कि मैक्सिको में लोगों के पास चॉइस ही नहीं है क्योंकि जीतनी फिर भी यही पार्टी है पीआरआई, राइट। तो यहाँ पर भी फेयर इलेक्शन नहीं होते। तो हमने ये देखा कि democracy में चाइना एंड मैक्सिको दोनों फेल होते हैं।
क्योंकि दोनों में ही क्या है, दोनों में ही हमें ये देखने को मिलता है कि लोगों के पास चॉइस ही नहीं है, राइट। सो इसीलिए हम ये कह रहे हैं कि चाइना एंड मैक्सिको दोनों डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं है, मतलब दोनों ही देश ऐसे हैं जहां पर democracy फॉलो नहीं की जाती।
तो हम यहाँ पर democracy का दूसरा फीचर भी समझ सकते हैं। Holding elections of any kind is not sufficient. देखो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में, मतलब जहां पर democracy है वहां पर इलेक्शंस होने का मतलब ये नहीं है कि वो गवर्नमेंट या वो देश डेमोक्रेटिक हो जाएगा, ठीक है। इलेक्शन में कुछ रूल्स होते हैं, जैसे कि the election must offer a real choice between political alternatives. लोगों के पास बहुत सारी पार्टीज के बीच में चॉइसेस होनी चाहिए and it should be possible for the people to use this choice to remove the existing rulers. और अगर लोगों को एग्जिस्टिंग रूलर्स या एग्जिस्टिंग पार्टी पसंद नहीं आ रही है तो लोगों के पास ये चॉइस होनी चाहिए कि वो उस पार्टी को, अ, गद्दी से उतार दे और दूसरी पार्टी को जिता दे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल बीजेपी एंड कांग्रेस। अब जैसे करंट लगा लो बीजेपी है, अब लोगों को नेक्स्ट चुनाव में इतनी चॉइस होनी चाहिए कि वो बीजेपी को हरा दे और कांग्रेस को जिता दे। तो वहीं यहाँ, हालांकि हमारे यहाँ तो यही होता है, हमारे यहाँ तो प्रॉपर democracy है, मैं वैसे आपको एग्जाम्पल बता रही हूँ कि यहाँ पर क्या होना चाहिए कि लोगों के पास इतनी चॉइस होनी चाहिए कि एक अगली बार एग्जिस्टिंग पार्टी को गद्दी से उतार सके और दूसरी पार्टी को जिता सके, ठीक है। तो ये चॉइसेस जरूर होनी चाहिए। So a democracy must be based on a free and fair election. तो democracy में फ्री एंड फेयर इलेक्शन होने चाहिए, where those currently in power have a fair chance of losing, ताकि जो अभी पावर में बैठे हुए जो रूलर्स हैं उनके पास फेयर चांसेस हों जीतने के भी और हारने के भी। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो मेल प्रैक्टिसेस के थ्रू हर बार जीत रहे हों, ठीक है। तो कहने का मतलब है, देखो अगर तीन पार्टी खड़ी हैं, चलो चार पार्टी लगा लो, तो लोगों के पास ये चॉइस होनी चाहिए कि इन चारों में से किसी को भी जिताएं, ठीक है। अब सपोज करो ये वाली पार्टी एग्जिस्टिंग पार्टी है और ये पाँच साल से रूल कर रही है, तो अगर लोगों को इसका काम पसंद नहीं आ रहा तो लोगों के पास ये चॉइस होनी चाहिए कि वो अदर तीन पार्टीज में से किसी को जिता सके और इन तीनों पार्टी को मौका दे। तो इसी को हम क्या कहेंगे, democracy का दूसरा फीचर कहेंगे कि election fair and free election होने चाहिए। इसके बारे में हम हालांकि थर्ड चैप्टर में अच्छे से पढ़ेंगे। One person one vote one value, मतलब एक पर्सन एक वोट देगा और उसके उस एक वोट की बहुत वैल्यू होगी। ये तो हमारे यहाँ है ही यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। अब देखो आपको पता है कि democracy के लिए कितने स्ट्रगल किए गए एंड democracy लाने के बाद सभी लोगों ने डिमांड की थी यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। तो democracy and universal adult franchise का लिंक तो बहुत पुराना है।
Right. And universal adult franchise में क्या है कि आप एक सर्टेन एज के बाद वोट दे सकते हैं एंड हर एक पर्सन के पास वोट देने का अधिकार होगा without any discrimination, without any discrimination of gender, caste, किसी भी तरीके का कोई भी डिस्क्रिमिनेशन किसी के बीच में नहीं होगा। लेकिन ये जो प्रिंसिपल्स हैं ये भले ही ऑल ओवर द वर्ल्ड अब एक्सेप्ट किए गए हों, लेकिन पहले के अगर हम कुछ ऐसे एग्जाम्पल देखें तो हमें ये समझ में आएगा कि पहले लोगों को ना इक्वल राइट नहीं था वोट देने का। जैसे कि सऊदी अरेबिया की अगर हम बात करें तो अनटिल 2015, मतलब 2015 तक यहाँ सऊदी अरेबिया की विमेन को वोट देने का अधिकार नहीं था। और देखो बच्चों अभी क्या चल रहा है 2021, मतलब सोच रहे हो आज से कितने साल पहले, अभी की बात है, 2025 तक सऊदी अरेबियन विमेन को वोट देने का अधिकार नहीं था। अब यहाँ पर एस्टोनिया का एग्जाम्पल दिया है, सऊदी अरेबिया के बाद अब एस्टोनिया का एग्जाम्पल दिया है। अब देखो एस्टोनिया एक कंट्री है, ठीक है। Estonia has made its citizenship rules in such a way that the people belonging to Russian minority find it difficult to get the right to vote. अब देखो ये जो एस्टोनिया है ना, ये आज के टाइम पर तो अलग कंट्री है, बट कभी क्या होता था कि ये यूएसएसआर के अंडर में आती थी। यूएसएसआर एक बड़ा अम्ब्रेला था जिसके अंडर बहुत सारी स्टेट्स आती थी, जिसमें से एक एस्टोनिया भी थी। लेकिन बाद में वो सारी की सारी स्टेट जो है वो अलग-अलग कंट्री बन गई थी, ठीक है। तो जाहिर सी बात है जब ये यूएसएसआर के अंडर इतनी स्टेट आती होंगी तो हर एक स्टेट में रशियन, अ, पीपल तो रहते ही होंगे। तो एस्टोनिया में भी कुछ रशियन पीपल जो हैं वो रहते हैं। एंड ये जो रशियन पीपल एस्टोनिया में रहते हैं ये माइनॉरिटी में है, मतलब इनकी संख्या कम है। तो एस-, एस्टोनिया ने क्या कर रखा है, इन्होंने इस तरीके की सिटीजनशिप रूल्स बना रखे हैं कि रशियन माइनॉरिटी के लिए वोट का अधिकार लेना डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। अब इसके बाद फिजी की बात करें, और हाँ अब यहाँ पर ये देखो कि रशियन माइनॉरिटीज के पास वोट नहीं है, जबकि वो रहते सारे के सारे एस्टोनिया में हैं। सो दैट मीन्स एस्टोनिया में भी, अ, Democracy नहीं है, सऊदी अरेबिया में भी पहले Democracy नहीं थी क्योंकि यहाँ पर विमेन को वोट देने का अधिकार नहीं था अनटिल 2015 तक। अब देखो फिजी की बात करो, ये एक आइलैंड है, ठीक है। The electoral system is such that vote of an indigenous Fiji has more value than that of an Indian Fijian. देखो ध्यान से सुनना इसको, इंडिजिनस फिजी का मतलब क्या? इंडिजिनस का मतलब होता है बच्चों नेटिव पीपल। तो इंडिजिनस फिजी का मतलब क्या हुआ? वो नेटिव फिजी जो अपने ही देश के ओरिजिनली यहीं से बिलोंग करते हैं। एंड इंडियन फिजियन वो लोग हुए जो इंडिया से कहाँ रह रहे हैं, इंडिया से बाहर जाकर वो फिजी में रह रहे हैं, तो वो इंडियन फिजियन हो गए, ठीक है। और इंडिजिनस फिजी वो लोग हो गए जो ऑलरेडी फिजी के लोग हैं, मतलब जो वहीं के बिलोंग करते हैं, उसी नेटिव से बिलोंग करते हैं। सो, फिजी में ऐसा इलेक्टोरल सिस्टम है कि जो इंडिजिनस फिजी है ना, मतलब जो वहाँ के नेटिव पीपल हैं, उनके वोटिंग वैल्यू ज़्यादा है, मतलब उनके वोट की वैल्यू ज़्यादा है than that of an Indian Fijian, और इंडियन फिजियन के वोट की वैल्यू उतनी नहीं है। So democracy is based on a fundamental principle of, uh, political equality. तो democracy का एक फीचर क्या है फंडामेंटल, वो ये है कि सभी के पास इक्वालिटी होनी चाहिए, किसी भी तरीके की डिस्पैरिटी नहीं होनी चाहिए। तो जैसे कि आपने यहाँ फिजी का भी क्या एग्जाम्पल देखा कि फिजी भी एक डेमोक्रेटिक आइलैंड, डेमोक्रेटिक देश नहीं है। That gives us third feature of democracy. अब इतने सारे एग्जाम्पल हमने पढ़ लिए तो इससे हमें एक थर्ड फीचर भी democracy का समझ में आता है। In a democracy each adult citizen must have one vote. मतलब democracy में क्या होता है कि हर एक एडल्ट सिटीजन के पास एक वोट देने का अधिकार होता है and each vote must have one value, और हर एक वोट की अपनी एक वैल्यू होती है। हालांकि अब इसके बारे में हम चैप्टर 3 में अच्छे से पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हमारे तीन फीचर democracy के कंप्लीट हो गए हैं, और अगर आपको कहीं पर भी कोई भी दिक्कत आ रही है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मेरे साथ आप टेलीग्राम, Instagram पर जुड़ सकते हो। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड आप अपनी स्क्रीन पर भी Instagram का यूजर नेम देख सकते हो। अगर कोई भी डाउट है वहाँ आप मुझे डीएम कर सकते हैं। Thank you so much. This side Priyanka Gaur. I wish you all the best. Keep learning. Hello everyone, I am Priyanka Gaur. Welcome back to my channel Learning With Pace. आज का जो हमारा टॉपिक है that is rule of law and respect for rights. इसका मतलब क्या हुआ कि कानून का राज एंड अधिकारों का सम्मान या फिर आदर। इसमें हम एग्जाम्पल पढ़ेंगे जिम्बाब्वे का। Zimbabwe attained independence from white minority rule in 1980। देखो जिम्बाब्वे को ना वाइट माइनॉरिटी रूल से आज़ादी कब मिली थी? 1980 में। तो यहाँ पर वाइट माइनॉरिटी रूल को समझो पहले तो। ये जो वाइट वर्ड है ये यूज़ किया गया है ब्रिटिशर्स के लिए, एंड माइनॉरिटी क्यों लगाया गया है? क्योंकि यहाँ पर जिम्बाब्वे में जो ब्रिटिशर्स थे वो 10 टू 15% थे, इनकी संख्या कम थी। एंड रूल वर्ड इसलिए लगाया है क्योंकि इन्हीं ब्रिटिशर्स का जिम्बाब्वे पर क्या था, राज था, इनका रूल था। देखो अब हुआ क्या था, थोड़ी सी बैकग्राउंड स्टोरी मैं बता रही हूँ, ध्यान से सुनना। एक टाइम ऐसा था जब टोबैको की डिमांड बहुत ज़्यादा थी और टोबैको का कल्टीवेशन जो है वो जिम्बाब्वे में बहुत अच्छा होता था। अब क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स को कल्टीवेशन की नॉलेज थी, तो इनको पता चला कि जिम्बाब्वे में ना टोबैको का कल्टीवेशन बहुत अच्छा होता है। तो धीरे-धीरे क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स अपना बिजनेस चलाने के लिए वो जिम्बाब्वे आने लगे। धीरे-धीरे धीरे-धीरे काफ़ी सारे ब्रिटिशर्स यहाँ पर आ गए, ठीक है।
अब जो ब्रिटिशर्स थे वो यहाँ पर जिम्बाब्वे में टोबैको की कल्टीवेशन करने लगे, लेकिन जो ब्लैक पीपल थे वो यहाँ पर you know मतलब जो नेटिव पीपल थे जिम्बाब्वे के, उनके राइट्स छीने जा रहे थे और वाइट्स जो है वो धीरे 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 जिम्बाब्वे पर अपनी पकड़ मजबूत किए जा रहे थे। और वाइट्स का एक टाइम ऐसा टाइम आया कि जो वाइट पीपल थे, मतलब जो ब्रिटिशर्स थे, उनका राज हो गया जिम्बाब्वे पर, ठीक है। किसका रूल हो गया? ब्रिटिशर्स का। अब ब्लैक पीपल ये चाहते थे, ब्लैक पीपल कौन हुए? जो जिम्बाब्वे के नेटिव पीपल हैं, ठीक है, उनको ब्लैक पीपल कहेंगे, क्योंकि उस टाइम पर रेसिज्म बहुत चलता था वाइट एंड ब्लैक में, ठीक है। ये तो आपने एट्थ क्लास में पढ़ा भी है, एट्थ एंड सेवेंथ क्लास में। तो क्या था कि जो ब्लैक पीपल थे, जो नेटिव पीपल थे जिम्बाब्वे के, उन्होंने कहा वाइट्स को, भाई निकलो यहाँ से, क्योंकि तुम लोग मतलब हमारी इकोनॉमी को ख़राब कर रहे हो, हमें एक्सप्लोइट कर रहे हो, ठीक है। अब वाइट्स के खिलाफ बहुत सारे मूवमेंट चला दिए लोगों ने, जिसमें से एक मेजर मूवमेंट चलाया इस पार्टी ने, जिसका नाम है जानू पीएफ, ठीक है। इसका जो पूरा फुल फॉर्म है that is the Zimbabwe African National Union, and PF का मतलब है पैट्रियोटिक फ्रंट, राइट। अब सुनना थोड़ा सा, मैं स्टोरी जो आपको बता रही हूँ वो ध्यान से सुनना, फिर यहाँ से हम डिस्कस करेंगे आगे। तो ये जो पार्टी थी ना, इसके लीडर कौन थे? रॉबर्ट मुगाबे। अब इन्होंने बहुत सारा स्ट्रगल किया, फ्रीडम मूवमेंट चलाए, और बाद में हुआ क्या कि वाइट पीपल से इन्होंने आज़ादी ले ली और इनको अपने यहाँ से भगा दिया, ठीक है। हालांकि बहुत सारी वाइट्स के साथ इन्होंने बहुत सारे you know इन पर एट्रोसिटी भी की थी, बहुत सारा इन पर अत्याचार भी किया था, बट वो चीज़ हम यहाँ पर नहीं पढ़ेंगे। हम सिर्फ इतना जानेंगे कि जो वाइट पीपल थे उनका जिम्बाब्वे पर रूल था, लेकिन अब जो ब्लैक पीपल थे, जो जिम्बाब्वे के नेटिव पीपल थे, अब वो चाहते थे कि उन्हीं की सरकार बने, वाइट उन पर रूल ना करे। तो इसीलिए उनके अगेंस्ट बहुत सारे मूवमेंट चलाए गए, जिसमें से एक बहुत बड़ी पार्टी थी जानू पीएफ, और फ्रीडम दिलाने में सबसे बड़ा हाथ किसका था? जानू पीएफ का। और जानू पीएफ के जो लीडर थे वो थे रॉबर्ट मुगाबे, ठीक है। इतनी बात आ गई समझ में। अब चलो, अब ये तो थी थोड़ी सी बैकग्राउंड स्टोरी। अब जिम्बाब्वे को क्या मिल जाती है? इंडिपेंडेंस मिल जाती है, इनको आज़ादी मिल जाती है, right. Since then the country has been ruled by ZANU PF. अब जैसे ही इनको इंडिपेंडेंस मिलती है ना 1980 में जिम्बाब्वे को, इंडिपेंडेंस के बाद एक ही पार्टी थी जो यहाँ पर रूल करती आ रही थी, जानू पीएफ, ठीक है। The party that led the freedom struggle, क्योंकि इस पार्टी की वजह से भाई स्ट्रगल भी आ, जो फ्रीडम थी वो भी आई थी, क्योंकि इन्होंने बहुत सारे you know movement करे थे अगेंस्ट वाइट पीपल। इसके जो लीडर थे इस पार्टी के, जानू पीएफ के जो लीडर थे वो थे Robert Mugabe. He ruled the country since independence.
अब 1980 में इनको जैसे ही जिम्बाब्वे को स्वतंत्रता मिली वाइट पीपल से, तो उसके बाद रूल किसका था? जानू पीएफ पार्टी का। इसके जो लीडर थे वो कौन थे? रॉबर्ट मुगाबे। तो रॉबर्ट मुगाबे जो इसके लीडर थे उन्होंने, अ, जिम्बाब्वे की इंडिपेंडेंसी के बाद रूल किया था और इनका रूलिंग पीरियड इतना बड़ा था, इतना बड़ा था कि इन्होंने 1987 से, मैं इनकी बात कर रही हूँ रॉबर्ट मुगाबे की, ध्यान से सुनना, रॉबर्ट मुगाबे ने 1987 से 2017 तक, 2017 तक रूल किया, लगभग 3 साल का टेन्योर रहा इनका। समझ रहे हो कितना लॉन्ग पीरियड, सिर्फ एक यही इंसान जो थे यही रूल करते आ रहे थे। तो इसीलिए यहाँ पर लिखा है since then the country has been ruled by ZANU PF, the party that led the freedom struggle, its leader Robert Mugabe ruled the country since independence. That means कि जब से इंडिपेंडेंस ली सिर्फ एक यही कंट्री, यही सॉरी, यही जो पार्टी है यही रूल करती आ रही है और इसके जो लीडर हैं वो रूल करते आ रहे हैं, ठीक है। और इनका रूलिंग पीरियड इतना बड़ा है कि इन्होंने 30 साल तक जिम्बाब्वे पर रूल किया, फ्रॉम 1987 टू 2017। और कमाल की बात यह है कि 2017 में भी ना इनको रिटायरमेंट देने के लिए फोर्स किया गया था, वरना ये रिटायरमेंट देना नहीं चाहते थे, क्योंकि ये चाहते थे रॉबर्ट मुगाबे, चलो ये एक्स्ट्रा बात और बता देती हूँ मैं आपको, रॉबर्ट मुगाबे ये चाहते थे कि इनका नाम हमेशा बना रहे, तो इसीलिए ये चाहते थे कि इनकी वाइफ, अ, जो है इस सत्ता पर आए और फिर इनके बेटे आए, लेकिन ऐसा लोगों ने होने नहीं दिया। मिलिट्री कूप हो गया था उस टाइम पर और जो इनके अपोजिशन पार्टी में थे वो फिर बाद में प्रेसिडेंट बन गए थे। लेकिन रॉबर्ट मुगाबे का देखो आप टाइम पीरियड कितना बड़ा, इन्होंने कितना लंबा पीरियड तक यहाँ पर रूल किया है, 30 साल, 30 साल, मतलब सोचो आप। Elections were held regularly, always won by ZANU PF. देखो यहाँ पर टाइम टू टाइम जब भी इलेक्शंस का पीरियड आता था तो इलेक्शंस यहाँ पर होते थे, लेकिन हमेशा इलेक्शंस किसके द्वारा जीते जाते थे? सिर्फ एक पार्टी थी जानू पीएफ, इसी के द्वारा। मतलब इसके, हालाँकि इसके अपोजिशन में और पार्टी भी होती थी, लेकिन यही पार्टी हमेशा जीतती थी। जो प्रेसिडेंट थे Robert Mugabe, he was popular, ये काफी पॉपुलर थे Robert Mugabe, but also used many unfair practices in elections. इन्होंने बहुत सारे अनफेयर प्रैक्टिसेस के द्वारा इलेक्शंस में जीत हासिल की। किसने? रॉबर्ट मुगाबे ने। Over the years, his government changed the constitution several times to increase the power of the president and make him less accountable. देखो इस लाइन को ध्यान से सुनना और आपको समझ में आएगा कि यही पॉलिटिक्स बाजी होती है कि over the years his government, किसकी गवर्नमेंट? रॉबर्ट मुगाबे की गवर्नमेंट। तो जो इनकी सरकार थी वो टाइम टू टाइम कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करती रहती थी ताकि प्रेसिडेंट की पावर को क्या किया जा सके, इंक्रीज किया जा सके।
अब देखो, अगर प्रेसिडेंट की पावर इंक्रीज होगी और कानून में जब प्रेसिडेंट की पावर को ज़्यादा बना दिया जाएगा, ज़्यादा बढ़ा दिया जाएगा, तो उससे होगा क्या कि प्रेसिडेंट अब लोगों के सामने लेस अकाउंटेबल होगा, मतलब लेस आंसरेबल होगा। जैसे कि सपोज करो, मैं यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल बताती हूँ। ये है कानून, ठीक है, और कानून के अंडर में सब लोग आते हैं, चाहे वो कॉमन पीपल हो, प्राइम मिनिस्टर हो, प्रेसिडेंट हो, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हो, ठीक है। लेकिन जब कानून में ही सारी की सारी पावर प्रेसिडेंट के हाथ में दे दी जाएगी तो प्रेसिडेंट तो ये कहेगा ना कि मैं तो कानून को फॉलो कर रहा हूँ, कानून में मेरे लिए ये अधिकार लिखे हुए हैं, तो इसमें मेरी क्या गलती। वही बात हो गई यहाँ पर। तो इसीलिए ये लाइन लिखी हुई है कि मेक हिम लेस अकाउंटेबल, ठीक है, कि कानून में ऐसे you know चेंजेस ला दिए, ऐसे संविधान में चेंजेस ला दिए कि सारी की सारी जो पावर है वो प्रेसिडेंट के हाथ में ला दी गई, तो प्रेसिडेंट तो अब लेस अकाउंटेबल होगा ही। Opposition party workers were harassed and ZANU PF के अपोजिशन में जितनी पार्टीज होती थी उन वर्कर्स को, उनके सपोर्टर्स को ये पार्टी काफ़ी ज़्यादा हैरेस किया करती थी। बहुत सारे लोगों को इन्होंने एग्जीक्यूट भी किया था। एंड अपोजिशन पार्टी की कोई भी मीटिंग होती थी तो उसे डिसरप्ट कर दिया जाता था। पब्लिक प्रोटेस्ट एंड जो पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन होते थे गवर्नमेंट के खिलाफ, उसे इलीगल डिक्लेयर कर दिया। अब देखो, इन्होंने एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि रॉबर्ट मुगाबे जो है ये प्रेसिडेंट, अ, तो मतलब दूर की बात है, यहाँ पर डिक्टेटरशिप कर रहे थे। इन्होंने तो यहाँ पर डिक्टेटरशिप चला दी थी। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट के अगेंस्ट कोई भी अगर पब्लिक प्रोटेस्ट करता था, पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन करता था, तो उसके लिए इन्होंने इसे क्या कर दिया, इलीगल कर दिया, क्योंकि गवर्नमेंट नहीं चाहती थी कि इनके खिलाफ कोई आवाज़ उठाए। एंड इतना ही नहीं, एक ऐसा लॉ भी लाया गया ताकि प्रेसिडेंट को क्रिटिसाइज ना किया जा सके। एंड जो टेलीविज़न, रेडियो होते थे, इन पर किसका कंट्रोल था? गवर्नमेंट का कंट्रोल था। And gave only the ruling parties version, मतलब ये जो टेलीविज़न, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया थे, ये हमेशा जो रूलिंग पार्टी होती थी, that was ZANU PF party, हमेशा इसी के विजन, इसी के व्यू पॉइंट दिखाया करते थे, ना कि अपोजिशन पार्टी के, ताकि लोगों के माइंड पर ये इन्फ्लुएंस आए कि भाई रॉबर्ट मुगाबे से अच्छा प्रेसिडेंट तो कोई हो ही नहीं सकता। देयर वर इंडिपेंडेंट न्यूज़पेपर, हालांकि कुछ न्यूज़पेपर जो थे वो इंडिपेंडेंट थे, but government harassed those journalist who went against it. अगर कोई भी न्यूज़पेपर में गवर्नमेंट के अगेंस्ट लिखने की कोशिश भी करता था तो उस जर्नलिस्ट को बहुत ज़्यादा हैरेस किया जाता था।
The government ignored some court judgments that went against it. देखो अब गवर्नमेंट लोगों को इतना ज़्यादा अत्याचार करेगी तो कोर्ट क्या करेगा, जजमेंट पास करेगा गवर्नमेंट के खिलाफ। तो कोर्ट ने गवर्नमेंट के खिलाफ काफ़ी सारी जजमेंट पास की और कहा कि लोगों पर ये अत्याचार करना बंद करो वरना तुम लोगों को जेल में डाल देंगे। लेकिन गवर्नमेंट ऐसी थी, इन्होंने कोर्ट जजमेंट को ही इग्नोर करना शुरू कर दिया। इनफैक्ट इन्होंने जो जजेस थे कोर्ट के उनको भी प्रेशराइज करना शुरू कर दिया, उनको भी दबाना शुरू कर दिया। बट एट लास्ट हुआ क्या कि 2017 में रॉबर्ट मुगाबे से उनकी प्रेसिडेंसी छीन ली गई, इनसे ज़बरदस्ती रिटायरमेंट दिलवाई गई थी। The example of Zimbabwe shows that popular approval of the rulers is necessary in a democracy. देखो इस बात का क्या मतलब हुआ कि democracy में ना जो रूलर्स होते हैं उनको हर बार लोगों के अप्रूवल की ज़रूरत होती है। इस बात का क्या मतलब समझे कि डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो रूलर होगा उसको हर बार इलेक्शंस के थ्रू लोगों का अप्रूवल चाहिए जीतने के लिए। ठीक है, देखो रूलर्स को अगर अपना टाइम पीरियड बढ़ाना है, अपनी सरकार जितानी है, तो उसको बार-बार लोगों का अप्रूवल चाहिए होगा और लोगों का अप्रूवल मिलेगा वोट के द्वारा, तभी तो इलेक्शंस होते हैं टाइम टू टाइम और जनता जिसको चाहती है उसको जिता देती है। ठीक है, अब जिम्बाब्वे का एग्जाम्पल हमने जब पढ़ा तो उससे हमें इस चीज़ की इंपॉर्टेंस समझ में आती है कि रूलर्स को लोगों की राय, लोगों का अप्रूवल चाहिए होता है हर बार। क्यों? क्योंकि जो पॉपुलर गवर्नमेंट होती है वो भी अनडेमोक्रेटिक हो सकती है एंड पॉपुलर लीडर्स भी ऑटोक्रेटिक हो सकते हैं। अब इस लाइन का मतलब क्या हुआ? जैसे कि हमने पॉपुलर गवर्नमेंट कौन सी देखी, जानू पीएफ। अब ये जो गवर्नमेंट थी ये आज़ादी से पहले तो democracy का नारा लगा रही थी, लेकिन जैसे ही सत्ता इसके हाथ में आती है तो ये गवर्नमेंट अनडेमोक्रेटिक हो जाती है। ऐसे ही जो लीडर था रॉबर्ट मुगाबे, रॉबर्ट मुगाबे भी कहता था कि अहिंसा नहीं होनी चाहिए, सभी लोगों को अपने राइट मिलने चाहिए, लेकिन बाद में क्या होता है, यही ऑटोक्रेसी ले आता है। पहले तो ये लोग democracy का नारा लगाते थे, जैसे ही आज़ादी के बाद सत्ता इनके हाथ में आती है, सरकार इनकी जीत जाती है ना, ये ऑटोक्रेटिक हो जाते हैं। तो इसीलिए चाहे लीडर और चाहे गवर्नमेंट कितनी भी पॉपुलर हो, उसको हर बार जनता का अप्रूवल चाहिए दोबारा जीतने के लिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे यहाँ बीजेपी है, तो बीजेपी जो है कितनी पॉपुलर है, अब इसको नेक्स्ट टाइम जीतने के लिए ना इलेक्शंस लड़ना पड़ेगा, चुनाव लड़ना पड़ेगा, और अगर लोग चाहेंगे तभी ये जीतेगी, वरना नहीं जीतेगी, राइट। और ऐसा इसीलिए है क्योंकि पॉपुलर गवर्नमेंट भी अनडेमोक्रेटिक हो सकती है और जो पॉपुलर लीडर्स हैं वो भी ऑटोक्रेसी ला सकते हैं।
एंड ऑटोक्रेसी कैसे लाई जा सकती है? Popular government and popular leaders के द्वारा। जैसे कि अभी हमने जिम्बाब्वे के एग्जाम्पल में देखा कि जानू पीएफ के खिलाफ एंड प्रेसिडेंट के खिलाफ कोई भी बोलता था तो उसको या तो एग्जीक्यूट कर दिया जाता था या उस पार्टी को ही इलीगल बोल दिया जाता था। साथ ही साथ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर सरकार का अधिकार था, तो कहीं भी Democracy नहीं थी। सो, इसीलिए बार-बार इलेक्शंस के थ्रू रूलर्स को रूल करने के लिए लोगों के अप्रूवल की ज़रूरत होती है। If we wish to assess a democracy, it is important to look at the election. अब देखो यहाँ पर हमने जो ये पहला पॉइंट देखा कि लोगों के अप्रूवल की जरूरत होती है, but it is not sufficient, इतना ही सफिशिएंट नहीं है, बल्कि दूसरा पॉइंट ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी मायने रखता है कि इलेक्शंस पर भी नज़र होनी चाहिए Democracy में। जब अगर हम डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात करते हैं तो इलेक्शंस बिल्कुल फ्री एंड फेयर होने चाहिए। But it is equally important to look before and after the elections. Election से पहले, इलेक्शन के बाद क्या हुआ, ये सारी खबर लोगों के पास होनी चाहिए ताकि लोगों को भी पता चले कि इलेक्शंस में ना तो किसी तरीके का फ्रॉड हुआ है, ना ही कोई मैल प्रैक्टिसेस टेक्निक्स का यूज़ किया गया। इसके अलावा there should be a sufficient room for normal political activity including political opposition in the period before election. Election से पहले हर एक पॉलिटिकल अपोजिशन पार्टी का व्यू पॉइंट दिखाना चाहिए, ना कि सिर्फ और सिर्फ रूलिंग पार्टी का। This requires that the state should respect some basic right of the citizen. और स्टेट को हमेशा उसमें रहने वाले जो नागरिक है, जो सिटीजन्स है, उनके बेसिक राइट की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। They should be free to think, to have opinions, to express express these in public. अब जो नागरिक है, जो लोग है, जो सिटीजन्स हैं, उनके पास ये आज़ादी होनी चाहिए सोचने की, अपने ओपिनियन रखने की, और अगर उन लोगों को गवर्नमेंट का काम पसंद नहीं आ रहा तो उनके पास ये भी फ्रीडम होनी चाहिए कि वो पब्लिकली अपने आप को एक्सप्रेस कर सके, एसोसिएशंस बना सके गवर्नमेंट के खिलाफ, अपोजिशन पार्टी बना सके, प्रोटेस्ट कर सके गवर्नमेंट के against, take other political actions and किसी भी तरीके का पॉलिटिकल एक्शंस ले सके। ये सारे के सारे जो राइट्स हैं ना, ये लोगों के पास होने चाहिए और इन राइट्स की रिस्पेक्ट की जानी चाहिए स्टेट के द्वारा। Everyone should be equal in the eyes of law. कानून के सामने सब लोग इक्वल होने चाहिए, कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। And these rights must be protected by an independent law. I think यही लिखा हुआ है, judiciary, okay, that also means law. That means कि
जुडिशरी जो है वो इन लोगों के राइट्स को प्रिजर्व करे। अगर लोगों के अपने ओपिनियन है, लोगों के अगर अपने कोई राय है, कोई प्रतिक्रिया रखना चाहते हैं पब्लिकली, गवर्नमेंट के अगेंस्ट किसी भी तरीके का प्रोटेस्ट करना चाहते हैं, तो ये जो लोगों के राइट्स हैं ना, ये इनसे छीनने नहीं चाहिए। अगर ये राइट्स इनसे छिन गए तो गवर्नमेंट क्या हो जाएगी, गवर्नमेंट अनडेमोक्रेटिक हो जाएगी और लीडर ऑटोक्रेट, ऑटोक्रेसी करने लगेगा, ठीक है। Whose orders are obeyed by everyone. तो जुडिशरी में जितने भी लॉ, रूल्स, रेगुलेशंस बने हुए हैं, इन नियमों का लोगों को पालन करना चाहिए एंड इसके बदले जुडिशरी को भी लोगों के बेसिक राइट्स को प्रिजर्व रखना चाहिए। इसके बारे में हम चैप्टर 5 में डिटेल में जानेंगे। Similarly, there are some conditions that apply to the way a government is run after the elections. अगर गवर्नमेंट जीत जाती है, कोई पार्टी अगर बन गई और उस पार्टी की अब यू नो रूलिंग पार्टी की अब गवर्नमेंट बन गई, तो इलेक्शन जीतने के बाद उस पार्टी के पास कुछ कंडीशंस होती हैं। कंडीशंस क्या होती हैं? A democratic government cannot do whatever it likes simply because it has won an election. अगर कोई पार्टी इलेक्शन में जीत गई, अब उसकी सरकार बन गई, तो वो सरकार क्या हो गई? डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हो गई। तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट अगर है तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो अपनी मन मर्जी से कुछ भी कर सके, उसके ऊपर भी कुछ कंडीशंस लागू होती हैं। It has to respect some basic rules, मतलब डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को भी कुछ बेसिक रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं। इनफैक्ट जो लोगों के बेसिक राइट हैं उनको, उनका भी रिस्पेक्ट, उनका भी आदर सम्मान करना पड़ता है। In particular it has to respect some guarantees given to the minorities. अगर माइनॉरिटीज़ को किसी भी तरीके की गारंटी दी गई है, किसी भी तरीके के सब यू नो स्पेशल अधिकार दिए गए हैं, तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को उन गारंटीज़ को पूरा करना चाहिए। Every major decision has to go through a series of consultation and every office bearer has certain rights and responsibilities assigned by the Constitution and the law. That means कि जो भी मेजर डिसीजन लिए जाते हैं ना, ये मेजर डिसीजंस ना, जो भी ये मेजर डिसीजन लिए जाते हैं, ये मेजर डिसीजन काफ़ी कंसल्टेशन के बाद लिए जाते हैं, मतलब काफ़ी विचार विमर्श किया जाता है इन चीज़ों पर। एंड हर एक ऑफिसर के पास जो भी राइट्स होते हैं, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, वो सभी राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ किसके द्वारा निर्धारित की जाती हैं? कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा। Each of these is accountable not only to the people but also to the independent officials. That means जो गवर्नमेंट है वो लोगों के लिए तो आंसरेबल है ही है, इसी के साथ साथ इंडिपेंडेंट ऑफिशियल्स को भी ये अकाउंटेबिलिटी रखती है, मतलब इसको जवाबदेही देनी पड़ती है लोगों को। देखो जैसे कि अब डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है हमारे यहाँ पर, तो हम जब चाहे हम सरकार से जवाब मांग सकते हैं, तो सरकार हमें जवाब देगी क्योंकि सरकार हमारी तरफ क्या है, अकाउंटेबल है। तो वही बात यहाँ लिखी हुई है। हालाँकि इसके बारे में हम चैप्टर 4 में काफ़ी डिटेल में जानेंगे।
Both these aspect give us the fourth and final feature of the democracy. तो आज जो हमने ये जिम्बाब्वे का एग्जाम्पल पढ़ा, इससे हमें fourth and final feature democracy का समझ में आता है। A democratic government rules within limits set by constitutional law and citizens right. जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है ना, उसको दायरे में रहकर काम करना पड़ता है। वो दायरे कौन निर्धारित करते हैं? Constitutional law and citizens rights. That means कि कॉन्स्टिट्यूशन ने जो दायरे बना रखे हैं, जो लिमिटेशंस बना रखे हैं, उस लिमिट में रहकर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को काम करना पड़ता है। ये अपनी मनमर्जियां नहीं कर सकती। एंड डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को लोगों के राइट्स की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। ठीक है, तो हमारा जो ये फोर्थ पॉइंट है ये हमारा क्लियर होता है। यहाँ पर एक ये यहाँ पर एक समरी definition दी गई है, इसको भी एक बार कर लेते हैं। तो अभी तक जितना हमने पढ़ा है ना, वो सारा का सारा आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा। अब हम यहाँ पर ना जितना हमने पढ़ा है उसकी समरी करेंगे। तो ये जो definition है ये हमने कर ली थी कि डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो रूलर्स होते हैं ना, वो लोगों के द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं। तो हम लोगों ने जब ये definition, सिर्फ definition ही पढ़ी थी, तब तो हमने ये पढ़ा था कि ये definition इनएडिक्वेट है जब तक हम इसके कीवर्ड्स को अच्छे से ना समझ लें। तो अब हमने सारे इसके कीवर्ड, सारे इसके टर्म अच्छे से समझ लिए, तो I hope आपको अब ये definition एडिक्वेट लग रही होगी। Through a series of example we worked out four features. हमने एग्जाम्पल्स के थ्रू चार फीचर्स पढ़े थे और ये जो चारों फीचर हैं ये डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में अप्लाई होते हैं। Accordingly democracy is a form of government in which, कि डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कौन सी होती है जिसमें जो रूलर्स होते हैं ना, rulers are elected by the people, take all major decision. कि जो रूलर्स होते हैं, यहाँ पर ये आप देख रहे हो, ये जो definition है इसको साथ में रखो, अपनी ना बुक हमेशा ओपन करके रखा करो जब पढ़ो। तो ये देखो, ये जो, जो यहाँ पर रूलर्स की बात हुई है ना, इसी के बारे में कहा गया है कि ये जो रूलर्स हैं ये लोगों द्वारा इलेक्टेड होने चाहिए। एंड नॉट ओनली दिस, इन्हीं रूलर्स के पास फाइनल डिसीजन लेने की पावर होनी चाहिए। तो मेजर डिसीजन लेने की पावर किन के पास होनी चाहिए? रूलर्स के पास। और याद हो तो आपको हमने इसका पाकिस्तान का एग्जाम्पल पढ़ा था, जिसमें हमने ये जाना था कि जनरल परवेज मुशर्रफ एंड जो आर्मी थी, मिलिट्री थी, उन्हीं के पास फाइनल डिसीजन लेने की पावर थी। लेकिन general Pervez Musharraf and army ये लोगों ने नहीं नियुक्त किए थे। समझ में आई बात यहाँ पर? तो हमारा जो फर्स्ट फीचर है वो क्लियर होता है कि जो रूलर्स हैं वो लोगों द्वारा इलेक्टेड होने चाहिए और जिन रूलर्स को लोगों ने इलेक्ट किया है उन्हीं के पास मेजर डिसीजन लेने की फाइनल पावर होनी चाहिए।
लेकिन पाकिस्तान के एग्जाम्पल में हमने क्या देखा था कि फाइनल डिसीजन लेने की पावर उन लोगों के हाथ में नहीं थी जिनको लोग नियुक्त करते थे, तो इसीलिए वहां पर जो democracy है वो फेल होती है, राइट। फिर हमने दूसरा एग्जाम्पल पढ़ा, Election offer a choice and fair opportunity to the people to change the current rulers. तो इलेक्शंस ना लोगों को एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है कि इलेक्शंस के द्वारा लोग नए रूलर्स को चूज कर सकें। जैसे कि सपोज करो जो करंट रूलिंग पार्टी है, अगर लोगों को ये पार्टी नहीं अच्छी लग रही और ये जो करंट गवर्नमेंट पार्टी है ये लोगों के लिए ढंग से काम नहीं कर रही, इनके हित के लिए काम नहीं कर रही, तो नेक्स्ट टाइम जब इलेक्शन आएगा लोग इस पार्टी को हटाकर दूसरी पार्टी ला सकते हैं, तो दूसरी पार्टी को जिता सकते हैं। तो ये जो मौका है लोगों के पास ये आता है इलेक्शन से। लेकिन हमने चाइना एंड मैक्सिको में क्या देखा कि चाइना में तो एक ही पार्टी थी, तो लोगों के पास तो चॉइस थी ही नहीं, तो जब भी कोई कैंडिडेट जीतना था इसी पार्टी से जीतना था, दैट वाज कम्युनिस्ट पार्टी। दूसरा मैक्सिको का हमने क्या पढ़ा था कि वहां पर हमेशा एक ही पार्टी जीतती आई थी, राइट। तो इसीलिए लोगों के पास वहां पर भी चॉइस नहीं थी, क्योंकि अपोजिशन पार्टी को अगर लोग जिताना भी चाहते थे तो वो जीत नहीं पाती थी, राइट, क्योंकि रूलिंग पार्टी बहुत ही फ्रॉड किया करती थी, मैल प्रैक्टिसेस किया करती थी। This choice and opportunities is available to all people on an equal basis. अब इलेक्शंस में ये अपॉर्चुनिटी और चॉइस सभी लोगों के पास होनी चाहिए। डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में किसी भी तरीके का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। लेकिन हमने जब सऊदी अरेबिया की बात की कि सऊदी अरेबिया में विमेन को अंटिल 2015 तक वोट देने का अधिकार नहीं था, तो वो भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट नहीं कहलाती है। फिर हमने क्या देखा, हमने एस्टोनिया में देखा कि जो अल्पसंख्यक थे, माइनॉरिटी पीपल थे, उनके पास वोट देने का अधिकार नहीं था और उनको वोटिंग rights के लिए बहुत ज़्यादा जद्दोजहद करनी पड़ती थी, तो वहाँ पर भी इक्वल बेसिस पर राइट नहीं थे, तो वहाँ पर भी ये जो फीचर है वो फेल होता है, राइट राइट? इसके अलावा फिर हमने फिजी का एग्जाम्पल पढ़ा था, फिजी कंट्री का, तो इन तीनों जगहों पर भी हमने क्या देखा था कि जो ये फीचर है, थर्ड फीचर, वो फेल होता है। क्यों? क्योंकि हमने democracy का थर्ड फीचर ये देखा था कि सभी लोगों के पास राइट होने चाहिए, इक्वल राइट होने चाहिए, विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन सब लोग वोट दे सकें, किसी भी तरीके का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है the exercise of this choice leads to a government limited by basic rules of the constitution and citizens right. And यही फोर्थ फीचर हमने जिम्बाब्वे में देखा था, जिसमें हमने क्या पढ़ा कि जो गवर्नमेंट है वो लिमिटेशन में काम करती है, साथ ही साथ बेसिक रूल्स को फॉलो करती है
और ये रूल्स, ये लिमिटेशंस किसके द्वारा बनाए जाते हैं? कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा। और कॉन्स्टिट्यूशन में सिटीजन्स के राइट को भी ध्यान में रखा जाता है। ठीक है, तो आज का जो हमारा ये पॉइंट था ये क्लियर होता है। अब जो नेक्स्ट पार्ट है वो हम Next video में करेंगे। This side Priyanka Gaur, I wish you all the best, keep learning. आप मेरे साथ टेलीग्राम, Instagram पर जुड़ना बिल्कुल मत भूलना। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड आपकी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। तो ये जो पार्ट है ना Why Democracy, ये हम Next video में करेंगे। Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel Learning With Pace. तो हमारा जो टॉपिक है आज का, that is Why Democracy. Ninth class की ये Civics है, फर्स्ट चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर का ये आई थिंक फिफ्थ पार्ट है। तो चलिए अपना चैप्टर शुरू करते हैं। तो अभी हम पढ़ेंगे Why Democracy, that means कि democracy है तो क्यों है, क्यों इसकी ज़रूरत है, या democracy एक बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है या नहीं है, इस चीज़ के बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। An argument broke out in Madam Lyngdoh's class. Madam Lyngdoh की क्लास में अभी कुछ आर्ग्यूमेंट होने लगती है, क्योंकि यहाँ पर टीचर ने प्रीवियस सेक्शन में ये तो बता दिया कि what is democracy, लेकिन यहाँ पर टीचर बच्चों से पूछती है कि क्या democracy ही एक सबसे बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। तो अब इसके बारे में बच्चों के बीच में आर्ग्यूमेंट्स और डिबेट होने लगते हैं। तो सबसे पहले योलांडा का क्या कहना है? उसका कहना है कि हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं, right, and all over the world सभी लोग चाहते हैं कि डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हो। इनफैक्ट जो कंट्रीज नॉन डेमोक्रेटिक हैं वो भी आज के टाइम पर डेमोक्रेटिक हो रही हैं। और इसके अलावा all the great people have said nice things about democracy, that means कि सभी फेमस लोगों ने democracy के बारे में अच्छी बातें बोली हैं। तो ये चीज़ तो बिल्कुल ऑब्वियस है कि democracy बेस्ट है, तो इसके बारे में हमें डिबेट क्या करना। अब यहाँ पर तांगकिनी का क्या कहना है, वो कहती हैं कि लिंगडो मैम ने ये कहा है कि हमें कोई भी चीज़ ऐसे ही एक्सेप्ट नहीं करनी जस्ट बिकॉज वो किसी फेमस आदमी ने कही है। ऐसा भी तो हो सकता है कि सभी लोग जो उस फेमस आदमी की बात को फॉलो कर रहे हैं वो रॉन्ग पाथ पर हों, तो ये भी तो हो सकता है कि सभी लोग रॉन्ग पाथ पर जा रहे हों। इतने में जेनी का कहना है yes it is a wrong path, कि हाँ तुम सही कह रही हो, ये एक रॉन्ग पाथ है। What has democracy brought to our country? हम डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं लेकिन democracy ने हमारी कंट्री को क्या दिया है? इट्स बीन सेवन डिकेड्स, मतलब आधी सदी बीत गई है कि हम डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं, बट हमारे देश में आज भी पॉवर्टी है।
अब इस बात पर रिबियांग का क्या कहना है? But what has democracy got to do with it? Do we have poverty just because we are democratic और do we have poverty despite being a democracy? तो रिबियांग का कहना यहाँ पर यह है कि गरीबी का और लोकतांत्रिक देश का, मतलब democracy का एंड पॉवर्टी का एक दूसरे से क्या लेना देना है? क्या हम गरीब इसलिए हैं कि हमारा देश डेमोक्रेटिक है या democracy की वजह से हमारे देश में गरीबी है? तो यहाँ पर रिबियांग इस तरीके का क्वेश्चन पूछता है। अब आगे देखते हैं कि ये डिस्कशन कैसे चलती है। अब जेनी कहती है whatever, how does it make a difference, कि चाहे कुछ भी हो इससे फर्क क्या पड़ता है। The point is that this can not be the best form of government. मेरा पॉइंट सिर्फ इतना है कि democracy ही बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं है, बिकॉज democracy से देश में कियोस है, इंस्टेबिलिटी है, करप्शन है, हाइपोक्रेसी है, और जो पॉलिटिशियंस है वो एक दूसरे के साथ लड़ते रहते हैं। Who cares for the country, देश के लिए कौन चिंता कर रहा है? कोई भी नहीं। अब इस बात पर पोइमोन का कहना है कि फिर इसके अलावा क्या होना चाहिए? क्या हम वापस से ब्रिटिश रूल में चले जाएं या फिर हम किसी बाहर के रूलर या किसी बाहर के किंग को बुलाकर अपने देश में रूल करवाएं? अब रोज़ का कहना है मैं ये नहीं जानती, बट हमारे देश को एक स्ट्रॉन्ग लीडर की ज़रूरत है, एक ऐसा लीडर जो इलेक्शन एंड पार्लियामेंट के बारे में बिल्कुल भी बॉदर ना हो, बिल्कुल परेशान ना हो, एंड जो पावर है वो सारी एक ही लीडर के हाथ में होनी चाहिए। अगर एक लीडर के हाथ में पावर होगी, he should be able to do whatever is needed in country's interest. That means अगर एक लीडर के हाथ में पावर होगी सारी की सारी, तो वो देश के बेनिफिट के लिए काम करेगा एंड वो अकेला ही देश से, अ, करप्शन भी रिमूव कर सकता है, इसके अलावा पॉवर्टी भी रिमूव कर सकता है। अब इतने में समवन शाउटेड कि दिस इज कॉल्ड डिक्टेटरशिप, कि अगर सारी की सारी पावर एक लीडर के हाथ में आ जाएगी तो ये तो डिक्टेटरशिप हुई ना। अब होई का कहना है what if person starts using all these powers for himself and his family and what if he is corrupt himself. तो होई ये कहता है कि अगर एक लीडर के हाथ में सारी पावर हो जाएगी तो वो अपनी पावर का मिसयूज करने लगेगा अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, और क्या पता वो खुद भी करप्ट हो। अब रोज कहती है I am speaking only of honest, sincere and strong leader, कि मैं यहाँ पर ऐसे लीडर की बात कर रही हूँ जो ऑनेस्ट हो, सिंसियर हो एंड स्ट्रॉन्ग हो। अब होई का कहना है कि ये बिल्कुल भी फेयर नहीं है, बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि तुम यहाँ पर रियल democracy को एन आइडियल डिक्टेटरशिप के साथ कंपेयर कर रही हो। We should compare an ideal with ideal and real with real. Go and check the record of dictators in real life, कि जितने भी डिक्टेटर्स रहे हैं ना, उनका एक बार रिकॉर्ड जाकर देखो कि उन्होंने रियलिटी में कितना कुछ किया है। वो सभी के सभी करप्ट थे, सेल्फिश थे, ब्रूटल थे, बहुत लोगों को मरवाया है।
एंड बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमें पता ही नहीं है। एंड डिक्टेटरशिप के बारे में सबसे वर्स्ट चीज़ ये है, you can not even get rid of them, कि तुम उन्हें कभी भी सत्ता से नहीं हटा सकते, कभी भी पावर से नहीं हटा सकते। ठीक है, अभी नेक्स्ट पेज पे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। मैडम लिंगडो बच्चों के इस डिस्कशन को बड़े ही ध्यान से सुन रही थी और वो बच्चों के डिस्कशन में इंटरवीन करके कहती हैं कि मुझे बड़ी खुशी हुई कि तुम सब लोग पैशनेट तरीके से आर्ग्यूमेंट कर रहे थे। मुझे नहीं पता कि कौन सही है कौन गलत है, this is for you to settle, ये तुम लोग ही सेटल करोगे। बट मुझे ये ज़रूर समझ में आया कि आप सब लोगों ने अपना दिल खोलकर बातें की हैं। लेकिन अगर एक बात बताओ, अगर आपने जो बोला है उसके बीच में आपको कोई स्टॉप करता, आपको कोई रोकता अपनी बात कहने को, तो आपको बुरा लगता, या फिर आपको अपनी बात कहने पर कोई पनिश करता तो भी आपको बुरा लगता। Would you be able to do that in a country that is not democratic? क्या आप ये सब कर पाते जहाँ पर जिस देश में डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं है? So is that a good argument for democracy? तो democracy का ये जो पक्ष है, क्या इसके लिए आर्ग्यूमेंट करना अब सही है? तो अब देखो, यहाँ पर तो वैसे अभी तक आर्ग्यूमेंट क्लासरूम में हो रही थी, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, लेकिन बच्चे फिर कहते हैं कि लाइन टू लाइन हर कुछ पढ़ाओ, तो इसलिए मैंने वो आर्ग्यूमेंट जो क्लास में क्लासरूम में हुई वो इसलिए पढ़ा दी। अब यहाँ से मेन इंपॉर्टेंट जो है टॉपिक शुरू होता है, arguments against democracy. This conversation has most of the argument that we routinely hear against democracy. इस लाइन का मतलब है कि democracy के अगेंस्ट ऐसे बहुत सारे आर्ग्यूमेंट हुए हैं, तो अभी उन सभी आर्ग्यूमेंट की बात करते हैं। सबसे पहले जो फर्स्ट नंबर पे है, that is leaders keep changing in democracy, this leads to instability. कि democracy में क्या होता है, जो लीडर्स है ना वो चेंज होते रहते हैं, चाहे हम सीएम की पोस्ट की बात करें, प्रेसिडेंसी की बात करें या फिर प्राइम मिनिस्टर की बात करें, तो जो लीडर्स हैं ना वो चेंज होते रहते हैं और इस चेंज की वजह से क्या होता है, देश में इंस्टेबिलिटी रहती है। इसके अलावा दूसरा पॉइंट ये है, दूसरा आर्ग्यूमेंट ये है कि democracy is all about political competition, कि कौन जीतेगा, कौन सी पार्टी जीतेगी, and it is all about power play, कि democracy जो है ये सत्ता का खेल है, पावर का खेल है, ठीक है, कि जो पार्टी जीतेगी उसके पास पावर होगी। And there is no scope for morality, और मोरालिटी मतलब नैतिकता नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं है, क्योंकि लोग जो हैं, जो पार्टीज you know elections में खड़ी होती हैं, वो जीतने के लिए किसी भी हद तक चली जाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, so many people have to be consulted in a democracy that it leads to delay. कि democracy में हर चीज़ के लिए कोई भी रूल्स, रेगुलेशन, लॉज वगैरह कुछ भी बनाना हो, हर चीज़ के लिए आ, क्या होता है कि बहुत सारे लोगों से कंसल्ट करना पड़ता है। जैसे कि लोकसभा में बिल पास होगा, फिर राज्यसभा में होगा, फिर उस पर प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, इन सब के जो साइन होते हैं, राइट। सो इस तरीके से बहुत सारे
यू नो स्टेप से होकर हर चीज़ गुजरती है, जिससे क्या होता है कि डिलेज बहुत होते हैं, हर चीज़ में देरी बहुत होती है, डिसीजन एकदम से नहीं आता। थर्ड पॉइंट ये है। अब फोर्थ पॉइंट है कि जो elected leaders होते हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, उनको लोगों के, जो आम जनता है, उनके बेस्ट इंटरेस्ट के बारे में ही नहीं पता। बेस्ट इंटरेस्ट का मतलब क्या है कि उनकी डिज़ायर्स या उनकी बेसिक नीड्स। तो जो elected leaders होते हैं ना, उनको ऑर्डिनरी पीपल के बेस्ट इंटरेस्ट का ही पता नहीं होता, जिसकी वजह से बैड डिसीजंस लिए जाते हैं। सो that means कि जो democracy में रिप्रेजेंटेटिव्स इलेक्टेड होते हैं ना, जो लोगों के द्वारा चुने होते हैं, उन्हें यही नहीं पता कि जो आम जनता है जिनके लिए वो खड़े हैं, उस आम जनता को चाहिए क्या, उनकी बेसिक नीड क्या है। नेक्स्ट पॉइंट है democracy leads to corruption. Democracy में क्या है कि करप्शन होता है, और करप्शन सबसे ज़्यादा कब देखा जाता है? जब, जब इलेक्टोरल Competition होता है, जब इलेक्शंस आसपास होते हैं। और आपको पता है ना कि अब आप चाहे न्यूज़ में उठाकर देख लो, इलेक्शंस के आसपास लोग एक दूसरे को मारने लग जाते हैं, वॉयलेशन होता है, तो बहुत बुरा हाल देखा जाता है। इसके अलावा करप्शन देखी जाती है, घूस देकर लोग जीत जाते हैं, राइट। फिर नेक्स्ट है ordinary people do not know what is good for them, they should not decide anything. कि ऑर्डिनरी पीपल मतलब जो हम आम जनता है ना, उनको तो पता ही नहीं उनके लिए सही क्या है गलत क्या है, right. So they should not decide anything. यहाँ पर जो ये पॉइंट दिए, जो आर्ग्यूमेंट्स दिए, वो आपको पता होनी चाहिए। पहला आर्ग्यूमेंट है इंस्टेबिलिटी, दूसरा है there is no scope for morality, तीसरा है कि जितने भी डिसीजंस लिए जाते हैं democracy में, हर डिसीजन में काफ़ी डिले होता है। फोर्थ वन इज कि जो elected leaders हैं उनको लोगों की बेसिक नीड, लोगों के डिजायर्स के बारे में पता ही नहीं है। सो क्या होता है, इससे बैड डिसीजंस लिए जाते हैं। एंड नेक्स्ट पॉइंट जो फिफ्थ है, आई थिंक ये फिफ्थ पॉइंट ही है, राइट। अब ये फिफ्थ पॉइंट में आपको ये लिखना है कि democracy में करप्शन देखा जाता है, क्योंकि after all democracy is all about power play, और ये जो करप्शन है ये ज़्यादातर इलेक्टोरल Competition में देखा जाता है, ठीक है। इसके बाद में है कि जो ऑर्डिनरी पीपल है उनको यही नहीं पता उनके लिए सही क्या है गलत क्या है, लोग खुद डिसाइड नहीं कर सकते, राइट। तो ये भी एक कहीं ना कहीं जो है democracy का एक ड्रॉबैक है, क्योंकि हम आम जनता ही होती हैं जो अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनती हैं, लेकिन हमें ही नहीं पता कि किसको चुने, कौन सही है कौन बेस्ट है, right. So they should not decide anything. So ये कुछ ड्रॉबैक यहाँ पर बताए हुए हैं। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि are there some other argument against democracy that you can think of, कि क्या democracy के अगेंस्ट आपके मन में कोई और आर्ग्यूमेंट है, किसी और तरीके का कोई रीज़न है, तो यहाँ पर आपको बताना है वो। इसके अलावा ये पूछा है कि जो ये सिक्स आर्ग्यूमेंट देखे, सिक्स रीजंस देखे अगेंस्ट democracy, क्या आप इनसे अग्री करते हो? एंड
इनमें से अगर अग्री करते हो तो किससे अग्री करते हो, ठीक है। यहाँ पर तो कुछ क्वेश्चंस हैं, यहाँ पर देखो clearly democracy is not a magical solution for all the problems, कि हम ये तो समझ सकते हैं कि democracy जो है ये एक मैजिकल सॉल्यूशन नहीं है सारी प्रॉब्लम्स का। ऐसा नहीं है कि democracy एक मैजिकल वैंड है, एक जादू की छड़ी है जिसको घुमाया और सारी की सारी प्रॉब्लम ठीक हो गई। सो दैट मीन्स कि democracy से सारी प्रॉब्लम्स तो नहीं ठीक हो सकती, सारे सॉल्यूशंस तो नहीं हो सकते। जैसे कि हमारे देश में जो गरीबी है वो अभी तक एंड नहीं हुई है democracy की वजह से, और ना ही ऑल ओवर द वर्ल्ड कहीं पर भी democracy की वजह से पॉवर्टी एंड हुई है। Democracy as a form of government that only ensures people to take their own decision. So that means कि democracy का मतलब ये है कि लोग अपने डिसीजन ना खुद लें, ये चीज़ को इंश्योर करता है democracy. And this does not guarantee that their decision will be good. But इसका मतलब ये नहीं है कि लोगों ने डिसीजन लिया तो उनके डिसीजन बिल्कुल सही होंगे, ये भी गारंटी नहीं है। पीपल कैन मेक मिस्टेक। अब ऑब्वियसली बात है, हम इंसान हैं, हमसे गलतियां होती हैं तो लोगों से तो गलतियां होंगी ही। Involving the people in these decision does lead to delays in decision making. अब हम जिनको चुनते हैं, अब यहाँ पर देखो ये जो गलतियों की बात हो रही है ना, यहाँ पर उस इलेक्शन की बात हो रही है। जैसे कि सपोज करो आप एक पार्टी जिता देते हो, अब वो पार्टी आप लोगों के लिए काम नहीं करेगी अच्छे से, जैसे कि वो देश की भलाई के लिए काम नहीं करेगी, तो जिस जिसको आपने जिताया है वहाँ पर आपका डिसीजन गलत हो गया ना, राइट। तो आपके डिसीजन की वजह से क्या होता है कि डिसीजन मेकिंग में भी डिलेज होते हैं। It is also true that democracy leads to frequent changes in leadership. और democracy में क्या होता है कि लीडर्स चेंज होते रहते हैं, क्योंकि हर एक का टाइम पीरियड है, हर एक का अपना टेन्योर है, फिर इलेक्शन होते हैं। फिर अगर सपोज करो यहाँ पर दो पार्टी हैं, ठीक है, चलो तीन पार्टी लगा लेते हैं, हमें अगर ये और हमने इस पार्टी को एक बार जिता दिया और नेक्स्ट टाइम हमें इस पार्टी का काम पसंद नहीं आया तो दूसरे इलेक्शन में हम इसको जिता देंगे, हमें इसका पसंद नहीं आया तो इसको जिता देंगे हम लोग। तो ये जो पावर है, ये जो डिसीजन की पावर है ना, ये हमारे हाथ में है। बट पीपल मेक मिस्टेक, हमसे ज़रूरी नहीं है कि हर टाइम सही डिसीजन लिया जाएगा, हम गलत डिसीजन भी ले सकते हैं, right. Sometimes this, this can set back big decision and affect the government efficiency. अब अगर सपोज करो कि हमने गलत लीडर्स को चुना, गलत पार्टी चुनी, तो उससे क्या होगा, उससे सारे देश के लिए गलत डिसीजन लिए जाएंगे, क्योंकि उन लीडर्स को यही नहीं पता होगा कि आम जनता क्या चाहती है, राइट। तो इससे होगा क्या, इससे गवर्नमेंट की एफिशिएंसी एंड रिलायबिलिटी पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। These arguments show that democracy of the kind we see may not be the ideal form of government. अब हमें इन आर्ग्यूमेंट से ये तो समझ में आ गया, आर्ग्यूमेंट मतलब ये जितने भी हमने यहाँ पर रीजन देखे, आर्ग्यूमेंट देखे, तर्क वितर्क देखे, इनसे हमें ये तो समझ में आ गया कि सिर्फ democracy ही एक आइडियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं है।
But this is not a question we face in real life. लेकिन रियल लाइफ में हम इस क्वेश्चन को फेस नहीं कर रहे। रियल लाइफ में जो क्वेश्चन है वो ये है, इज Democracy, यहाँ पर मैं हाईलाइट कर देती हूँ इस क्वेश्चन को, is democracy better than any form of government that are there for us to choose from? That means real question हम ये फेस करते हैं कि क्या democracy other form of government से बेस्ट है? मतलब जितने भी टाइप ऑफ गवर्नमेंट होती हैं, चाहे वो ऑटोक्रेसी हो या फिर वो, अ, यू नो मोनार्की हो, Democracy हो, डिक्टेटरशिप हो, कम्युनिस्ट पार्टी की, अ, यू नो, अ, गवर्नमेंट हो, तो इन सभी गवर्नमेंट में से जो भी जितने भी ये गवर्नमेंट के प्रकार हैं, जितने भी फॉर्म हैं, इन सभी फॉर्म में से Democracy क्या सब में से बेटर है? ये क्वेश्चन जो है वो रियल क्वेश्चन है जो हम फेस करते हैं। अब इसके बाद जो ये पॉइंट है आगे वाला Arguments for Democracy, ये हम Next video में करेंगे। टिल देन जितना मैंने कराया आप उसको अच्छे से करिए। इसके अलावा आप मेरे साथ टेलीग्राम, Instagram पर जुड़ सकते हैं। आपको Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फर्स्ट कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी Instagram का यूजर नेम देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं Next video में। This side Priyanka Gaur, I wish you all the best, keep learning. Thank you so much for watching this video. Thank you. Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel Learning With Pace. आज का जो हमारा टॉपिक है that is Arguments for Democracy. ये नाइन्थ क्लास की Civics है, chapter number 1, What is Democracy, Why Democracy. और इस चैप्टर का ये आज हमारा सिक्स्थ पार्ट है जिसमें हम Arguments for Democracy करेंगे। मतलब इसमें हम ये जानेंगे कि Democracy सबसे अच्छी क्यों है, Democracy क्यों होनी चाहिए, Why Democracy is best. So democracy के पक्ष के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। इससे पहले अगर आपको याद हो तो हमने Arguments against Democracy पढ़ा था जिसमें हमने Democracy के अगेंस्ट में बात की थी, लेकिन आज हम Democracy के सपोर्ट में बात करेंगे, ठीक है। China's famine of 1958 to 1961 was the worst recorded famine in the world history. देखो चाइना में ना फेमीन आया था। फेमीन का मतलब समझो, फेमीन का मतलब होता है भूखमरी, मतलब फूड स्केयरसिटी हो जाना, मतलब खाने पीने की कमी हो जाना। सो चाइना में फेमीन कब आया? 1958 से 1961 के टाइम पीरियड में, लगभग 3 साल ये फेमीन रहा था। एंड ये वर्ल्ड हिस्ट्री का सबसे वर्स्ट रिकॉर्डेड फेमीन है क्योंकि इसमें करोड़ों की संख्या में लोग मारे गए थे चाइना में। So nearly 3 crore people died in this famine. तो इस फेमीन में चाइना में लगभग 3 करोड़ लोग मारे गए थे।
अगर हम इस 1958 एंड 1961 के टाइम पीरियड को इंडिया के टाइम पीरियड से कंपेयर करने, करें ना, तो इंडिया की इकोनॉमिक कंडीशन इतनी अच्छी नहीं थी चाइना से, फिर भी चाइना में इतना बुरा फेमिन आया। इसके पीछे बहुत सारे रीज़न थे, जिसमें से एक रीज़न था गवर्नमेंट पॉलिसीज़, ठीक है। Yet India did not have a famine of the kind China had. तो यहाँ पर बात की गई है कि इंडिया का जो इकोनॉमिक कंडीशन है ना, वो चाइना से बेटर नहीं था, फिर भी इंडिया में इतना बुरा फेमिन नहीं आया जितना चाइना में आया, क्योंकि चाइना में 3 करोड़ लोग मर गए थे फेमिन की वजह से। अब एक चीज़ ध्यान रखना बच्चों, यहाँ पर ना इकोनॉमिक कंडीशन से कंपेयर क्यों किया है, क्योंकि फेमिन आने का जो मेन रीज़न है वो इकोनॉमिक कंडीशन है। फिर इसके अलावा बहुत सारे रीज़न हो जाते हैं, जैसे कि देखो महंगाई बढ़ जाए तो फेमिन आ जाता है, वॉर हो जाती है, वॉर में अच्छा खासा पैसा लगता है तो फेमिन आ जाता है, क्रॉप फेलियर होने की वजह से मतलब फसलें ख़राब होने की वजह से फेमिन आता है। इसके अलावा एक जो मेजर रीज़न है वो है गवर्नमेंट पॉलिसीज़, कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ कैसी हैं, कितनी अच्छी हैं। अगर गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ ख़राब हैं, राइट राइट, तो इससे क्या होता है कि फेमिन आ जाता है। तो वो रीज़न हम यहाँ पर पढ़ेंगे गवर्नमेंट पॉलिसीज़ का। चाइना में ये जो फेमिन आया था इसके पीछे रीज़न बहुत सारे थे, पर एक रीज़न इकोनॉमिस्ट ने दिया था। सो इकोनॉमिस्ट ने क्या रीज़न दिया? They think that this was the result of different government policies in the two countries. अब देखो इकोनॉमिस्ट ने ये बोला कि चाइना एंड इंडिया इन दोनों ही कंट्री में ना गवर्नमेंट पॉलिसीज़ का बहुत डिफरेंस है, और इस डिफरेंस के होने की वजह से चाइना में क्या आया, फेमिन आया। ये बात क्यों कही? देखो अगर हम इंडिया एंड चाइना को कंपेयर करें तो उस टाइम पर जो इंडिया है, इंडिया की इकोनॉमिक कंडीशन इतनी ज़्यादा नहीं थी जितनी ज़्यादा चाइना की थी, ठीक है, लेकिन फिर भी चाइना में इतना बुरा फेमिन आया। तो इसके लिए जो इकोनॉमिस्ट हैं उन्होंने कहा कि रीज़न ये था कि दोनों ही कंट्रीज़ के ना जो गवर्नमेंट पॉलिसीज़ हैं उनमें डिफरेंस है, एंड गवर्नमेंट पॉलिसीज़ होने की वजह से चाइना में फेमिन आया। देखो चाइना में क्या है ना, चाइना एक कम्युनिस्ट स्टेट है, वेयर एज इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, यहाँ पर ना गवर्नमेंट पॉलिसीज का बहुत बड़ा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। The existence of democracy in India made the Indian government respond to food scarcity in a way that Chinese government did not. अब यहाँ पर इकोनॉमिस्ट ने रीजन दिया है कि चाइना में फूड स्केर्सिटी क्यों हुई, वेयर एज इंडिया में फूड स्केर्सिटी क्यों नहीं हुई। देखो इकोनॉमिस्ट ने कहा कि इंडिया में है democracy एंड democracy होने की वजह से जो इंडियन गवर्नमेंट है उन्होंने फूड स्केयरसिटी को लेकर रिस्पॉन्स दिया एंड फूड सिक्योरिटी पर काम किया। ठीक है, तो मतलब इंडिया में democracy होने की वजह से इंडियन गवर्नमेंट जनता की तरफ लायबल है, राइट। तो इसीलिए इंडियन गवर्नमेंट ने कुछ इस तरीके की पॉलिसी निकाली जिससे लोग भूखे ना मरे, वेयर एज चाइनीज गवर्नमेंट ने इस चीज़ पर कभी ध्यान ही नहीं दिया। इसके अलावा इकोनॉमिस्ट ने यह भी कहा कि जो कंट्री डेमोक्रेटिक है एंड इंडिपेंडेंट है, मतलब जो कंट्री स्वतंत्र है एंड साथ ही साथ वहाँ पर अगर democracy है, तो ऐसी कंट्री में इकोनॉमिस्ट ने इतना बड़ा फेमिन या इतना बड़ा अकाल कभी नहीं देखा। अब यहाँ पर इकोनॉमिस्ट बताते हैं कि चाइना में अगर ये सब चीज़ें होती, मतलब जो यहाँ पर पॉइंट्स बताए हैं कि चाइना में अगर ये सब चीज़ें होती तो इससे क्या होता कि इतना बड़ा फेमिन नहीं आता, ना ही इतने लोग मरते। सो इकोनॉमिस्ट ने किन किन पॉइंट्स को हाईलाइट किया? इन्होंने कहा कि अगर चाइना में मल्टी पार्टी इलेक्शंस होते एंड एन अपोजिशन पार्टी होती तो इतने लोग फेमिन में नहीं मरते। तो यहाँ पर इकोनॉमिस्ट का कहना यह है कि अगर चाइना में एक पार्टी की बजाय एक से ज़्यादा पार्टी होती, लगा लो दो तीन पार्टी और होती, तो इससे क्या होता, इससे ना लोग क्या करते कि लोगों को अगर एक पार्टी का काम पसंद नहीं आ रहा तो नेक्स्ट टाइम पर दूसरी पार्टी को जिता देते, तो लोग अच्छे से अच्छा डिसीजन ले पाते, एक अच्छी गवर्नमेंट चूज कर पाते। और एक अच्छी गवर्नमेंट चूज होती तो क्या होता, सही पॉलिसी बनती, सही पॉलिसी बनती तो फूड स्केरसिटी पर काम किया जाता, फूड स्केरसिटी पर काम किया जाता तो चाइना में कभी इतना बड़ा फेमिन आता ही नहीं और ना ही लोग मरते। ठीक है, क्योंकि चाइना में क्या है ना, एक ही पार्टी है जिसके बारे में हमने ऑलरेडी बात की थी, कम्युनिस्ट पार्टी। इसके अलावा इकोनॉमिस्ट ने यह भी कहा कि अगर चाइना में इंडिपेंडेंट प्रेस होती, मतलब एक ऐसी प्रेस जिस पर गवर्नमेंट का किसी भी तरीके का प्रेशर ना हो, तो अगर इंडिपेंडेंट प्रेस होती तो क्या होता, गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज किया जाता, उनकी पॉलिसी को क्रिटिसाइज किया जाता, राइट। सो अगर इंडिपेंडेंट प्रेस होती तो भी इतने लोग फेमिन में नहीं मरते, राइट। तो यहाँ पर चाइना में फेमिन क्यों आया उसके कुछ रीजन दिए हैं। सो यहाँ पर चाइना का एग्जाम्पल पढ़कर हमें ये तो समझ आ गया कि democracy एक बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है and democracy other form of government से बेटर है, क्योंकि democracy में लोगों की नीड्स का ध्यान रखा जाता है, जनता की जो नीड है, बेसिक नीड है, उनकी एस्पिरेशन, उनके डिज़ायर, इन सब चीज़ों का ध्यान रखा जाता है। जैसे कि देखो, अगर डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है तो यहाँ पर क्या होता है ना, यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव्स ना जनता के लिए काम करते हैं, जनता की भलाई के लिए काम करते हैं। और अगर कहीं पर फेमिन आएगा और लोग भूखे मरेंगे, फूड स्केरसिटी होएगी, तो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जनता जो है वो गवर्नमेंट का कॉलर पकड़ेगी। ठीक है, तो इसीलिए ना क्या होता है कि डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में
गवर्नमेंट मतलब जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जो इस, जो देश के रूलर्स हैं, वो जनता की भलाई के लिए काम करते हैं, उनके बेसिक नीड के लिए काम करते हैं। A non democratic form of government may and can respond to people's need. अब हम अगर non democratic form of government की बात करें तो यहाँ पर जो सरकार होती है non democratic form of government में, यहाँ पर सरकार लोगों की नीड्स के लिए काम भी कर सकती है और नहीं भी कर सकती, वो इनके अकॉर्डिंग होता है, क्योंकि यहाँ पर जो गवर्नमेंट है वो लोगों के लिए लायबल नहीं है। जिस तरीके से हमने democracy में क्या देखा, democracy में सरकार लोगों के लिए, जनता के लिए लायबल होती है, वेयर एज नॉन democracy में ऐसा नहीं होता। ये सब डिपेंड करता है रूलर की विश पर। अगर non democratic form of government में रूलर चाहे तो वो लोगों की नीड के लिए काम करेगा, अगर वो चाहे तो वो नहीं करेगा। ये सब रूलर पर डिपेंड करता है, ओके, कि वो लोगों की विश के अकॉर्डिंग काम करना चाहता है या नहीं चाहता है। Our democracy requires that the, that the rulers have to attend to the needs of the people. लेकिन अगर डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात करें तो democracy में रूलर्स को लोगों की नीड के लिए, लोगों की ज़रूरतों को ध्यान में रखकर काम करना पड़ता है, वेयर एज नॉन democracy में ऐसा कुछ भी प्रेशर नहीं होता। तो इसीलिए डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट सबसे बेहतरीन है, because it is more accountable form of government, क्योंकि जो गवर्नमेंट है वो लोगों के लिए आंसरेबल होती है, अकाउंटेबल होती है, मतलब लोगों को जवाबदेही इनको देनी पड़ती है। अब देखो जवाबदेही का मतलब क्या हुआ, अगर डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जनता किसी भी तरीके का जवाब मांगना चाहती है ना सरकार से, तो मांग सकती है, तो सरकार यहाँ पर जनता को जवाब देगी ही देगी। जैसे कि अगर सपोज करो गवर्नमेंट अगर रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है सिटीजन्स को, तो सिटीजन्स बहुत तरीकों से गवर्नमेंट से रिस्पॉन्स मांग सकते हैं। जैसे कि सिटीजन्स के पास राइट है कि वो प्रोटेस्ट कर सकते हैं, गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं, गवर्नमेंट के अगेंस्ट रैलीज निकाल सकते हैं, कैंपेन्स, बैनर, ये सब निकाल सकते हैं, राइट। एंड वेयर एज जो गवर्नमेंट है वो राइट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है जनता को, लेकिन कौन सी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में? डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। लेकिन non democratic form of government में क्या है, सब कुछ रूलर पर डिपेंड करता है। रूलर चाहेगा तो होगा, नहीं चाहेगा तो फिर उसके अगेंस्ट कोई कुछ बोल नहीं सकता। अब यहाँ पर भी दूसरा रीजन दिया हुआ है कि democracy other form of government से क्यों बेहतरीन है, क्योंकि democracy में अच्छे डिसीजन लिए जाते हैं, बेटर डिसीजन लिए जाते हैं as compare to any non democratic government, because democracy is based on consultation and discussion. Democracy में कंसल्टेशन होती है बहुत सारे लोगों की, एक दूसरे से पूछताछ होती है, एक दूसरे से बातचीत होती है, डिस्कशन होता है एक टॉपिक पे, और democratic decision always involves many people. और जो ये कंसल्टेशन एंड डिस्कशन होता है ना democracy में, ये बहुत सारे लोगों के बीच में होता है। तो बहुत सारे लोग बैठकर डिस्कशन करते हैं, मीटिंग करते हैं, और ये मीटिंग भी एक बार नहीं होती है, बहुत बार होती है। जब तक बेहतरीन डिसीजन ना आ जाए तब तक मीटिंग्स होती रहती हैं। When a number of people put their heads together, they are able to point out the possible mistakes in any decision. देखो, जब मीटिंग में बहुत सारे लोग बैठेंगे तो सब लोग अपना अपना व्यू पॉइंट देंगे, अपना अपना तर्क वितर्क देंगे, और फिर एक मैटर पर क्या होगा, डिस्कशन होगा, फिर बाद में जाकर डिसीजन लिया जाएगा। तो इससे होता क्या है कि जब बहुत सारे लोगों के बीच में एक ही मैटर पर डिस्कशन होता है ना, तो उसमें मिस्टेक्स बहुत कम पाई जाती हैं। ऑल्दो इट टेक्स टाइम। तो ये हमने इट टेक्स टाइम ये हमने कहाँ पढ़ा था, Arguments against Democracy में, कि democracy का एक डिसएडवांटेज ये है कि एक ही बात पर बहुत ज़्यादा चर्चा की जाती है, बहुत ज़्यादा डिस्कशन किया जाता है और बहुत लेट डिसीजन दिया जाता है, और इससे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, डिसीजन में काफ़ी डिले होता है। तो ये हमने एक डिमेरिट पढ़ी थी, लेकिन इसका एक एडवांटेज भी है। एडवांटेज ये है कि अगर इम्पोर्टेंट डिसीजंस थोड़ा टाइम लेकर दिए जाएं तो ये अच्छा है। इससे क्या होगा कि इससे मिस्टेक्स नहीं होंगी उन इम्पोर्टेंट डिसीजंस में। इसके अलावा अगर इम्पोर्टेंट डिसीजन थोड़ा सा लेट आते हैं तो इससे होता ये है कि इररिस्पॉन्सिबल डिसीजंस से कहीं ना कहीं सब लोग बच जाते हैं। मतलब अगर डिसीजन जल्दी लिए जाएंगे तो क्या होगा, इररिस्पॉन्सिबल डिसीजन हो सकते हैं, उसकी वजह से लोगों का नुकसान भी होगा, सरकार का भी नुकसान होगा। लेकिन जो इम्पोर्टेंट डिसीजंस है उन पर प्रॉपर मिल बैठकर ही मीटिंग एंड कंसल्टेशन होना चाहिए और बहुत सारी मीटिंग के बाद एक डिसीजन पर फैसला आना चाहिए और वो डिसीजन ऐसा होना चाहिए जिसमें सभी लोगों की भलाई हो, राइट। क्योंकि लास्ट में क्या होता है, ये सारी की सारी पॉलिसीज, सारे रूल्स, रेगुलेशंस, लॉज, ये सभी लोगों पर ही तो अप्लाई होते हैं। तो अगर इन्हीं में, इन्हीं डिसीजंस में त्रुटियां हो जाएंगी, इन्हीं डिसीजंस में मिस्टेक हो जाएंगी, तो लोगों की भलाई कहाँ होगी उसमें, राइट। सो कहीं ना कहीं ये जो टाइम टेकन पीरियड है ना, ये कहीं ना कहीं एडवांटेज है, लाइक बिग एडवांटेज है, because democracy improves the quality of decision making. Because democracy में क्या होता है कि लॉन्ग प्रोसेस होता है कंसल्टेशन का, बट डिसीजन मेकिंग में क्वालिटी होती है, राइट right? मतलब इसमें मिस्टेक्स की पॉसिबिलिटी बहुत ही कम होती है। अब इसके अलावा ठीक है, यहाँ से यहाँ पर थर्ड आर्ग्यूमेंट दिया है कि democracy बेस्ट क्यों है, क्योंकि democracy एक मेथड प्रोवाइड करता है to deal with differences and conflicts. देखो, अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में डाइवर्सिटी है, पता है आपको, तरह तरह के लोग रहते हैं, अलग अलग रिलीजन के लोग हैं, अलग अलग कास्ट के लोग रहते हैं, अलग अलग भाषा बोलने वाले लोग हैं, अलग अलग कस्टम एंड ट्रेडिशन को फॉलो करने वाले लोग हैं, अलग अलग कल्चर है सबका, सब लोगों का सोचने का तरीका अलग है, सब लोग अलग अलग नज़रिए से दुनिया को देखते हैं। तो इतने डाइवर्सिटी होती है तो इन डाइवर्सिटी में कहीं ना कहीं डिफरेंसेस एंड कॉन्फ्लिक्ट तो आ जाते हैं, लेकिन democracy एक इस तरीके का मेथड प्रोवाइड करता है जिससे ये डिफरेंस एंड कॉन्फ्लिक्ट्स ख़त्म हो जाते हैं या कहीं ना कहीं इनसे डील किया जा सकता है। जैसे कि democracy में एक पीसफुल सॉल्यूशन दिया जाता है, विच इज़ कि democracy में ना तो कोई लूज़र होता ना ही कोई विनर होता है। यहाँ पर सब लोग इक्वल हैं, तो इसीलिए सब लोगों को हार्मनी एंड पीस के साथ रहना पड़ता है, राइट right? एंड इसके अलावा अगर इलेक्शंस की बात करें तो democracy में इलेक्शंस बिल्कुल फ्री एंड फेयर होते हैं। In society people are bound to have different opinion and interest. अब सोसाइटी में जो लोग रहते हैं उनके अलग अलग ओपिनियन हैं, अलग अलग उनके इंटरेस्ट हैं, उनके अलग अलग अपने डिज़ायर्स, प्रायोरिटी हैं। अब ये जो डिफरेंसेस हैं ये काफ़ी शार्प हैं, और अगर हमारी कंट्री की बात करें तो यहाँ पर तो कहना ही क्या, क्योंकि यहाँ पर तो डाइवर्सिटी आपको पता ही है, मतलब आप कुछ ही किलोमीटर पर चले जाओ आपको डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी। लेकिन इस डाइवर्सिटी को प्रिजर्व करके, अकोमोडेट करके रखा जाता है democracy के द्वारा, ठीक है। यहाँ पर लोग अलग अलग भाषा बोलने वाले हैं, अलग अलग रीजन से हैं, अलग अलग लैंग्वेज बोलते हैं, यहाँ पर लोग अलग अलग धर्मों को मानते हैं, अलग अलग कास्ट हैं। They look at the world very differently and have different preference. मतलब ये जो लोग हैं, जो इंडिया में जो ये डाइवर्सिटी है, इस डाइवर्सिटी में जो लोग हैं वो अलग अलग नज़रिए से दुनिया को देखते हैं, संसार को देखते हैं, सबकी अपनी प्रेफरेंस, सबकी अपनी प्रायोरिटी अलग है। And the preferences of one group can clash with those of other group. अब ऐसा भी हो सकता है कि एक ग्रुप की जो प्रेफरेंस है वो दूसरे ग्रुप से क्लैश कर जाए, क्योंकि इसकी प्रेफरेंस कुछ और हो सकती है, उसकी प्रेफरेंस कुछ और हो सकती है। So how do we resolve such conflict? तो ऐसे कॉन्फ्लिक्ट को कैसे रिजॉल्व किया जाता है? The conflict can be solved by brutal power. Whichever group is more powerful will dictate its terms and other will have to accept that. लेकिन अगर democracy नहीं होगी तो ये कॉन्फ्लिक्ट कैसे, किस तरीके से ख़त्म किया जा सकता है? By showing the brutal power, मतलब एक दूसरे के साथ मार धाड़ करके, काट कर, एक दूसरे को मार कर, समझ रहे हो, मतलब अपनी पावर का मिसयूज करके। और जो ग्रुप जीत जाएगा वो दूसरे ग्रुप के सामने अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस बता देगा, और जो ग्रुप हार जाएगा उसको वो सारी की सारी टर्म्स एंड कंडीशंस एक्सेप्ट करनी पड़ेंगी।
But that would lead to resentment and unhappiness. लेकिन अगर इस तरीके से देश में कॉन्फ्लिक्ट होने लगे और कॉन्फ्लिक्ट को इस तरीके से रिजॉल्व किया जाने लगा, मतलब पावर का यूज़ करके लोगों को मार कर यू मतलब लोगों को मार कर लोगों को सप्रेस करके अगर कॉन्फ्लिक्ट ख़त्म किया जाने लगा, तो इससे क्या होगा? इससे देश में रिजेंटमेंट आ जाएगा, अनहैप्पीनेस आ जाएगी, कोई भी लोग खुश नहीं रहेंगे एंड लोग फिर पावर का ही यूज़ करेंगे एंड लोगों के पास आज़ादी होगी कि अपनी बात मनवानी है तो भैया सामने वाले को मारो और अपनी बात मनवाओ, ये वाला सीन हो जाएगा। तो इससे क्या होगा? इससे ना तो लोग हारमोनी में रहेंगे और ना ही लोग पीसफुल तरीके से रहेंगे। So different group may not be able to live together for long in such a way. मतलब अगर कॉन्फ्लिक्ट को इस तरीके से ख़त्म किया जाने लगा कि जो पावरफुल ग्रुप है वो कमज़ोर दल वाले ग्रुप को दबाएगा, उन्हें सप्रेस करेगा एंड कमज़ोर दल वाले लोगों को पावरफुल ग्रुप की बात माननी पड़ेगी, तो इससे होगा क्या? इससे देश में रिजेंटमेंट भी आ जाएगी, अनहैप्पीनेस भी होगी, इसके अलावा लोग ना तो हारमोनी से रह पाएंगे ना पीस से रह पाएंगे। तो जो डिफरेंट ग्रुप के लोग हैं वो एक दूसरे के साथ फिर रह ही नहीं सकते, जी ही नहीं सकते एक दूसरे के साथ। लेकिन जहाँ पर democracy होगी तो democracy की वजह से इतनी डाइवर्सिटी के बीच में जो ये कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं ना, इन कॉन्फ्लिक्ट्स का एक पीसफुल सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जाता है with the help of democracy. In democracy no one is permanent and winner. तो यहाँ पर रीज़न बताया है कि किस तरीके के मेथड्स, किस तरीके का पीसफुल सॉल्यूशन आपको देखने को मिलता है democracy में। देखो democracy में ना तो कोई परमानेंट विनर होता है, ना ही किसी की परमानेंट हार होती है, सब लोग इक्वल हैं and different group can live with one another peacefully. तो यहाँ पर देखो ना तो कोई विजेता है ना ही कोई हारने वाला है, तो सभी लोग इक्वल हैं। अब सब लोग इक्वल हैं तो डिफरेंट ग्रुप के लोग एक दूसरे के साथ हारमोनी में रह सकते हैं, पीसफुल तरीके से रह सकते हैं। In a diverse country like India, democracy keeps our country together. अब हमारे देश में जितनी डाइवर्सिटी है, मतलब आप काउंट करते करते थक जाओगे। आप, मैंने कहा ना कि जैसे ही आप अगर कुछ किलोमीटर जाते हो भाषा बदलती है, कुछ किलोमीटर जाते हो पहनावा बदलता है, राइट, कुछ किलोमीटर जाते हो तो दूसरी कम्युनिटी आपको देखने को मिलती है, अलग सोच वाले लोग देखने को मिलते हैं। तो इतनी डाइवर्सिटी होने के बावजूद भी एक democracy ही ऐसी चीज़ है जिसने हमारे देश को एकजुट करके रखा हुआ है। ठीक है, हमने जो अभी तीन आर्ग्यूमेंट्स देखे फॉर democracy, ये तीनों ही argument government and social life की क्वालिटी पर अपना प्रभाव डालते हैं। So democratic form of government में जो सरकार है वो रिलायबल होती है एंड लोगों की जो सोशल लाइफ है वो बेहतरीन होती है। अब ये जो तीनों आर्ग्यूमेंट है इनको दोबारा से देखो। देखो पहला क्या था, अकाउंटेबिलिटी वाला। अकाउंटेबिलिटी में हमने क्या पढ़ा था
कि जो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वो लोगों की नीड के अकॉर्डिंग काम करती है, लोगों की बेसिक नीड को ध्यान में रखकर काम करती है। Whereas non democratic form of government में क्या है, non democratic form of government में सब कुछ रूलर की चलती है, उसकी विश के अकॉर्डिंग होता है। दूसरा पॉइंट हमने क्या पढ़ा था, यहाँ पर मैं democracy लिख देती हूँ तो आप, ताकि आपको समझ में आए। देखो, दूसरा पॉइंट हमने क्या देखा था कि democracy में डिसीजन लेने में डिले होता है और बहुत सारे लोग मिलकर कंसल्टेशन करते हैं, डिस्कशन करते हैं एंड एक इंपॉर्टेंट डिसीजन पर पहुंचते हैं, लेकिन वो डिसीजन मेकिंग में काफ़ी डिले होता है। लेकिन यही चीज़ एक एडवांटेज भी है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग मिलकर जब मीटिंग करते हैं, एक मैटर पर बात करते हैं, तो वहाँ पर कहीं ना कहीं डिसीजन में बहुत ही कम पॉसिबिलिटी होती है मिस्टेक्स होने की, तो इससे डिसीजन मेकिंग में क्वालिटी इंप्रूव होती है। वेयर एज अगर हम non democratic form of government की बात करें तो यहाँ पर रूलर की चलती है, ये अपना डिसीजन तब चाहे तब सुना सकता है, एक दिन में सुनाए, एक साल में सुनाए, कभी भी सुनाए, ठीक है। एंड इसके अलावा हाँ, ये भी होता है कि जो non democratic form of government है, यहाँ पर ना तो प्रेस इंडिपेंडेंट होती है, ना ही आ, मतलब किसी भी तरीके से लोगों को आज़ादी होती है कुछ भी बोलने की। अब थर्ड फॉर्म हमने क्या देखा था, थर्ड हमने आर्ग्यूमेंट देखा था अबाउट द पीसफुल थिंग, कि democracy जो है वो डाइवर्सिटी को बनाए रखती है एंड जो डिफरेंसेस एंड कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं उनको सॉल्व uh, करने के लिए, उनको डील करने के लिए एक मेथड प्रोवाइड करती है, क्योंकि democracy में ना कोई विनर होता ना कोई लूजर होता है, right. Whereas non democratic form of government में क्या होता है, रूलर चाहे तो वो अपने कम्युनिटी को या अपनी लैंग्वेज को या अपने ही लोगों को आगे बढ़ा सकता है, लेकिन डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ऐसा नहीं होता। Democracy में सभी लोगों को आगे लेकर चलना पड़ता है, मतलब डिफरेंसेस को ध्यान में लेकर सभी लोगों को हार्मनी एंड पीस के साथ आगे लेकर चलना पड़ता है। Whereas non democratic form of government में फिर से रूलर की ही चलती है। And the strongest argument is that कि democracy जो है ये democracy गवर्नमेंट के लिए नहीं है, मतलब democracy is not for the democracy and government, instead it is for the citizens. So democracy is for citizens, not for government. मतलब democracy में जनता ही सब कुछ है। Even if democracy doesn't bring better decision and accountable government, it is still better than other form of government. तो हमने इतने आर्ग्यूमेंट्स देख लिए, इसमें हमें एक चीज़ तो ये समझ में आई है कि अगर democracy में बेटर डिसीजन नहीं लिए जाएं या फिर गवर्नमेंट अकाउंटेबल ना भी हो, मतलब गवर्नमेंट जनता की तरफ जवाबदेह ना भी हो, फिर भी democracy other form of government से काफ़ी बेहतरीन है, काफ़ी अच्छी है। क्योंकि democracy जो है ये लोगों की, सिटीजन्स की डिग्निटी को एनहेंस करती है।
तो democracy में सिटीजन्स की डिग्निटी कैसे एनहेंस होती है? क्योंकि सिटीजन्स के व्यू पॉइंट को ध्यान में रखा जाता है, उनकी बातें सुनी जाती हैं, उनकी बातों की वैल्यू की जाती है। एंड democracy में जो जनता है उन्हीं की तो वैल्यू की जाती है, तो ऑब्वियसली सी बात है कि सिटीजन्स की जो डिग्निटी है वो एनहेंस होगी, ठीक है, जो रिस्पेक्ट है वो और ज़्यादा एनहेंस होती है। As we discussed above, democracy is based on the politic principle of political equality. Democracy में ना पॉलिटिकल इक्वालिटी है, राजनीतिक समानताएं हैं। On recognizing that the poorest and the least educated has the same status as the rich and the educated ones. देखो यहाँ पर पॉलिटिकल इक्वालिटी है, दैट मीन्स कि यहाँ पर जो पुअरेस्ट है ना, मतलब जो गरीब लोग हैं या लेस एजुकेटेड पीपल हैं, उनका सेम स्टेटस है जैसे कि अमीर और पढ़े लिखे लोगों का। तो यहाँ पर किसी भी तरीके का democracy में डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाता, एवरीबडी इज इक्वल, चाहे अमीर हो गरीब हो, कम पढ़ा लिखा हो ज़्यादा पढ़ा लिखा हो या बिल्कुल अनपढ़ हो, सब लोगों का सेम स्टेटस है। अब सेम स्टेटस कैसे है? क्योंकि यहाँ पर लोग किसी भी रूलर के अंडर नहीं हैं, बल्कि सभी लोग खुद में रूलर हैं, ठीक है, जनता खुद में अपनी शासक है। And even when they make mistake, अगर जनता कोई मिस्टेक भी करती है, they are responsible for their conduct, मतलब सब अपनी अपनी गलतियों के लिए खुद रिस्पॉन्सिबल है, कोई और रिस्पॉन्सिबल नहीं है। सो ऑल एंड ऑल सभी लोगों का सेम स्टेटस है, किसी के बीच में कोई भेदभाव नहीं होता है, सभी लोग अपने आप में रूलर हैं, राइट। तो ये जो है ये democracy के, अ, जो है ऐसे फीचर हैं, या ये कह लो कि democracy से एक देश में इस तरीके के इफेक्ट देखने को मिलते हैं सोशल लाइफ में। फिर यहाँ पर एक फाइनल आर्ग्यूमेंट दी गई है, why democracy is better. Finally, democracy is better than other form of government because it allows us to correct its own mistake. देखो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में अगर किसी भी तरीके की मिस्टेक हुई है तो उसे रेक्टिफाई किया जा सकता है। जैसे कि हमने अबव आर्ग्यूमेंट्स में देखा कि there is no guarantee that mistakes can not be made in democracy. Democracy में ये कोई ऐसी गारंटी नहीं होती है कि किसी भी तरीके की मिस्टेक नहीं होगी। No form of government can guarantee that. हालांकि democracy ही नहीं बल्कि अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, चाहे वो नॉन डेमोक्रेटिक हो, उसमें भी ये गारंटी नहीं की जाती कि किसी भी तरीके की कोई मिस्टेक नहीं होगी। देखो मिस्टेक तो हो जाती हैं, दैट इज ओके, लेकिन डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में इस चीज़ का एक एडवांटेज ये है कि मिस्टेक्स को ज़्यादा दिनों तक, ज़्यादा टाइम के लिए हाइड नहीं किया जा सकता। एंड अगर मिस्टेक हुई भी है तो उस पर पब्लिक डिस्कशन किया जाता है, लोगों के व्यू पॉइंट लिए जाते हैं, and there is a room for correction. इसके अलावा अगर मिस्टेक हुई है तो उसे रेक्टिफाई भी किया जाता है, करेक्ट भी किया जा सकता है। इसका भी मैं एग्जाम्पल दूंगी कि कैसे।
ओके, नेक्स्ट है either the rulers have to change their decision और the rulers can be changed. तो यहाँ पर क्या होता है democracy में, अगर मिस्टेक हुई है तो या तो रूलर्स उस मिस्टेक को ठीक करें या फिर रूलर्स को ही चेंज किया जा सकता है। But this can not be happened in non democratic form of government. लेकिन non democratic form of government में ऐसा नहीं हो सकता। वहाँ पर रूलर है तो भैया वो रूलर, अब चाहे वो अगली बार वही रूलर बनेगा या उसका बेटा रूलर बनेगा, उसकी फैमिली में कोई ना कोई रूलर बन जाएगा, राइट। इस तरीके से जो क्राउन है वो ट्रांसफ़र होता रहता है non democratic form of government में। अभी इसका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। देखो यहाँ पर ये कहा गया है ना कि democracy में ऐसा नहीं है कि किसी भी तरीके की मिस्टेक नहीं हो सकती, बिल्कुल हो सकती है। जैसे कि वी आर ह्यूमन बीइंग और हमसे मिस्टेक हो जाती है। अगर हम गलत पार्टी को चूज़ करेंगे, गलत गवर्नमेंट ले आएंगे, मतलब ऐसी सरकार ले आएंगे जो लोगों के हित के बारे में ही नहीं सोचती है, तो फिर क्या होगा, इस मिस्टेक को आप democracy में करेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आप इलेक्शन के टाइम पर सरकार हटा सकते हो, दूसरी सरकार ला सकते हो, कहने का मतलब है दूसरी पार्टी को आप जिता सकते हो। तो सब कुछ जनता के हाथ में होता है। एंड इसके अलावा अगर कोई मिस्टेक रूलर से हो जाती है तो रूलर उन लॉज एंड उन रेगुलेशंस पर या उन रूल्स पर दोबारा से यू नो डिस्कशन करेंगे एंड दोबारा से उसमें अमेंडमेंट या किसी न किसी तरीके का रिफॉर्म कर दिया जाता है। सो democracy में एक सबसे बड़ा एडवांटेज ये भी है कि यहाँ पर मिस्टेक्स को करेक्ट किया जा सकता है, रेक्टिफाई किया जा सकता है। अभी जितने भी हमने पॉइंट पढ़े हैं उनका यहाँ पर समअप दिया गया है। Democracy can not get us everything. देखो democracy एक जादू की थ-, छड़ी नहीं है, ये हमने पढ़ा अभी तक, ये जादू की छड़ी नहीं है कि इसे सारी की सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व हो जाएंगी। सारी प्रॉब्लम्स भी सॉल्व नहीं हो सकती और democracy से सब कुछ आ भी नहीं सकता है। But it is clearly better than any other alternative that we know. लेकिन जितनी भी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, किसी भी तरीके की हो, उनमें से डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट सबसे बेस्ट है और उसके बारे में हमने यहाँ पर सारे के सारे आर्ग्यूमेंट भी करे why democracy is better than any other form of government. It offers better chances of a good decision. Democracy में गुड डिसीजन लिए जाते हैं। It is likely to respect people's own wishes and democracy में हर एक लोगों की विशेस का ध्यान रखा जाता है, उनकी नीड का ध्यान रखा जाता है, उनकी डिजायर्स का ध्यान रखा जाता है, लोगों को वैल्यू दी जाती है, लोगों की डिग्निटी को एनहेंस किया जाता है and allows different kind of people to live together. अब देखो अलग-अलग ग्रुप के लोग एक साथ हार्मनी एंड पीस में रह पाए, ऐसा सिर्फ डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंडर ही पॉसिबल है।
Even when it fails to do some of these things, it allows a way to correcting its mistake and offer more dignity to all citizens. अभी जो हमने लास्ट वाला आर्ग्यूमेंट देखा कि अगर democracy में किसी भी तरीके की कोई भी गड़बड़ हो जाती है, कोई मिस्टेक हो जाती है, तो उन मिस्टेक्स को करेक्ट किया जा सकता है, रेक्टिफाई किया जा सकता है। And that is why democracy is considered the best form of government. तो इसीलिए democratic form of government is better than any other form of government. ठीक है, तो हमने सारा पॉइंट आज ये कर लिया है। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है ये वाला, ये हम Next video में करेंगे। Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel Learning With Pace. तो आज का जो हमारा टॉपिक है that is broader meaning of democracy. इसमें हम democracy के ब्रॉडर मीनिंग के बारे में बात करेंगे। अब ब्रॉडर मीनिंग का मतलब क्या है, हम यहाँ पर जानेंगे कि democracy ना सिर्फ गवर्नमेंट के लिए ही यूज़ नहीं होती, बल्कि इसका ब्रॉडर मीनिंग है, हम और भी चीज़ों के लिए democracy वर्ड को यूज़ करते हैं, तो वो चीज़ हम यहाँ पर पढ़ेंगे। आप लोगों ने इस चैप्टर में democracy का मीनिंग तो समझ लिया लिमिटेड एंड डिस्क्रिप्टिव सेंस में, मतलब कम शब्दों में पर डिस्क्रिप्टिव तरीके से समझा। इसके अलावा बहुत सारी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है, जिसमें से एक होती है डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, उसके बारे में भी आपने इस चैप्टर में समझ लिया। एंड इस चैप्टर के थ्रू आपको democracy के फीचर्स भी पता लग गए। लेकिन आज के टाइम पर democracy का जो कॉमन फॉर्म है वो क्या है, that is representative democracy. ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव democracy, ये लाइन इंपॉर्टेंट है। देखो, democracy की जब शुरुआत हुई थी तब से लेकर आज तक democracy में काफ़ी चेंजेस आए हैं, राइट। ये टर्म जो है बहुत इवॉल्व हुई है, इसमें काफ़ी सारे चेंजेस आए हैं टाइम टू टाइम। तो आज के टाइम पर अगर हम democracy का कॉमन फॉर्म बोलें then that is representative democracy. अब इसका मतलब क्या होता है, हालांकि आप इसके बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हो प्रीवियस क्लासेस में, बट फिर भी यहाँ पर दोबारा से रिकॉल कर लेते हैं। In the countries we call democracy, all the people do not rule. A majority is allowed to take decision on behalf of all the people and even the majority doesn't rule directly. देखो इसका मतलब क्या हुआ कि रिप्रेजेंटेटिव democracy मतलब जिन कंट्रीज में डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है या जो कंट्रीज democracy कहलाती हैं वहां पर सभी लोग रूल नहीं करते, राइट। बल्कि क्या होता है, जो लोग होते हैं, जो मेजॉरिटी ऑफ द पीपल हैं, वो क्या करते हैं, वो डिसीजन लेते हैं एंड अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं। तो रिप्रेजेंटेटिव्स जो होते हैं फिर वो लोगों के बिहाफ पर रूल करते हैं। ओके, तो जो लोग होते हैं वो डायरेक्टली रूल नहीं करते, बल्कि जो मेजॉरिटी ऑफ द पीपल है they rule through their representatives, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट करते हैं। देखो यहाँ पर मैं थोड़ा और ईजीएस्ट लैंग्वेज में बताती हूँ आपको।
रिप्रेजेंटेटिव Democracy का मतलब क्या है? देखो, हम लोग कितने सारे लोग हैं, कितनी सारी आबादी है, अब सभी लोग तो रूल नहीं कर सकते, ये तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, राइट। तो रूल करने के लिए हमें अपने रिप्रेजेंटेटिव चुनने पड़ते हैं। तो हम क्या करते हैं, हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं, मतलब हम नेताओं राजनेताओं को चुनते हैं, ठीक है। ये रिप्रेजेंटेटिव हम लोगों के बिहाफ पर रूल करते हैं और हम लोगों की नीड के लिए ये लोग काम करते हैं, ठीक है, हमारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए। तो हम यहाँ पर डायरेक्टली रूल नहीं कर रहे, बल्कि इनडायरेक्टली हम रिप्रेजेंटेटिव्स के थ्रू रूल कर रहे हैं। समझ गए आप? इस तरीके से डेमोक्रे-, रिप्रेजेंटेटिव Democracy को आपने समझना है। Modern democracies involve such a large number of people that is physically impossible for them to sit and take a collective decision. अब देखो, हमें अपने रिप्रेजेंटेटिव क्यों चुनने पड़ते हैं? क्योंकि इतनी सारी आबादी है, लार्ज नंबर ऑफ पीपल हैं। अब सभी लोगों के लिए फिजिकली एक दूसरे के साथ बैठना, बैठकर डिस्कशन करना, फिर एक कलेक्टिव डिसीजन लेना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि देखो सब लोगों के अपने अलग-अलग व्यू पॉइंट होंगे, बल्कि डिसीजन लेने के बजाय एक दूसरे के साथ लोग लड़ने लगेंगे, राइट। तो हमें रिप्रेजेंटेटिव्स इसलिए चुनने पड़ते हैं ताकि वो हम लोगों के लिए डिसीजन ले पाए, क्योंकि हम आम जनता के लिए फिजिकली एक दूसरे से मिलना, फिर बैठकर बातें करना, डिस्कशन करना, कलेक्टिव डिसीजन लेना, ये पॉसिबल नहीं है। इसके अलावा दूसरा रीज़न ये है, इवन इफ दे कुड, अगर सपोज करो सब लोग, सारी आबादी मिलकर बैठकर डिस्कशन करे भी, तो सभी सिटीजन्स के पास टाइम थोड़ी ना है, हर एक नागरिक के पास इतना टाइम नहीं होगा, ना ही हर एक नागरिक की ये कोई डिज़ायर होगी। क्या पता कुछ लोग चाहते हो कि वो डिसीजन ना ले, कई लोगों के ऐसे डिज़ायर भी हो सकते हैं। एंड ये भी आ सकता है कि हर एक लोगों के पास एक जैसे स्किल नहीं है, हर एक लोगों के पास ये योग्यता नहीं है कि वो इतने बड़े डिसीजन, इतने इंपॉर्टेंट डिसीजन ले पाए। तो ये रीज़न है जिसकी वजह से हमें रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनना पड़ता है, जो हम लोगों के बिहाफ पर डिसीजन लेते हैं एंड रूल करते हैं। बट ये, ये जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं ना, ये रूल करते हैं, लेकिन ये हम लोगों की नीड्स को ध्यान में रखते हैं, आम जनता की ज़रूरतों को ये पूरा करते हैं। तो यहाँ से आपको Democracy की थोड़ी बहुत अंडरस्टैंडिंग अच्छे से हो गई होगी। तो यहाँ से हमें ये तो समझ आता है कि democratic and non democratic form of government में क्या डिफरेंस है, but it doesn't allow us to distinguish a democracy with a good democracy. लेकिन हमें, हम कहीं ना कहीं एक Democracy और एक अच्छी Democracy क्या होती है उसके बीच में ये डिफरेंस नहीं डिस्टिंग्विश करता, because it does not allow us to see the operation of democracy beyond government. मतलब हम गवर्नमेंट से परे होकर Democracy के बारे में सोच नहीं पाते। For this we need to turn to broader meaning of democracy. अब यहाँ पर Democracy का ब्रॉडर मीनिंग दिया है।
कि लोग democracy को किस किस तरीके से यूज़ करते हैं। Sometimes we use democracy for the organisation other than government. देखो, हम democracy को अदर ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी यूज़ करते हैं, ना कि सिर्फ गवर्नमेंट के लिए। मतलब गवर्नमेंट के अलावा भी हम अदर ऑर्गेनाइजेशन में democracy वर्ड को यूज़ करते हैं। जैसे कि फर्स्ट पॉइंट है, we are very democratic family. जैसे कि कोई ये भी कह सकता है कि हमारी फैमिली काफ़ी डेमोक्रेटिक है। Whenever a decision has to be taken, we all sit down, arrive at consensus, consensus and then my opinion matters as much as my father's. तो यहाँ पर एक लड़का या एक लड़की ये भी कह सकते हैं कि मेरी फैमिली जो है वो बिल्कुल डेमोक्रेटिक है, क्योंकि हम सब लोग बैठकर डिसीजन लेते हैं और सब लोग बैठकर डिसीजन लेने के बाद एक परिणाम पर पहुँचते हैं, एक साथ डिसीजन लेते हैं और मेरी जो राय है, मेरे जो ओपिनियन है वो उतने ही इम्पोर्टेंट है जितने मेरे फादर के इम्पोर्टेंट हैं, राइट right? तो यहाँ पर क्या कहना चाह रहा है बच्चा, यहाँ पर बच्चा या कोई भी, यहाँ पर ये व्यू पॉइंट निकलता है कि एक डेमोक्रेटिक फैमिली में सब लोग साथ में बैठकर कलेक्टिव डिसीजन लेते हैं एंड डिसीजन लेने के बाद वो डिसीजन सब पर इम्प्लीमेंट होता है एंड इसमें फैमिली मेंबर्स के हर एक मेंबर का व्यू पॉइंट इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट है, I do not like teachers who do not allow students to speak and ask questions in the class. I would like to have teachers with democratic temperament. अब यहाँ पर एक बच्चा ये कहता है कि मुझे ऐसी टीचर बिल्कुल पसंद नहीं है जो डिक्टेटरशिप करती हैं। डिक्टेटरशिप में क्या होता है कि टीचर बच्चों को बोलने ही नहीं देती, क्वेश्चन पूछने ही नहीं देती, तो बच्चे जो हैं वो पैसिव रोल प्ले करते हैं डिक्टेटरशिप में and teacher active role play करती है। वेयर एज democracy में क्या होता है, democracy में टीचर एंड चिल्ड्रन दोनों ही एक्टिव रोल प्ले करते हैं, तो टीचर एंड चिल्ड्रन दोनों का ही ओपिनियन, दोनों के ही व्यू पॉइंट मैटर करते हैं। इसके अलावा डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ क्लासरूम में क्या होता है कि बच्चों को बोलने की आज़ादी होती है, क्वेश्चन पूछने की आज़ादी होती है। तो यहाँ पर बच्चा कह रहा है कि मुझे ऐसी टीचर पसंद है जिसका टेम्पेरामेंट मतलब जिसका स्वभाव डेमोक्रेटिक हो, मतलब एक ऐसी टीचर होनी चाहिए जो हर एक बच्चे को बोलने का मौका दे, क्वेश्चन पूछने का मौका दे एंड अपने ओपिनियन पुट फॉरवर्ड करने का मौका दे। इसके अलावा one leader and his family members decide everything in his in this party, how can they talk of democracy. That means कि एक लीडर और जो उसकी फैमिली है, एक नेता और उसके फैमिली मेंबर, वो सब कुछ डिसाइड करते हैं पार्टी में, राइट। देन आप कैसे कह सकते हो कि ये democracy है? So these ways of using the word democracy go back to its basic sense of a method of taking decision. मतलब अगर हम अभी यहाँ पर ऊपर के एग्जाम्पल लें तो हमें एक चीज़ समझ में आती है कि democracy वर्ड को आप कहीं भी यूज़ करो, इसमें मेन चीज़ ये है कि जो डिसीजन है वो कैसे लिया जा रहा है।
क्योंकि एक डेमोक्रेटिक डिसीजन वही होता है जब डिसीजन लेने के लिए हर लोगों का कॉन्सेंट एंड हर लोगों का कंसल्टेशन हो, मतलब हर लोगों के साथ विचार विमर्श होना चाहिए, लोगों की रजामंदी होनी चाहिए एंड स्पेसिफिकली उन लोगों का कंसल्टेशन तो जरूर होना चाहिए जिन पर वो डिसीजन प्रभाव डालने वाला होता है। Those who are not powerful have the same say in taking the decision as those who are powerful. मतलब नॉन पावरफुल पीपल, जिन जो कमज़ोर पीपल हैं या ये कह लो कि जो ज़्यादा रिच नहीं हैं, जो पुअर लोग हैं, उनके भी डिसीजन उतने ही मैटर करते हैं जितने पावरफुल पीपल के डिसीजन मैटर करते हैं। मतलब डेमोक्रेटिक डिसीजन में किसी भी तरीके का भेदभाव नहीं होना चाहिए, सब लोगों के ओपिनियन मैटर करते हैं, चाहे आप गवर्नमेंट की बात कर लो या फिर फैमिली की बात कर लो, क्योंकि democracy को आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए यूज़ कर सकते हो, लाइफ में कहीं भी किसी भी स्फेयर में democracy वर्ड को यूज़ कर सकते हो। बट एक चीज़ ध्यान में ये रखनी है कि democracy का जो मेन फीचर है वो यही है कि democracy में हर एक लोगों का ओपिनियन मैटर करता है एंड स्पेशली उन लोगों का जिनके लिए निर्णय लिया जाना चाहिए या जिन पर निर्णय का प्रभाव पड़ेगा। अब मैं आप लोगों को ना जो अभी हम democracy एंड गुड democracy पढ़ रहे थे, अभी हमने ऊपर democracy एंड गुड democracy पढ़ा था, इसके बारे में थोड़ा सा हम जानते हैं ये वाला पार्ट कि democracy एंड गुड democracy में डिफरेंस क्या है। देखो, democracy और गुड democracy में कुछ ऐसा ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी अगर हम democracy एंड गुड democracy को लेकर अगर ये देखें कि अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो आपको कैसे उसको लाइक लिखना है, तो democracy के नीचे आप ये लिखोगे कि democracy में जो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है उसमें गवर्नमेंट लोगों के द्वारा इलेक्टेड होती है। एंड सेम यही बात यहाँ लिखोगे कि गुड democracy में भी जो गवर्नमेंट होती है वो लोगों के द्वारा इलेक्टेड होती है, लेकिन गुड democracy में people take part in all the decision, कि जितने भी डिसीजन लिए जा रहे हैं उसमें हर एक लोगों का ओपिनियन मैटर करता है। और ये पॉइंट आपको यहाँ से मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर जो अभी हमने पढ़ा मेथड ऑफ टेकिंग डिसीजन, जिसमें हमने ये लाइन पढ़ी थी कि सब लोगों के जो ओपिनियन है, सब लोगों के कंसल्टेशन एंड सब लोगों के कॉन्सेंट मैटर करते हैं, तो ये होती है गुड democracy. सेकंड डिफरेंस आप लोग ये लिख सकते हो कि democracy में रेगुलर इलेक्शंस होते हैं, लेकिन गुड democracy में क्या लिखोगे कि रेगुलर इलेक्शन तो होते हैं बट इलेक्शन एकदम फ्री एंड फेयर होते हैं, किसी भी तरीके का करप्शन नहीं होता।
थर्ड पॉइंट आप ये लिखोगे कि जो democracy है इसमें पॉलिटिकल इक्वालिटी होती है, राजनीतिक समानताएं होती हैं। लेकिन गुड democracy में आप ये लिखना कि पॉलिटिकल इक्वालिटी के अलावा गुड democracy में इकोनॉमिक इक्वालिटी भी होती है एंड सोशल इक्वालिटी भी होती है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने दो तीन पॉइंट आपको बता दिए, ये आप अपने एग्जाम में लिख सकते हो, या अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो यूपीएससी वगैरह की, तो इसमें और सार, बहुत सारी चीज़ें आप इंक्लूड कर सकते हो। Sometimes we use the word democracy not to describe any existing government but to set up an ideal standard that all democracies must aim to become. तो यहाँ पर इस लाइन का मतलब ये है कि democracy को ना हम कभी-कभी ना एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट को डिस्क्राइब करने के लिए यूज़ नहीं करते, बल्कि हम आइडियल स्टैंडर्ड की बात करते हैं कि democracy कैसी होनी चाहिए। ठीक है, तो democracy का मेन एम क्या होना चाहिए कि true democracy will come to this country only when no one goes hungry to bed. That means कि ट्रू democracy तभी आएगी जब कोई अपने बेड पर भूखा नहीं सोएगा। दैट मीन्स कि दो वक्त की रोटी सब लोगों के पास होगी। सेकंड है, सेकंड जो मेन एम होना चाहिए democracy का वो ये है कि democracy में हर एक सिटीजन का इक्वल रोल होना चाहिए डिसीजन मेकिंग में, मतलब निर्णय लेने में हर एक का इक्वल रोल होना चाहिए, सेम स्टेटस होना चाहिए, चाहे वो अमीर हो गरीब हो, लेस एजुकेटेड हो, मोर एजुकेटेड हो या बिल्कुल इलिटरेट हो। एंड इसके लिए सिर्फ इतना ही काफ़ी नहीं है कि लोगों के पास वोट डालने के इक्वल राइट हैं, सिर्फ इतना ही काफ़ी नहीं है, ये तो ज़रूरी है, इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें ज़रूरी हैं, जैसे कि हर एक सिटीज़न के पास इक्वल इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, बेसिक एजुकेशन होनी चाहिए, ताकि वो कुछ ना कुछ काम धंधा इंसान तो कर तो ले, ठीक है। इसके अलावा इक्वल रिसोर्सेज होने चाहिए, किसी के बीच में ऐसे डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, सब लोग जो है, अ, लोग के सामने एकदम इक्वल होने चाहिए, ठीक है। किसी पर भी ऐसा नहीं है कि कोई नियम किसी पर लागू रहा है, कोई नियम किसी पर लागू नहीं हो रहा है, राइट। एंड सबके पास अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए। इक्वल रिसोर्सेज का मतलब ये भी है कि अपॉर्चुनिटीज़ सबके पास होनी चाहिए, ना तो कलर, कास्ट, जेंडर किसी भी बेसिस पर किसी से भी ना तो उनके रिसोर्सेज छीने जाने चाहिए, ना ही उनकी अपॉर्चुनिटी छीनी जानी चाहिए। And a lot of commitment and एकदम निष्ठा होनी चाहिए, ठीक है। सो ये जो चीज़ें हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है अगर ट्रू democracy लानी है तो। अब इसके बाद जो है नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं हम। अगर हम इन आइडियल्स को, जो अभी हमने नीचे आइडियल्स पढ़े ना ट्रू democracy के या गुड democracy के,
इन आइडियल्स को अगर हम सीरियसली लेने लगें और हम अदर डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ के आइडियल्स के साथ अगर इसे मैच करें ना, तो आप एक चीज़ ये ज़रूर पाओगे कि कहीं भी किसी भी देश में फिर तो democracy है ही नहीं, क्योंकि आज के टाइम पर democracy कैसी है, मिनिमल democracy है, दैट मीन्स काम चलाऊ democracy है। लेकिन फिर भी एक आइडियल democracy की समझ होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये हमें democracy की वैल्यू को रिमाइंड कराती रहती है। एंड एक आइडियल्स को या democracy के जो एम है उनको ध्यान में रखना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि एग्जिस्टिंग democracy को हम डिफाइन कर पाते हैं, जज कर पाते हैं एंड इसकी वीकनेस को समझ पाते हैं। इसके अलावा हमें minimal democracy and good democracy का डिफरेंस भी समझ में आता है। मतलब एक काम चलाऊ democracy कैसी होती है एंड एक ट्रू democracy कैसी होती है, इससे हमें पता चलता है कि एग्जिस्टिंग democracy काम चलाऊ है या गुड democracy है। तो इसीलिए हमारे पास ये एम्स, जो अभी हमने ये नीचे एम पढ़े, ये एम एंड ये आइडियल्स होने बहुत ज़रूरी हैं। अभी ये नेक्स्ट पैराग्राफ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर तो यही बताया हुआ है कि आपने इस क्लास में क्या पढ़ा, नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़ोगे। जैसे कि यहाँ पर बताया है कि in this book we do not deal much with the expanded notion of democracy, कि अभी तक आपने democracy का एक एक्सपेंडेड नोशन नहीं देखा, राइट right? अभी तक तो हमने सिर्फ और सिर्फ इसके इंस्टीट्यूशनल फीचर्स एंड democracy के आइडियल्स एंड एम्स के बारे में जाना है एंड ये जाना है कि बहुत सारी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में democracy भी एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है। तो यहाँ पर अभी आपने democracy के सिर्फ फीचर्स जाने हैं, लेकिन आप जब क्लास टेंथ में जाओगे तो आप democratic society and the ways of evaluating our democracy, existing democracy को किस तरीके से इवेल्युएट किया जा सकता है, इसके बारे में थोड़ा सा आप ब्रॉडर सेंस में टेंथ क्लास में पढ़ोगे। At this stage we just need to note that democracy can apply to many sphere of the life. अभी तक आपको सिर्फ ये ध्यान में रखना है कि democracy को ना आप गवर्नमेंट के अलावा किसी और स्फेयर में भी यूज कर सकते हो, जैसे कि फैमिली के लिए, क्लासरूम के लिए, ग्रुप के लिए, कहीं पर भी आप इस वर्ड को यूज कर सकते हो। Democracy can take many forms. Democracy के बहुत सारे आपको फॉर्म देखने को मिलेंगे। जैसे कि गवर्नमेंट में तो हमने मेन फॉर्म क्या देखा, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू लोग रूल करते हैं, लेकिन फैमिली में आप अलग इसका फॉर्म देखोगे, क्लासरूम में अलग देखोगे, right. So there can be various ways of taking decision in democratic manner. मतलब डेमोक्रेटिक में, मतलब अगर डेमोक्रेटिक डिसीजंस की बात की जाए या जहाँ पर भी democracy वर्ड का यूज़ हो रहा है वहाँ पर अलग-अलग तरीके से डिसीजंस लिए जाते हैं। लेकिन एक बात तो पक्की है कि सब लोगों का कंसल्टेशन एंड सब लोगों के विचार, विचार विमर्श इक्वली इम्पोर्टेंट होते हैं।
अब इसके अलावा आपको ये जानना है यहाँ पर कि जो कम्युनिटी है, अगर कम्युनिटी स्मॉल होती है so there can be other ways of taking democratic decisions. अगर समुदाय छोटा सा है, लाइक ग्रुप काफ़ी छोटा है जिसमें कम लोग हैं, तो वहाँ पर डेमोक्रेटिक डिसीजन अलग तरीके से लिए जा सकते हैं। मतलब देखो, अगर कम्युनिटी छोटी होगी तो लोग भी कम होंगे, जैसे कि 50 लोग होंगे, 100 लोग होंगे, या चलो 1000 लोग भी होंगे, तो इतने लोगों के बीच में ना डेमोक्रेटिक डिसीजन लेना थोड़ा अलग तरीके से आसान हो जाता है। जैसे कि ये सभी लोग बैठकर इकट्ठे मिलकर डिसीजन ले सकते हैं। लेकिन जब हम करोड़ों एंड अरबों की आबादी की बात करें तो वहाँ पर इम्पॉसिबल है सब लोगों का फिजिकली बैठकर कलेक्टिव डिसीजन लेना। लेकिन अगर कम्युनिटी छोटी है, बहुत कम लोग हैं, तो सभी लोग बैठकर डायरेक्ट डिसीजन ले सकते हैं। And this is how gram sabha should work in village. And इसी तरीके से ग्राम सभा जो है वो गांव में काम करती है। Can you think of some other democratic ways of decision making? अब आपको अलग-अलग और तरीके सोचने हैं और आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मुझे भी समझ में आएगा कि आप लोगों ने कितना अभी तक इस चैप्टर को समझा है। चलो आगे का पार्ट पढ़ते हैं। अभी तक हमने ये तो जान लिया कि किसी भी देश में परफेक्ट Democracy नहीं है। इसके अलावा फिर भी हमने इस चैप्टर में Features of Democracy जाना एंड इन फीचर्स के थ्रू हमें Democracy के मिनिमम कंडीशंस का पता चला कि Democracy के एम क्या है, Democracy के आइडियल्स क्या है, ट्रू Democracy क्या होती है, ये सब चीज़ें हमने पढ़ी। बट इसका मतलब ये नहीं है ना कि आपने सिर्फ पढ़ लिया तो वो आइडियल Democracy हो गई। इससे कोई भी आइडियल Democracy नहीं होती कि सिर्फ हमने एम तो सेट कर दिए, आइडियल्स तो सेट कर दिए, लेकिन जब तक उन एम्स एंड आइडियल्स को आप इम्प्लीमेंट नहीं करोगे, उनको लागू नहीं करोगे, तो कोई भी आइडियल Democracy नहीं बनेगा। इसके अलावा हर एक Democracy में डेमोक्रेटिक डिसीजन मेकिंग को रियलाइज करना ज़रूरी है, क्योंकि डेमोक्रेटिक डिसीजन मेकिंग में मतलब क्या है कि हर एक लोगों के ओपिनियन मैटर करते हैं। हालांकि ये एकदम से तो नहीं हो सकता, इसके लिए कांस्टेंट एफर्ट करने की ज़रूरत है। मतलब अगर किसी भी देश को परफेक्ट Democracy चाहिए ना, तो उनको डिसीजन मेकिंग पर एंड इसके अलावा जो Democracy के अदर आइडियल्स हैं उनको बनाए रखने के लिए, उसको स्ट्रेंथन करने के लिए, सेव रखने के लिए कांस्टेंट एफर्ट करने पड़ेंगे, तब जाकर एक परफेक्ट Democracy अचीव होती है। What we do as citizen can make a difference to making our country more or less democratic. देखो एक चीज़ और ध्यान रखना कि Democracy में हम सिटीजन्स बहुत major and crucial role play करते हैं कि हम लोग क्या काम करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, उससे हमारी कंट्री मोर और लेस डेमोक्रेटिक बनती है।
एंड हम ही लोग हैं जो अपने देश को लेस डेमोक्रेटिक बनाते हैं या मोर डेमोक्रेटिक बनाते हैं। मतलब हम ही लोगों के पास ये पावर है कि हम अपने देश में democracy को स्ट्रेंथन कर सकते हैं या वीक कर सकते हैं, क्योंकि जो देश का भविष्य है ना वो रूलर्स के ऊपर नहीं टिका हुआ कि रूलर्स क्या काम कर रहे हैं, बल्कि हम सिटीजन्स के ऊपर हमारे देश का भविष्य टिका हुआ होता है कि हम सिटीजन्स क्या कर रहे हैं, हम क्या काम कर रहे हैं। ठीक है, तो हमें अपने देश को मजबूत बनाना है तो हमें कांस्टेंट एफर्ट करना पड़ेगा। इसके अलावा हमने इस चैप्टर में democracy को डिस्टिंग्विश किया अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के साथ। अब अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जैसे कि monarchy, dictatorship, one party rule. देखो वन पार्टी रूल को टोटलिटेरियनिज्म भी कहा जाता है, जो हमने हिस्ट्री का सेकंड चैप्टर किया था तब मैंने इसके बारे में बात की थी। अब देखो अगर हम democracy की बात करें तो democracy में क्या होता है कि हर एक सिटीजन का एक्टिव पार्टिसिपेशन नेसेसरी होता है। बट वेयर एज अगर हम अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात करें, they do not require all citizen to take part in politics. मतलब अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में सिटीजन्स की कोई ज़रूरत नहीं होती है, रूलर्स अपने आप डिसीजन ले लेते हैं एंड वो डिसीजन लोगों पर थोप देते हैं। In fact, most non-democratic governments would like citizens not to take part in politics. Non-democratic government में क्या होता है कि जो रूलर्स है वो चाहते भी नहीं कि सिटीजन्स पार्टिसिपेट करें, ठीक है। But democracy depends on active political participation by all the citizens. लेकिन डेमोक्रेटिक कंट्री में या democracy में लोगों का, नागरिकों का एक्टिव पार्टिसिपेशन होना बहुत ज़रूरी है and specially active political participation. अब एक्टिव पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन का मतलब क्या है? दैट मीन्स डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स, कि हम लोग जो हैं वो इलेक्शंस में अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करते हैं। जैसे कि सपोज करो अगर हमें एक पार्टी का काम पसंद नहीं, अब सपोज करो आज हमें बीजेपी का काम पसंद नहीं आ रहा क्योंकि आज के टाइम पर यही रूल कर रही है, ठीक है, लेकिन अगर जब दूसरी बार इलेक्शन होंगे तो हम कांग्रेस को जिता सकते हैं। अगर हमें कांग्रेस का काम भी पसंद नहीं आया तो हम तीसरी और पार्टी को जिता सकते हैं, राइट। तो ये हम पर डिपेंड करता है कि हमें कौन सा डिसीजन लेना है। And that is why a study of democracy must focus on democratic politics. तो इसीलिए डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में सिटीजन्स का एक्टिव पार्टिसिपेशन होना जरूरी है, क्योंकि हम ही लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं। एंड यहाँ पर जो ये है ना डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स, इसका मतलब यही है कि ऐसी राजनीति जहाँ पर democracy हो, मतलब लोग जो चाहें वो हो, ठीक है। तो डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का मतलब है कि लोग जो है अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं and it has something to do with what people want, कि लोग क्या चाहते हैं। फाइन, तो यहाँ पर आई होप आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। आप मेरे साथ टेलीग्राम, Instagram पर जुड़ना बिल्कुल मत भूलना। आपके कोई भी ऐसे जनरल डाउट है या आप मुझसे कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप Instagram पर डीएम कर सकते हैं। आपको Instagram का यूज़र नेम यहाँ पर स्क्रीन पर भी दिख जाएगा, फर्स्ट कमेंट सेक्शन में भी दिख जाएगा एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिख जाएगा। This side Priyanka Gaur, I wish you all the best, keep learning. Thank you so much for watching this video. Thank you.